निगाहों में मंजिल थी, गिरे और गिर कर समभलते रहे, हवाओं ने बहुत कोशिस की, मगर चिराग आंधियों में भी जलते रहे चलेगा, टेलिग्राम चैनल और वाटसप ग्रूप को भी जॉइन कर ले, जिससे आपको इस क्लास से रिलेकर सारे इन्फार्मेशन मिले, और इस क्लास की क्वेस्टन पेडियाफ, चलेगा, हम सुरुवात करेंगे, आज के इस बहतरीन सेशन का, पहला क्वेस्टन आपके साम देखते हैं, पहला क्वेस्टन डेटर्मिनेंट से है, हम दो हजार तीन का पेपर कर रहे हैं, कर दी गई सारडिक का मान है ना, हमको निकालना इस डेटर्मिनेंट की वैलू क्या होगी, तो देखिएगा, सिंपली, अगर किसी कॉलम में, कॉमन डिफरेंस सेम हो, है ना, दे हम का कॉमन डिफरेंस जो हो, सेम हो, या फिर रो में, प्रत्य रो में जो कॉमन डिफरेंस हो, भी क्या हो, सेम हो, तो इसमें हम देख रहे हैं, कि अगर हम C1 घटा दें, इसको इससे घटा दें, देखो, माइनस वन आजाएगा, और इससे घटा दें, माइनस वन आजाएग हाँ हाँ शत्यगीर सर चलिए हमें क्या करना है सीवन में सीटू घटा देना है सीवन माइनस सीटू करेंगे कोप्रेशन लगाएंगे दूसरा क्या है सीटू माइनस सीथरी करेंगे कर देंगे अगर ऐसा होता तो इसका डिफरेंस जो आएगा वही डिफरेंस इसका है इसका उसके होगी दिफरेंस जो आएगा वही दिफरेंस इसकाओ अगर ऐसा होता तब भी क्या होता टोनों के डिटर्मिनेंट की जो वैलू होगी वो क्या होगी IS бесп गटेगि T1 में C2 तो कितना जाएगा –1 और यह कितना जाएग Sanders two और यह कितना जाए भाड़ाइन है ना दो कॉलंब बराबर हो जाएं किसी भी डेटर्मिनेंट की वैलू-0 होगी यह नि उसके कोई भी ओ peril हो या कोई भी दो कॉलम बराबर हो तो यहां पर हमारे बास सीसी टु बराबर हैं इसलिए इसकी जो डेटर्मिना TV होगी वो क्या होगीrendre के रिप गए थे अब देखेंगा यहां पर हमें value निकालनी है value find करनी है इसकी determinant दी गई है अब मैं काम करूँगा देखें यह पर x a x plus a equal to 0 तो खरा x की value क्या होगी find value of x ठीक है हम क्या करेंगे हम देख रहें कि अगर हम r1 में सभी को add कर लें है ना r1 यह सोरी c1 tends to कर दें क्या करते हैं यहां पर हम करतें c1 tends to c1 plus c2 plus c3 सारे element जोर दीजिए तो दखो x plus a plus b plus c बन जाएगा x plus a plus b plus c यहां बन जाएगा x plus a plus b plus c यहां भी बन जाएगा यानि कि हमें एक element के रूप में एक common एक factor के रूप में मिल जाएगा जो पहली column में होगा सब जगा पे वो होगा x plus a plus b plus c है ना फिर यहां पर हमारे पास बचेगा one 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 b c और यह हो जाएगा x plus b और यह c और यह b और x plus c अब हमें 0 बनाना है आप करो r1 को r1 में r2 घटा दीजे r2 में r3 घटा दीजे देखे एक हमें root मिल चुका है यहां पे एक root हम को मिल चुका है यहां पे कितना x is equal to आ जाएगा minus का a plus b plus c दूसरे root के लिए हम इस पे काम कर रहे हैं इस determinant को देखेगा यह 0 हो जाएगा और यह साहब minus का x हो जाएगा और यह भी minus का x हो जाएगा ठीक है और यह हो जाएगा साहब 1 और यह हो जाएगा b और यह हो जाएगा एक्स प्लस c ठीक है इकोल टूजीरो है यहां पर भी एकोल टूजीरो है ठीक है अब देखेगा इसके अच्छा यहां पे इसको इस से घटाया हमने तो 0, x, minus x हो जाएगा, यह 1, v, और x हो जाएगा, ठीक है, अब इसके respect में खोल दीजिए, तो यह plus का x हो जाएगा, चूकि minus अल्रेडी होता है, यह छुट जाएगा, और यह छुट जाएगा, यह 0 हो जाएगा, और यह हो जाएगा, साहब, minus का minus, minus यह निक plus का x आजाएगा, equal to 0 हो जाएगा, बाँ की सभी 0 है, यानि कि x के यहां से हमको 2 मान मिलेंगे, और वो दोनों roots होंगे, 0 होंगे, x के 2 मान होंगे, यानि कि 0, 0, minus a plus b, यानि कि कौन सो option सही हो जाएगा, दूसरे में option सही हो जाएगा, साहब, d, चानक की सर बहुत दिनों बात दिखाई दिए है, चलेगा साथ, 2 में d option correct हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब दिया है, यहाँ पर प्रदीप सर ने, very good evening सर, बिल्कुल सही है सर, जीवन सर, चानक की गुपता सर कह रहे हैं कि b सही है, साहथ मुझे लग रहा पहले वाले कभी बता रहे होंगे, सर तिवीर सर कह रहे हैं, 2 में बी, सरक्टू में b तो नहीं सही होगा, चुकि एक value और आ रही है हमारे पास, 0 भी आ रही, देखें इसलिए इसे भी हल करना जरूरी है, वरना थोड़ी सी गलती है, छोटे से सवाल में हम गलती कर बैठेंगे, है ना, तो कौन साफ़न सही हो जाएगा, d option correct हो जाएगा, च इस equation का एक root होगा, तो simple सी बात है कि इसका एक root पूचा गया है, तो हमें खुला दिख रहा है कि अगर हम क्या करें, हम एक काम करें, r1 में ही ले लें, है ना, r1 tends 2 कर दें, r1 plus r2 plus r3, तो हमारे पास बन जाएगा, सभी में r1 omega बन जाएगा, x plus 1 plus omega plus omega square, और यहाँ पर भी से हम बनेगा, यानि कि हम पूरे से common ले सकते हैं क्या, x plus 1 plus omega square, इतना common ले सकते हैं, और यहाँ पर 1, 1, 1, और यहाँ पर omega, x plus omega square, हम से एक मान पूचा है, चुकि 1 plus यह दो एक factor के रूप में बाहर आएगा, ठीक है, जो भी बचेगा, हम से एक मान पूचा है, हम ज्यादा यहाँ पर, 1 आ गया, और यह भी 1 दिया ही था, और यह हो गया omega square, यह हो गया 1, और यह हो गया x plus omega, यह है equal to 0, अब देखे, हमें कहरा है, इसकी value 0 हो जाएगी, यानि कि x plus 0 एक factor हो जाएगा, x plus 0 is equal to 0, यानि कि एक value हमको 0 मिल जाएगी, और दूसरी value हमको यहाँ से मिल है, यानि कि 1-3 में D option को हम क्या करेंगे, correct कर देंगे, है ना, हाँ, यह कर रहे है, सर बिल्कुल सही कर रहे है, कि sir, put कर दिया जाए, x is equal to 0, x is equal to 0 से satisfied कर जाएगा, बहुत बढ़ी आचाना कि sir, है ना, logical approach, चलेगा साब, कौन सा आफ़न सही हो जाएगा, तीसरे में D option correct हो हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 4, question number 4 में कह रहा है कि question दी गई है, 3x minus 8, आपके सामने determinant दी गई है, कह रहा है कि इसका एक root है, तो देखिए, इसका एक root निकालने के लिए simple हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, ऐसा कुछ बना ले, सभी कुछ जगा add कर लें, इसमें भी वही सेम कर लीजिए आप, कहना, 3, 3, 6 हो जाएंगे, आप कर दीजिए, r1 tends to r1 plus r2 plus r3 करेंगे, तो आपको 3x minus 8 plus 6, यानि कि 3x minus 2 यहां मिलेगा, 3x minus 2 यहां मिलेगा, 3x minus 2 यहां मिलेगा, तो आप पूरे से common लेंगे, तो एक आ जाएगा, 3x minus 2 is equal to 0, यानि कि x is equal to कितना आ 2x3, और 2x3 as a root यहां पे option में है, तो हमें और आगे भटकने की जरूरत नहीं है, है ना, वैसे इसके 3 root होंगे, है ना, 4 में कौनसा option C हो जाएगा, B option correct हो जाएगा, very good dealing sir, चाना के sir, एके learn sir, नमस्ते sir, चलेगा साब, clear हो राना यह, आगे बढ़ेंगे, question number देखेंगे, 5, 5, 3 में डी, बिलकुल सा लाज जवाब, यह question UPTGT में भी आया था, 2021 में, है ना, यह question UPTGT 2021 में आया था, किरा कि दो परमित समुच्चे दिए गए हैं, दो finite set दिए गए हैं, जिनमें elements हैं, क्रमसा M और N, है ना, किरा पहले समुच्चे के उप समुच्च्चे हों, यानि कि समुच्च्चे के उप समुच्च्च्चों की संख्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् चपन अगर ज्यादा है है ना देखिए दूसरे वाले में उसको तुबाइटीन के अलावा उसमें दो रूट और निकलते तो उसमें जो आप्सन में मैच हो गया है तो हम उसको ही छोड़ देंगे तो भाई इसमें यह कितनी अधिक है यह कितनी अधिक है चपन अधिक तो करा find the m and n, m और n की value गयात कीजिए अब देखिए दो तरीके हैं एक तुम आप्सन सैटिसफाइट करवा सकते हैं यहां यहां पर दी गई है दूसरा तरीका है कि हम क्या करें 2 की पावर n common ले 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 देखो 56 को हम लिख सकते हैं 8 गुडे 7 यहां आठ गुडे 7 लिख सकते ह और इसमें हम क्या करें 2 की पावर n ले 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 यहां से common तो 2 की पावर n common लेंगे तो कितना आ जाएगा 2 की पावर n तो common आ जाएगा इसमें divide में चला जाएगा 2 की पावर m ओ जाएगा और यहां पर minus का 1 बन जाएगा completely हम क्या करें अब देखें यहां पर यह लिग गया 2 की पावर N और यह लिख दिया 2 की पावर N माइनस N माइनस का 1 is equal to देखो यहां पर यह आ जाएगा 2 की घाथ 3 into 2 की घाथ 3 माइनस 1 यानि कि n is equal to यहाँ पे कितना हो गया 3 अब n is equal to 3 मिल गया है तो आगे हमें करने की ज़रूरत नहीं है करना भी चाहें तो हम कर सकते हैं दूसरा में क्या मिल जाएगा इस वालन देखो यह आजाएगा m minus n is equal to 3 compare करो 2 की पाउर n यह 2 की पाउर n is equal to 3 हो जाएगा है ना n is equal to 3 हो जाएगा m minus n is equal to 3 हो जाएगा तो इनकी value रखेंगे तो m is equal to कितना हो जाएगा 6 तो दोनों माना गए है ना 5 वे में b option correct हो जाएगा चलेगा 4 में b बिल्कुल सही जवाब था sir 5 में b कि बिल्कुल सही चानक की sir सत्यवीर sir बिल्कुल सही यह sir 5 में b option क्या होगा correct हो जाएगा ठीक है क्या handwriting में जो लिखी गई है हाथ से समझ में आ रही है है ना दरसल आप लोगों की demand थी कि sir हिंदी में translation रहे तो ज़्यादा अच्छा होगा तो फिर मैंने उस पर काम किया तो मैं हाथ से ही type किया हूँ बतब हाथ से हाथ से ही लिखा हूँ चलेगा करा कि दो बलों का अधिक्तम एवा नियुनतम परिमार हमारे पास दो बल है एक बल मालो एक force माल लीजे a और दूसरा force माल लीजे b तो करा इनका अधिक्तम अधिक्तम कितना है p तो अधिक्तम क्या हो सकता भी आप ये हो सकता अधिक्तम हो सकता a प्लस b ठीक है और नियुनतम कितना हो सकता है a माइनस b अच्छा करा यदी तो यहां से हम एक काम करेंगे ये दोनों बल निकाल लीजे एक बार आप दोनों को जोडेंगे एक ही value निकालेंगे एक ही value निकल के आएगी तो P plus Q बटे 2 आजाएगी इन दोनों को समय करणों को हल करके और B की value निकाल ली है तो ये P plus Q बटे 2 आजाएगी फिर क्या करिए आप घटा दीजिये दोनों को तो P minus Q बटा 2 is equal to B आजाएगी यानि ये दोनों force हमको पता चल गए कि A क्या था हमारा P plus Q बटे 2 था B क्या था P minus Q बटे 2 था क्यारा ये ये बल लंबवाद कारे कर रहे हैं ये दोनों बल कैसे हैं वेरिगो डेवलिंग अमन मोर्या अब क्या गर अगर ये दोनों बल कौन A और B लंबवाद कारे कर रहे हैं अगर ये दोनों लंबवाद कारे कर रहे हैं तो इनके बलों का परिडामी हमें इनके force का resultant चाहिए तो ये क्या हो जाएगा R is equal to हो जाएगा under root A का स्क्वेर ये क्या हो गभी हा A का स्क्वेर एक बल A है दूसरा बल क्या है B है लंबवाद कर रहा है चोंकि 2AB कॉस थीटा होता है तो कॉस थीटा की वेलू जब आप लंबवाद यानि कि राइट एंगल 90 डिगरी रखेंगे तो आगे का मामला 0 हो जाएगा यानि कि हमारे पास सिर्फ बचा है A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर इसकी वेलू रखेंगे तो देखेगा यहाँ पे आजाएगा P प्लस Q का होली स्क्वेर बटा 2 का स्क्वेर भी रहेगा तो वो 4 बन जाएगा अब प्लस P माइनस Q का होली स्क्वेर बटा 4 हो जाएगा P स्क्वेर प्लस Q स्क्वेर 2 P क्यू माइनस 2 P का जाएगे 2 P स्क्वेर HEY हमारे पास तो यह मामला हो जाएगा 2 लेगोBU कॉमन तो यह बनेगा P स्क्वेर प्लस Q स्क्वेर अच्छा डिवाइधेड बाई यह आ जाएगा 4 साफ ने यह दो है तो दो प्रदीप स्धूसर्फ इस है बिलकुल बिलकुल समझेंगा क्लियर हो गया यह कौन सफुन साइगा यहां पर घ्रिवाला उपसन करेंगा यहां पे D वाला option correct हो जाएगा है ना चलेगा साब आगे बढ़ेंगे एक बार सभी लोग अपने groups में share कर दीजिए class को है ना जो भी जहां जोड़ा है उसे share कर दीजिए अब देखेगा question number 7 question number 7 कह रहा है कि ABC is a uniform triangular lamina with है ना वो कह रहा है कि यह हमारे पास एक ABC क्या है uniform triangular lamina है है ना ए और यह B और यह C और जो G होगा G क्या होता है माधिगाओं को कटान विंदू G कह रहा है कि इसको काटके BGC को काटके निकाला गया है है ना तो हमसे कह रहा है कि जो GG dash होगा है ना वो किसके बराबर होता है वो होता है एक बटे छे AG है ना यह concept है इसे याद रखिएगा क्या होता है यह GG dash is equal to कितना हो जाता है एक बटे छे AG यह सबी को याद होगा शात्मे में D option क्या होगा correct होगा question number 8 देखेंगे कह रहा है दो कण है हमारे पास A और B को करमसा 5 मीटर और 20 मीटर उंचायों से गिराया जाता है है ना अच्छा ठीक है दो कण है हमारे पास एक कण है A माल लिजे और एक कण कितना है B अच्छा देखेंगे दोनों को गिराया गया है तो जो इनकी initial velocity रही होगी प्रारंभिक वेग वो रहा होगा 0 दोनों का जो वेग रहा होगा U1 और U2 दोनों के जो वेग रहे होंगे 0 रहे होंगे है ना H1 कितनी है कितनी उंचाय से इसे गिराया जा रहा इसके लिए 5 मीटर की उंचाय है और इसके लिए जो उंचाय दी गई है 20 मीटर की उंचाय दी गई है मान लिज्जे की इसको जो time लग रहा है वो T1 है और इसको जो time लग रहा है वो T2 है ठीक है अब हमें निकालना है लगे समयों का अनुपात तो हमें पता है कि A is equal to क्या होता है A is equal to होता है U T प्लस नीचे गिराया गया तो कोई दिक्कत नहीं half GT square है ना half GT square अब हम अगर H1 के लिए लगाएंगे देखो U दोनों में 0 है तो यह तो 0 हो जाएगा simple सी बात है अगर हम H1 निकालेंगे यानि कि 5 निकालेंगे A के लिए बात करेंगे तो H is equal to हो जाएगा half GT1 square है ना half GT1 square और अगर हम B के लिए बात करेंगे तो वह कितना दिया गया है H2 कितना दिया है 20 is equal to कितना हो जाएगा half GT2 square है ना यह हो जाएगा दोनों को और दिवाइड कर दीजे पंचोग 20 हो जाएंगे है ना 5 बटे 20 इक्वल टू कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हाफ जी T1 स्क्वेर डिवाइड़ बाई हाफ जी T2 स्क्वेर हाफ जी से हाफ जी कार देंगे पंचोग 20 हो जाएगा 4 तो T1 अनुपाते T2 दोनों तरफ वर्ग लीजिए डोनों तरफ वर्गमून ले लीजिए ना तो T1 अनुपाते T2 इस उक्वल टू आ जाएगा कितना वह? एक बट़े 4 है तो एक बट़ा 2 हो जाएगा यानि कि यह रेशियो कितना हो जाएगा दोनों के समयों का जो अनुपात हो जाएगा T1 अनुपाते T2 जो हो जाएगा 1 अनुपाते 2 हो जाएगा 8 वे में कौन सौ आपफन सही हो जाएगा C option करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया यहाँ पे चानक के सर ने बहुत बढ़ी है आमान मोर्या बेटा 8 वे में C सही है ठीक है 1 by 2 बहुत बढ़ी हाँ कौन सौ आपफन सही हो जाएगा साहब यहाँ पे C option करेक्ट हो जाएगा सत्वीर सर एक्ट में C सही होगा बिल्कुल सही सर चलेगा question number 9 देखेंगे question number 9 question number 9 में कह रहा है कि एक उर्धाधर समतल vertical AB का एक व्रित उर्धाधर ब्यास है एक उर्धाधर समतल जो दिया गया है vertical plane में AB एक ब्यास है कैसा वो भी क्या है वो भी vertical है ठीक है फिर ब्यास से तथा एक अन्य diameter एक और ब्यास दिया गया है CD जो इससे satins का code बनाता है ठीक है चलेगा हम बात करेंगे इसकी बात कर लेंगे कल वाली क्लास में ठीक है ये question अधूरा रह गया है ठीक है साब हाँ हाँ नो में C options है क्या बात है जाना कि सर question अधूरा रह गया कोई बात नहीं question में 10 की तरफ बढ़ेंगे साब करा कि अ मैं वेट 60 kg jumps आफ आ railway train running on the horizontal rail head करा कि एक आदमी है जिसका वजन 40 kg है एक railway train में यात्रा कर रहा है और हो क्या करता जंप करता है at 20 km प्र गंटे की रफ्तार से जो train चल रही है रेल कितने इन चल रही 20 km प्र गंटे की रफ्तार से चल रही अब पैकेट वेटा और उसके हाथ में एक 10 kg का पैकेट है his hand the thirst of the pocket on his hand is है ना हमको बताना है thirst यानि कि जो उसका reaction होगा वो कितना होगा ये बताना है है ना ज्यादा लोग जोड़ नहीं पा रहे है क्या दिक्कत आ रही है class में ठीक है अब देखेगा बहुत जल्दी जैसे ही हम class को paid करेंगे ना सब जुड़ेंगे और सब class लेंगे है ना कोई दिक्कत नहीं होगी समय समय की बात है कि कई चीज़े कई बार free वाली चीज़े लोगों को अच्छी नहीं लगती है ना let the हमें क्या करते हैं thrust को आप माल लीजे thrust को आप माल लीजे thrust of packet packet on hand माल लीजे यह thrust जो है वो capital आ रहे है देखे अब इस दोरान क्या होगा जो हाथ होगा और package होगा दोलों क्या होगे एकदम free रूप से गिर रहे होगे सोतंतर रूप से दोलों गिर रहे होगे तो इस दोरान जो हमारे पास netball होगा है ना वो क्या होगा वो होगा mg-r is equal to और देखेगा netball f बराबर क्या हो जाएगा m into g भी होता है है ना ठीक है m into a होता है और चुकि तोरण क्या बन जाएगा तोरण a जो है वो g में convert हो जाएगा है ना जब भी वो सोतंतर रूप से वस्तु गिर रही होगी mg-mg दोनों काट दीजे तो r is equal to कितना आ जाएगा 0 है ना इस दोरान जो हमारे पास thrust होगा वो क्या होगा 0 होगा कौन सो अप्षन सही होगा है यहाँ पे यह वाला option correct हो जाएगा है ना चलेगा next question देखेंगे question number ठीक है 0 होगा सर बिलकुल बिलकुल बहुत सही यह कहरा है कि log 7 base 2 क्या है एक पुर्लांक है एक rational number है एक irrational number है या एक prime number है तो देखेंगा जब भी हम log 7 base 2 की value निकालेंगे हमें एक non-terminating non-repeating मिलेगा क्या मिलेगा non-terminating non-repeating मिलेगा है ना non-terminating होगा non-terminating और non-repeating ठीक है और non-terminating non-repeating जो होता है वो क्या होती एक आप आरिमेशन क्या होती एक irrational number होती है यानि कि कौन सफन सही हो जाएगा यहाँ पे c वाला option करेक्ट हो जाएगा बिलकुल सही जवाब है है ना चलिएगा सांदार सर ठीक है attempt है अटेम्ट हैं ही कर रहे है सभी c वाला option सही हो जाएगा 11 में c option सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 12 की तरफ देखे question number 12 में दिया गया है करहा है कि a is equal to log 5 base 3 b is equal to दिया गया है log 25 base 17 तो कह रहा है कि इन में से कौन सा विकल्ब साही होगा a less than b a equal to b a greater than b none none आप दिया बब इन में से कोई भी नहीं है ना तो देखेंगा यहां पे a equal to हो जाएगा देखें लिखा हुआ है log 5 base 3 है ना तो हम इसे लिख सकते हैं log 5 और यह log 3 इसी तरह से b is equal to कितना हो जाएगा b equal to हो जाएगा log 25 divided by log 17 25 को हम 5 की power 2 लिख दे 5 की power 2 लिख दे और 2 को कर दे बाहर ठीक है अच्छा इस 2 को हम नीचे लाएगे तो एक बटे 2 बन जाएगा तो यह आ जाएगा log 5 को हम चाहते हैं कि उपर सिर्फ log 5 अकेला रहे तो यह जो 2 है इसे नीचे लाएगे तो एक बटे 2 बन जाएगा एक बटे 2 log 17 यह कितना बन जाएगा यह बन जाएगा log 5 divided by log root 17 है ना root 17 अब मेरी बात को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए अब देखिए हमें एक काम एक बात पता है जो log 3 होगा जो log 3 होगा log 3 वो क्या होगा less than होगा किस से log root 17 है ना ऐसा क्यों होगा चुकि हमें पता है कि जो 3 है वो भी क्या है less than है किस से root 17 से बही अगर 16 होता तो 4 आता तब भी बड़ा होता 17 है तो और बड़ा होगा मतलब 3 से कौन 3 छोटा होगा किस से अंडर root 17 से तो दोनों तरफ लाग लेंगे तो log 3 भी क्या होगा छोटा होगा log root 17 से अब सुनिएगा हमें क्या करना है दोनों तरफ log 17 से log 3 बन गया है हमें क्या करना है इसको पलड़ दीजे इस inequality को आप पलड़ दीजे इसको पलटेंगे तो क्या होगा log inequality change हो जाएगी ये log 3 ये हो जाएगा greater than और 1 by ये हो जाएगा साहब log root 17 ठीक है कोई बात नहीं दोनों तरफ हम क्या करिए उपर log 5 से multiply इधर भी कर दीजे और log 5 से multiply इधर भी कर दीजे ये बन गया हमारा A और ये बन गया B means A is greater than B A is greater than B कौन सा 11 बहुत इजी है सर 3 11 तो इजी था ही ठीक है साब कौन सा अफ़न सही हो जाएगा A is greater than B कितने लोग इस एंसर से satisfied है question number 12 का ये answer कितने लोग satisfied है मिया जल्दी बताईएगा फटा फट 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 चलेगा साब question number 13 12 में सी बिलकुल सही था सर question number 13 करा कि के का मान गयात करो जिसके लिए दुगात समी करण एक दिया गया है कि मूल वास्तिविक तथा समान हों है ना मूल क्या हो वास्तिविक भी हो और समान भी हो तो देखेगा हम थवा सा equation को modify करेंगे के एक्स स्क्वेर है माइनस के ग्यारा एक्स स्क्वेर को इधर ले आओगे और यहां पे आप एक्स स्क्वेर कॉमन ले लोगे तो कितना हो जाएगा के प्लस 11 फिर यह के एक्स के एक्स है तो माइनस का इधर ले आओ माइनस एक्स को लो कॉमन ठीक है और यह आजाएगा साहब के प्लस 3 और प्लस का 1 है अपने पास कोई दिक्कत नहीं equal to 0 ठीक है वो इधरी था हमारे पास सारी values clear हो चुकी है सारी कुछ मिल चुका हमें क्या कह रहा है मूल वास्तविक और समान है और वास्तविक और मूल वास्तविक और समान होते है यानि कि real और equal होते है अगर roots तो क्या होता है d is equal to 0 होता है d equal to 0 का मतलब b square is equal to होता है 4ac b का value कितना है minus k plus 3 यानि कि k plus 3 का whole square equal to 4A K plus 11 into C, C का value है 1 रखने की ज़रूरत भी नहीं है कितना हो जाएगा K square plus 9 plus 6K is equal to 4K plus 44 है न यह आ जाएगा K square subtract करेंगे plus 2K हो जाएगा और इसे घटा देंगे कितना आ जाएगा यह आ जाएगा हमारे पास घटाने पर 35 बच जाएगा equal to 0 minus के बचेंगे क्या करेंगे इसे factorization कर दें 7 पना 35 होता है K square plus 7K 6K minus का 5K minus 35 equal to 0 K लेंगे common K plus 7 इसमें हो जाएगा minus का 5 common लेंगे K plus 7 equal to 0 K की दो value आ चुकी है हमारे पास 1K की value 5 हो जाएगी दूसरी क्या हो जाएगी minus 7 हो जाएगी है ना कौन सो अप्षन सही हो जाएगा 13 में 13 में C option correct हो जाएगा attempt करते जाएए सभी साथ में ही है ना सभी लोग साथ में attempt करते जाएए तभी तो मज़ा आएगा है ना हाँ तो कौन सो अप्षन सही हो जाएगा 13 का C option क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे सर बिल्कुल सही जवाब आया सत्तिवीर सर का बिल्कुल सही जवाब आया यहां पर अमन मोर्या बहुत बढ़िया चाना की सर लाजवाब उम्दा आगे बढ़ेंगे साब मतलब इसमें क्या इन्होंने scene बनाया था कि एकठ्थे उठा के रख दिया सब कुछ है ना जब उठाया 4 question determinant के उठा दिया 4 quadratic के उठा दिया है ना एक साथ ही लगा था रहे जो भी chapter खोला तो बस उससे छाप दिया पूरा एक तरब से चलेगा यहाँ पर एक equation दिया गया quadratic equation ही है cos p minus 1 x square plus x cos p plus sin p is equal to 0 के कह रहा है कि जो root हैं जो mole हैं वो वास्तविक हैं तो p का मान की संतराल में होगा तो देखिए जब भी mole अगर इसके वास्तविक होंगे तो क्या होगा d is greater than equal to 0 होता है इस condition में d is greater than equal to 0 होता है ठीक है चलेगा अब समझ यह कहानी को आगे बढ़ाते हैं तो d यानि कि b square minus 4ac b की value कितनी दी गई है b की value दी गई है यहापे cos p तो cos square p हो जाएगा cos square p minus 4ac तो यह आजाएगा 4a a का value कितना है cos p minus 1 cos p minus 1 और c का value कितना है यह c का value है sin p sin p है ना ठीक है यह कितना हो जाएगा greater than equal to 0 अच्छा इसको multiply कर लीजे multiply करेंगे तो यह कितना आजाएगा यह आजाएगा cos square p minus का 4 cos p और sin p ठीक है sin p plus 4 sin p यह हो जाएगा greater than equal to 0 हम चाहरे हैं कि इसका polanq बनाया जाए इसको polanq बनाएगे तो एक ही value ती हो जाएगी ठीक है हमें क्या चाहिए सिर्फ और सिर्फ जरूरत है 2 sin p 2 sin p यहने b वाले पद की तो 4 sin square जोड़ दीजिए अब 4 sin square इसी में घटा दीजिए तो यह आजाएगा 4 sin square p minus 4 sin square p और 7 में है plus का 4 sin p 4 sin p तो लिखा है ठीक है लिखा है रिखिएगा हम इसको कुलांक बनाना चाहं रहे है। पूड़ बनाना चाह रहे है तो इसको पूड़ बनाने के लिए क्या करेंगे भाई यह a square हो जाएगा और यह minus का 2 ab हो जाएगा तो 2 ab में तो e to clear है cos p तो b क्या बचा 2 sin b 2 sin p तो हमें B square जोड़ना चाहिए तो यह एक हमने 4 sin square P जोड़ दिया और उतना ही घटा दिया तो यह और मिलके, यहां तक का मिलके क्या बन जाएगा यह बन जाएगा cos P minus 2 sin P का whole square ठीक है, यह बन गया plus 4 अब देखिए यहां पे, यह minus वाला बच्चा है 1 minus sin P 1 minus sin P sin P greater than equal to 0 अब देखिएगा, यह तो always वर्ग लगा हुआ है चुकी, तो यह value हमेशा positive होगी यह क्या होगी, हमेशा positive होगी यह इधर बड़े होना चाहिए, मतलब कि कोई भी negative नहीं बनना चाहिए, तो कोई भी negative यह बनना चाहिए, अच्छा एक बात हमें पता है, जो sin P होगा, वो क्या होगा, minus 1 greater than equal to sin P, less than equal to 1 होगा, है ना, अगर minus इसमें multiply करते है, 1 greater than equal to यह कितना हो जाएगा, minus का sin P हो जाएगा, यह भी inequality change हो जाएगी, और यह minus का 1 हो जाएगा फिर क्या करिए, 1, 2, सभी में add कर दीजिए, 1 add करेंगे, तो 2 बनेगा greater than equal to, यह कितना हो जाएगा 1 minus sin P 1 minus sin P, और यह कितना हो जाएगा 0, मतलब कि 1 minus sin P की value क्या है, 0 से बड़ी है, 2 से छोटी है मतलब कि यह value भी क्या है positive है, यह value क्या है positive है, अब हमें क्या करना है greater than equal to, बने रहने के लिए अब इस sin P पे भी हमारी कहानी रुक रहे है कि यह sin P की value भी हमेशा क्या होनी चाहिए positive होनी चाहिए यानि कि जो sin P होना चाहिए, वो भी क्या होना चाहिए, हमेशा greater than equal to 0 होना चाहिए, greater than equal to जीरो होना चाहिए तो greater than equal to zero होगा तभी ये भी positive आएगा और ये हमेशा greater than equal to zero बना रहेगा हर condition में तो sin P आ गया, अब देखिए sin P कहां कहां पे कहां कहां पे positive होता है greater than equal to 0 का मतलब क्या हुआ positive, तो positive यहां भी होता है positive यहां भी होता है, दोनों जगा पे यहां all positive होता है, यहां पे sin positive होता है यानि कि क्या हो 0 से πाई के बीच में ये क्या होगा हमेश werd P का मानज होगा कि संत्राल में होगा 0 से 5 के बीच में होगा है ना. यदि की 14 में कौन सा option सही होगा D-value option correct हो जाएगा 14 में D-value option correct हो जाएगा ये हमेश हमेश इस condition में क्या आएगा positive हाएगा ठीक है हाँ हाँ तो डी वाल उप्सन सही होगा इसमें आगे बढ़ेंगे साब पंद्रा किरा पी के मानों का समुच्च है हमें कहरा कि पी की वैलूस का वो सेट बताईए कौन सा उप्सन सैटिसफाइट करेगा जिसके लिए इस समी करण के मूल विपरीत चिन्डों के हो अब देखें दोनों के मूलों का जो चिन्ड है विपरीत है कैसे चिन्ड है विपरीत है है ना अगर एक अलफा है तो दूसरा क्या है माइनस का बीटा है है ना अलग-अलग दोनों के चिन्ड क्या है अलग-अलग है ठीक है हम मान लेते हैं और दोनकी साइन, जो विप्रित हैं, तो हमें शिम्पल सी पता है, कि इन दोनों का जो गुलनफल होगा, वो लेस देन जीरो होगा, क्यों, तो कि एक positive है और एक negative है, जब भी इन नोंका multiply करेंगे, तो वो लेस देन जीरो आयगा, इनके मुलों और जो गुड़न फल होगा, वो क्या आएगा, less than 0 आएगा, मूलों का गुड़न फल, alpha into beta, यह एक दोनों की sign क्या है, विप्रीत है, opposite sign है, तो जब भी opposite sign के गुड़ा होता है, तो क्या होता है, less than 0 ही आएगा, और यहाँ पर देखिए, minus b by a, तो b कितना है हमारे पास, sorry, c by a मूलों का गुड़न फल, है न, product of roots, तो यह आजाएगा, c by a, p into p minus 1, divided by कितना, 3, less than 0, हमें क्या करना, दोनों तरफ 3 से multiply कर देना है, तो यह आजाएगा, 3, sorry, p into p minus 1, less than 0, अच्छा, p के हमें 2 मान मिले हैं, p के a, p की जो value है फिलाल अभी, हमारी कहां-कहां लाई कर रही है हम पता करने वाले हैं, एक आ गया है 0, दूसरा आ गया है 1, 0 आ गया है, 1 आ गया है, हम एक बार चेक कर लेते हैं कि 0 के इधर की value, है न, इधर की value negative, minus का 1 try कर लो, minus का 1 try करेंगे, तो 0 आ जाएगा, मतलब कि इधर की value हमको नहीं चाहिए, इधर का कोई मान हमको, यहां से आ जाओ, यहां try कर लिया जाए, इधर एक बटा दो, सोरी, दो रख दो, दो रखेंगे, तो देखेंगे, दो into 2 minus 1, यानि कि 2 less than 0, नहीं, मतलब कि इधर कभी हमें कोई मान नहीं चाहिए, इधर कभी कोई मान नहीं चाहिए, 0 पर try कर लो, 0 रखोगे, तो 0, 0 से छोटा तो नहीं होता, तो यानि कि 0 का भी मान हमें नहीं लेना, यानि 0 भी हमको नहीं चाहिए, ठीक है, एक को try करो, एक भी 0 बन जाएगा, फिर 0 less than 0 तो नहीं होता, तो यह भी नहीं चाहिए, मतलब 0 और 1 के बीच का कोई मान आप रखोगे, एक बटे दो रखे देख लो, तो 1 बट एक बटे दो, माइनस एक बटे दो, माइनस एक बटे चाहिए, लेस देन 0 होगा, कोई दिख्यते, मतलब कि कोई भी मान 0 और 1 के बीच में होना चाहिए, है ना, यनि कि क्या होना चाहिए, यहाँ पर close interval, open interval होना चाहिए, 0 to 1, है ना, तो कौनसा option सही हो जाएगा, यहाँ प बी option, correct होगा, 16, question number 16, fx दिया गया है, अच्छा, देखिए, question देने का तरीका को देखिए, है ना, हमको सीधा सीधा उसने तो इगात समी करण ना देके, fx is equal to 0 दे दिया, और वहाँ पे x की value इतनी दे दी है, है ना, मतलब 3 इगात समी करण दिया है, उसने, और हमसे कहा इ plus mx square minus 13x plus n equal to 0, ठीक है, fx is equal to 0, तुमने 0 भी ले लिया है, अच्छा, एक बार आपको x is equal to 2 रख दे, चुकि इसके root 2 भी है या 3 भी है, तो दोनों इसे satisfied करेंगे, है ना, तो 8 दुनी 16 हो जाएगा, भई, 2 की पाउर 3 आठ बनेगा, 8 दुनी 16 हो जाएगा, धन, यह हो हो जाएगा, और plus का n हो जाएगा, equal to 0 हो जाएगा, तो यह आजाएगा, 4m और plus का n खटा देंगे, तो देखो, यहाँ पर बचेगा, minus का 10, बराबर में 10 पहुंच जाएगा, यह पहली equation हो जाएगी, दूसरी equation रखेंगे, यहाँ पर, put कर दीजे, x is equal to 3, x is equal to 3 रखेंगे तो 27 दूनी 54 हो जाएगा, plus 9m हो जाएगे, 9m minus, 43, 49 हो जाएगा यह, अब plus का n equal to 0, यानि कि 9m plus n equal to हो जाएगा, दूनों सब्ट्रेक्ट करेंगे, 14, 14 में न हो गए 5, और यह बनेगा 15, minus का 15, शमी करण 1 और समी करण 2 दोनों को हल करना है, शमी करण 1 और समी करण 2 को हल करना है, यह क्या है भिया, 4m plus n equal to 10, दूसरा दिया गया है, 9m plus n is equal to minus 15, सब्ट्रेक्ट करना, यह minus, यह plus और यह minus, यह cancel out हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा, और यह आजाएगा, minus का 5m, m is equal to कितना आजाएगा साहब, minus का 5, m आ रग दीजिए, minus का 20 हो जाएगा, उधर जाके जुड़ेगा, तो n का value आपको आजाएगा, 30, n का मान minus का 5, b का value आजाएगा, 36, 16 में कौन साफन सही हो जाएगा, b, बिल्कुल सही जवाब आया, यहां पे और 12 कुमार यादो सर का, 16 में b सही है, हाँ option भी satisfied करवाय जा सकते ह लेकिन ज्यादा टाइम लगेगा, है ना, लगभग उत्रा है टाइम लग जाएगा, ठीक है, और तीनों option के क्यों क्यों ट्राइ करें पढ़ सकते हैं, 16 में 20 होगा, बिल्कुल सही है, चाना कि सहाब, आगे बढ़ेंगे, question number 17 की दरफ, question number 17 में हम से कह रहा है कि, शमी के माइनस D, भाई, त्री घात है तो तीने रूट होंगे, और A प्लस D, है ना, फिर सम आफ रूट्स निकाल दीजिए, सभी का योग, तो सब को जोड़ोगे, तो 3A हाएगा, है ना, 3A, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस B बाई A, तो माइनस 12 बाई A, तो यह माइनस D, A माइनस D, इंटू A, और यह A प्लस D, इक्वल टू कितना हो जाएगा, यह, माइनस, माइनस, D बाई A, माइनस D बाई A, अधी की वैलू माइनस 12, 28 है, A की वैलू 1 है, तो यह आजाएगा, भिया 28, ठीक है, देखिए, A स्कूर माइनस D स्कूर, कितना हो जाएगा, 16 माइ 9 आएगा, 9 इस गोल टू कितना आजाएगा, सहाब D स्कूर, दोनों तरफ वर्गमूल लेंगे, तो इस D की वैलू आजाएगी, दोनों तरफ वर्गमूल ले लिजे, D का वैलू कितना आजाएगा, सहाब प्लस माइनस 3, है ना, तो सरवंतर जो है, इसका common difference है, वो कितना आ सर, बिल्कुल सही था, सर, आपका, चाना की सर, बिल्कुल सही है, अधेश कुबार सर, बिल्कुल सही है, अमन मोरे बिटा, बहुत बढ़ी है, लाजवा बिटा, एकदम सही था, चलेगा, आगे बढ़ेंगे, क्या बात है, है, क्या बात है, राजू, देखेगा, A की पाव अगर हमें कोल्टू में के ले लेंगे तो A is equal to कितने आ जाएगा यहां से हमें मिल जाएगा A is equal to K की पावर 1 by X है ना इसी तरह से B is equal to मिल जाएगा K की पावर 1 by Y और C is equal to मिल जाएगा K की पावर 1 by Z करहा A, B, C किसमें हैं GP में हैं A, B, C dot dot in GP यह प्रस्ण तो रटा होगा ना सभी जवाब को तो तुरंती ठोक देंगे कोई दिक्कत ने कोई टाइम भी नहीं लगने वाला चलिएगा यहां GP में होंगे तो हमें पता है बीच वाले बत का वर्ग दोनों पदों के गोडन फल के बराबर होता, B square बराबर A, C, B का वैलू रख दीजिए, B की जगह पे कितना रखोगे भी यह K की पावर 1 by Y, तो यह 2 by Y हो जाएगा, equal to A और C रखेंगे, A into C, तो K की पावर 1 by X into K की पावर 1 by Z, यानि कि आ आ जाएगा, दोनों में K की पावर 1 by X plus 1 by Z, दोनों तरब K की पावर की कम्प्रिजन करेंगे, तो 2 by Y is equal to A जाएगा, कितना, 1 by X plus 1 by Z, तो 2 by Y is equal to A जाएगा, यह Z plus X divided by ZX, Y equal to A अगर आप निखालना चाहेंगे, तो 2 ZX बटा, 2 Z, X plus Z, और यह होता हार्मोनिक मीन, है न, 2 ZX, तो X Y Z के बीच में, Y क्या है, हार्मोनिक मीन है, और हार्मोनिक मीन is equal to क्या हो जाएगा, 2 ZX बटे Z plus X, यहारी कि यह X Y Z जो है, है न, जिनके यहाँ पे बात चीत की गई है, वो किसमे है, HP पे है, किसमे है, HP है न, हार्मोनिक प्रोग्रेशन, बिल्कुल सही जवाब सही जवाब है, यहां पे, 18 में, C, चानक की सर, बिल्कुल सही था, H, H, A, P, बिल्कुल सही, 18 में, C वालो अपसन, करेक्ट हो जाएगा, सर, तिवीर सर, बिल्कुल सही था, सर, HP करेक्ट होगा, है न, करेक्ट होगा, चलेगा, question number 19, question number 19 कह रहा है, कि प्रथम इन प्राक्रत का योग है एक बटा 5 है किसका प्रथम प्रथम इन प्राक्तिक संख्याओं के वरगों के योग के तो यह कितना होता है यह होता एक बटा दो n into n प्लस ठीक है अब काट पीट लीजिए जो कट रहा है उन्हें काट दीजिए ठीक है N से तो N को काट दीजिए N प्लस 1 को N प्लस 1 से काट दीजिए 219, 2, 3, 6, 5, 15 15 पंदरा आ जाएगा इधर 15 is equal to कितना बचा 2N प्लस 1, 2N बराबर आएगा 14, है ना N बराबर कितना आजाएगा साहब, 7 आजाएगा N की वैलू कितनी आजाएगी, 7 कितने पदों की संख्था कितनी है, इसमें, 7 है, है ना 19 में कौन सो अफ़न सही हो जाएगा, C वाल अफ़न सही हो जाएगा अमित सर बहुत लेट हो गए आप आने में, ठीक है, चलिएगा साहब, 19 में कौन सो अफ़न सही हो जाएगा, C आज की क्लास का लास्ट क्वेस्टन, क्या बात है, कि यदि A और B दो आब्यूह इस प्रकार हैं, है ना A और B दो आब्यूह इस प्रकार हैं, कि A प्लस B और AB, मतलत कि दोनों का योग और दोनों का गुडन फल, दोनों परिभासित है, और ऐसा कब होगा, पहला ओप्सन, जब A और B दोनों आब्यूह के कोटी ये क्रम समान होना जरूरी नहीं है, B, A तथा B समान कोटी के वरगावियू है, कि दोनों समान कोटी के वरगावियू है, यानि कि समान करम के वरगावियू है, इक्वल आडर के स्क्वेर मेक्ट्रिक्स हैं, और किरहा यद, ऐसा तब होगा, जब A में इस्तंभो की संख्या और B में पंक्तियों की संख्या बरा लिखा जाता है पहले रो लिखी जाती फिर कॉलम पंक्ती इस्तम्भ ठीक है और इसका माल लेते हैं P क्रॉस Q अब हमें पता है कि अगर क्या निकालना है में है ना A प्लस B निकालना है दो लोगों को जोड़ना है तो तभी हम जोड़ पाएंगे जब पंक्तियों की संख्या बराबर हो और इस्तम्भों की संख्या भी क्या हो बराबर हो यानि कि for A प्लस B a plus b के लिए हमें होना चाहिए क्या m बराबर p हो ठीक है और क्या हो n बराबर q हो पंक्तियों की संख्या और इस्तंभों की संख्या दोनों क्या हो अपसमें बराबर हो ठीक है अब अगर हम बात करें for a into b a b के लिए अगर हम बात करें a b प्रोडक्ट पॉसिबल नहीं होगा अब ध्यान से देखिए M बराबर है P के P बराबर है N के और N बराबर है Q के कहने का मतलब यह है कि अगर हम यहाँ ध्याइन से देखें तो M, N, P और Q यह सभी क्या हैं? बैराबर और यह सभी तब बराबर होंगे जब उनके उन वरगावियू हो क्या हो? एक वरगाभी हो पंक्तियों की संख्या और इस्तंभों की संख्या क्या हो उनमें बराबर हो ए तथा बी समान कोटी के वरगाभी हो तब ये पॉसिबल होगा यानि कि 20 का कौन सा उप्षन सही होगा बी वाला उप्षन सही हो जाएगा 2y 2y sin x dy dx is equal to 2 sin x cos x minus y square cos x अब देखिए हमें अगर dy dx वाले format पेगर इसे बनाना है dy dx dy dx plus py is equal to q तो हमें क्या करना सबसे पहले sin x का divide कर दो सभी में sin x का division करेंगे सभी में तो ये आ जाएगा 2y dy dx dy dx is equal to हम इसको चाहते हैं इधर ले आएए ये आजाएगा minus का है तो plus का हो जाएगा y square देखो cos x से divide में जाएगा sin x तो ये cortex बन जाएगा ये cortex हो गया इधर साइन कर जाएगा तो सिर्फ क्या बचेगा 2 cos x अच्छा ये हो गया अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि y square का differentiation यहाँ पर दिया गया तो हम अगर y square को v माने लें y square को क्या मान लें v मान लें मान लीजें यहाँ पर माना y square is equal to v माना y square equal to v differentiate करेंगे तो 2ydydx is equal to हो जाएगा dvdx यानि कि जहाँ पर 2ydydx है वहाँ पर हम dvdx रख सकते हैं तो रख दीजें इसको तो यह हो जाएगा dvdx plus y square की जगा पर हमें क्या रखना v रखना है और यह है हमारा cot x equal to यह दिया गया है 2 cos x हमें चाहिए integrating factor हम निकालेंगे integrating factor तो integrating factor के लिए क्या होगा भाई इसकी तुलना करिए dvdx की तो यह देखो यह हमारा y हो जाएगा एक तरह से यह p का value यह हो जाएगा तो e की power integration यह हो जाएगा cortex cortex dx cortex का integration क्या होता है log sin x है न तो e की power में हो जाएगा log sin x base e इसकी value 1 हो जाएगी है न e की power में लिया है log यह दिया है ठीक है, इसका solution क्या हो जाएगा, इसका हल क्या हो जाएगा, solution, solution हो जाएगा V into IF, IF कितना दिया गया है, integrating factor, sin X दिया गया है, is equal to, integration, देखिएगा, IF रग दीजिए, into 2 cos X है न, क्यों का value देखो, 2 cos X है, 2 cos X और यह DX, अगर हम यहाँ पर sin X को T माल लें, तो cos X, D, D, T के साथ चला जाएगा, और T का जो differentiation होगा, है न, 2 करो, बाहर T square by 2 होगा, T square by 2 होगा, 2 से 2 कर जाएगा, T की value पुना रख दी जाए, sin square X हो जाएगा, यानि कि Y की जगा पे अब रख दें हम, यह plus C भी हो जाएगा, है न, यह कितना हो जाएगा, Y square, Y square, shine X equal to, यह हो जाएगा, sin square X plus C, यहाँ पे हम से कह रहा है कि X is equal to 5 by 2, Y is equal to 1 रखने पर C का मान पहले निकाल लीजे, तो भाई, Y की जगा पे 1 रखो, sin 5 by 2 का मान कितना हो जाएगा, 1 into 1, यानि कि 1 आ जाएगा, equal to, इधर भी 1 आ जाएगा, X की जगा पे हमें 90 रखना है, Y की जगा पे 1 रखना है, रख दिया हमने, plus C, कटेगा तो C का मान तो आ जाएगा 0, C का मान कितना आ गया, 0, C का मान उठा कि यहीं रख दीजे, फिर से, तो यह आ जाएगा, यह आ जाएगा, हमारे पास Y square, Y square, sin X is equal to sin square X, एक sin X से square वाला कट जाएगा, यानि कि हमारे पास आ जाएगा, Y सही हो गया, 21 का जो A option होगा, वो correct होगा, Y square is equal to sin X, चलिएगा, question number 22 की तरफ बढ़ते हैं, देखें हमें, question number 2, कह रहा है, 22 है न, 22, question number 22, यानि कि 22 में कह रहा है, कि एक vector B दिया गया है, इस बी written as the sum of a vector alpha, parallel to A, यहाँ पे एक बात और हमको दे दी गई है, कि जो alpha है, वो क्या है, vector alpha जो है, वो parallel है, किसके, vector A के, that means, इसका मतलब यह है, कि alpha बराबर हो जाएगा, कितना lambda A, है न, भई, parallel होने का मतलब क्या होता है, कि कोई एक, गुडान के ले ले लेते हैं, और त की जगा पे, ठीक है, और A कितना दिया गया, I plus J, यानि कि यह हो जाएगा, alpha बराबर lambda I plus lambda J, अच्छा, जो जो कहरा, जो B है, यानि कि 3J plus 4K is written as the form of a vector, alpha, ठीक है, यहाँ तक इसके parallel, and a vector beta, मतलब B को alpha और beta के sum के रूप में लिखा गया है, यानि कि B is equal to, लिखा गया है, कि alpha, alpha plus beta, लिखा गया है, अच्छा, बीटा जो है, वो perpendicular है, किस पे, A पर, कहने का मतलब यह है, कि vector beta is perpendicular to vector A, that means, कि vector A into vector B, जब perpendicular होते हैं, तो vector उनका dot product 0 होता है, क्योंकि दोनों के बीच के एंगल होता है, 90 degree होता है, और A dot B is equal to होता है, because theta, theta 90 degree हो जाएगा, तो A dot B हो जाएग यहां समझ लिया जाए, पहले, यहां से हम beta निकाल लें, क्योंकि बीटा और A, A तो पता है, A तो पता है, हमें क्या निकालना है, alpha को पाने के लिए, हमें क्या करना होगा, पहले तो B का मान रख दो, यहां से बीटा निकाल लो, फिर beta into A के साथ product कर देंगे, फिर alpha हमारा ख 13J प्लस 4K एक्वल टू, alpha कितना दिया गया है, alpha दिया गया है, lambda I प्लस लेंडा J प्लस बीटा, अच्छा अगर हम यहां से बीटा बराबर निकालना चाहें, वेक्टर बीटा निकालना चाहें, है न, वेक्टर alpha है, वेक्टर B है, वेक्टर बीटा है, यह भी वेक्टर बी प्लस जे अगर हम कॉमन लेंगे तो तीन माइनस का लेमडा हो जाएगा प्लस का हो जाएगा साहब 4K ये इधर गए हैं अपनी जगह पे हैं सब कोई दिक्कत नहीं बीटा मिल गया अब चूंकि प्रस्ट में क्या कहा है कि बीटा परपेंडिकुलर टू ए ये देखें यहाँ पे कहा है कि पैलल टू ए एंड अल्फा पे है नहीं कि अल्फा और बीटा कहा है कि वेक्टर बीटा परपेंडिकुलर टू ए मतलब की वेक्टर बीटा जो है वो परपेंडिकुलर है कि इस पे वेक्टर ए पे इसका मतलब क्या हुआ कि वेक्टर ए dot vector beta is equal to zero दोनों का dot product कितना होगा zero एक इतना दिया गया हमें i plus j into vector beta कितना दिया गया है आपके सामने है कितना दिया गया है यह यह दिया गया minus का lambda i ठीक है minus का lambda i plus का दिया गया है j into तीन माइनस लेमडा प्लस का है 4K और इक्वल्टू में है 0 दोनों का डाट प्रोड़क निकालो आई के साथ जे का जे के साथ मुल्टिक प्रोड़क कर लीजिए क्योंकि के तो ही नहीं तो उसकी कोई जुर्ट भी नहीं है ठीक है तो यह कितना हो जाएगा भी या माइनस का लेमडा हो जाएगा प्लस का 3 हो जाएगा और माइनस का लेमडा हो जाएगा इक्वल्टू आ जाएगा 0 है ना 3 इसक्वल्टू आ जाएगा 2 लेमडा माइनस के रहेंगे इधर ले जाओ यानि कि यहां से हमको मिल गया लेम्डा इसकोल टू कितना 3Y2 अच्छा अलफा इसकोल टू हमें दिया गया है कितना देखो लेम्डा A लेम्डा A A का वैलू हमारे पास पहले से पता है I प्लस J लेम्डा का वैलू रख दीजिए 3 बटे 2 I प्लस J ऐसा कौन सा उप्षन है जो यहां पे आपको क्लिक कर रहा है उप्षन A 22 का उप्षन A क्या होगा बिल्कुल करेक्ट होगा चलेगा बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 23 की दरफ क्वेस्चन नमबर 23 में हमसे का आगया कि वेक्टर A, वेक्टर B, वेक्टर C A की ही तल में है यानि कि A, B, C, R, same plane या co-planer है तो P की value अब आपको पता है कि जब भी अगर यह same plane में होते हैं तो इनके जो box product होता है वो क्या होता है? 0 होता है box product की value क्या होगी? 0 होगी तो निकाल लेते हैं आपे जब वेक्टर 5 में दिये होते हैं तो box product कैसे निकालते हैं? ऐसे गुडांक रखते हैं वेक्टर A के गुडांक रखते हैं और यह सहाब minus 1 है यह भी 1 है B के पास चलेंगे 1 है, यह 2 है यह minus 1 है C के पास चलेंगे 3 है, P है, 5 है और यह आएगा इक्वल में 0 1 आ जाएगा इंटू, यह चुटेगा यह चुटेगा 10 प्लस P 10 प्लस P फिर, प्लस का 1 हो जाएगा यह, चुकि अल्रेडी minus होता है minus वहाँ पहले से है ठीक है, यह चुट जाएगा यह चुट जाएगा कितना जाएगा 5 प्लस 3 P प्लस 8 प्लस P माइनस 6 इक्वल टू 0 घटा देंगे 12 बचेंगे यह तो 2 P कोल टू कितना हो जाएगा माइनस का 12 हो जाएगा P is कोल टू कितना जाएगा माइनस का 6 हो जाएगा कौंस आप्शन सही हो जाएगा 23 का B option क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 24 की तरफ question number 24 में कहा गया है कि मान लो alpha, beta, gamma अश्मान वास्त्विक संख्याएं है अच्छा तो बिंदू दिये गए है alpha, beta, ये 3 बिंदू दिये गए है बिंदू 1 है, बिंदू 2 है तीसरा बिंदू ये है, कहरा ये समतली है कि ये एक समभाहुत्रभुज बनाते है, ये means एक equilateral triangle बनाते है या skeleton triangle बनाते है या फिर ये right angle triangle बनाते है ये दिखाना है, तो देखेगा पहली simple सी बात है जब भी हमें निकालना होगा, समतली के लिए हमें ये चेक करना होगा, कि इनका जो box product है, वो 0 है की नहीं ठीक है, alpha, beta, beta, gamma तो इनका जो box product होगा वो 0 नहीं आएगा box product इनका 0 नहीं आएगा ये कर लिजेगा, मैं verify किया हूँ मैं उसे नहीं दिखाना चाहता हूँ हम सिर्फ चेक करने जा रहे हैं, तीन points है हमारे पास, वो किस प्रकार का triangle बनाएंगे, ये हम देखने जा रहे हैं, ठीक है, एक point A है, A के coordinate हमको दिए गए है, alpha, beta gamma, और एक point B है, B के coordinate हमको दिए गए है, कितने beta, gamma, alpha और एक point C है C के जो coordinate दिए गए है वो alpha, नहीं, यो दिए गए है, gamma gamma, alpha और beta, हम यहाँ पर सभी भुजाओं को निकालेंगे A भी बराबर निकालोगे, तो root में आ जाएगा कितना, x2 minus x1 का whole square, plus y2 minus y1 का whole square plus j2 minus j1 का whole square तो कितना हो जाएगा, alpha minus beta का square alpha minus beta का square, plus beta minus gamma का square, plus gamma minus alpha का square, यह आ गया A B, BC निकाला जाएगा, BC is goal to कितना आ जाएगा, वही आएगा beta minus gamma का square beta minus gamma का square plus gamma minus alpha का square plus, कितना हो जाएगा plus में हो जाएगा, alpha minus beta का square अलफा माइनस बीटा का स्कूर, C A देख लिया जाए, C A, C और A के बीच की दूरी कितना हो जाएगा, गामा माइनस अलफा का स्कूर, प्लस अलफा माइनस बीटा का स्कूर, अलफा माइनस बीटा का स्कूर, अरे अलफा माइनस बीटा का स्कूर, फिर बीटा माइनस गामा का स्कोर आप हम एक बात तो देख है अब देखिये सभी में सभी यह spielen और हो बी यहां कोई कुण दिक्कत निया है उनका इसकोर भी दिया गया है बस्क्रम से ने कह सकते हैं कि A B B C और C A है ना इस त्रिभुच की ये तीनों भुजाएं बराबर है और जिस ट्रैंगल के तीनों भुजाएं बराबर होती है उसे एक्विलेटरल ट्रैंगल यानि कि शम बाहू त्रिभुच के नाम से जानते हैं तो कौनस आप्षन सही हो जाएगा 24 का ओप् B यहाँ पे B option जो होगा वो correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 25 की तरफ 25 की तरफ है ना देखेगा question number 25 कि रहा है कि एक वेक्टर दिया गया I plus J plus K और सदिसों फलाने और फलाने के योग फल के समानतरी काई सदिस तो पहले इनका तो आप योग निकालो पहले तो एक वेक्टर मा 4J माइनस 5K plus Bi plus 2J plus 3K ठीक है यहे तू कहिmain रहा है कि यह दिस अधिसों इतने और इतने कि योग के समानतर योगफल के समानतर ही काई सदिस तो पहले हम योगफल निकाले फिर इनका हमें क्या करना है unit vector निकालने है समानतर वेक्टर ही निकल के आता है है ना तो हमेंहा unit vector न अगर हम थोड़ा सा काम करें, वेक्टर r equal to हो जाएगा, i ले लो, common, तो यह आ जाएगा, 2 plus b, j देखो, 4j, 2j, plus कितना हो जाएगा यह, 6j, minus का 2k, है ना, अब हम r, r x का हम निकाल ले हैं, r 1 सदिस, unit vector r निकाल लो, तो किसी भी vector का, अगर हम unit vector निकालते हैं, तो कैसे निकाला जाता है, यह होता है vector, बटे vector का मापांग, है ना, vector का modulus, vector में vector की modulus से भाग देते हैं, उसका unit vector निकाल जाएगा, कितना आ गया यह, i plus, अरे bracket में, इन्टू में है, इसके साथ i k, 2 plus b, plus 6j, minus का 2k, divided by root, कितना, इसके गुडांक का square, यानि कि 2 plus b का square, plus 6 का square 36, minus 2 का square 4, ठीक है, अब हम से क्या कह रहा है, कि जो यह unit vector निकल के आया है, और यह दिया गया एक vector, i plus j plus k, इन दोनों का जब हम, अदिश गुडन करते हैं, scalar product करते हैं, तो क्या आता है, 1 आता है, यानि कि हम यह कह सकते हैं, कि vector i, plus vector j, plus vector k के साथ, जब unit vector r को multiply कि, product निकाला जाता है, dot product निकाला जाता है, अदिश गुडन निकाला जाता है, तो यह 1 के बराबर है, हम देखो, r आपके सामने आर रखा हैं, यह वहीं पर सीधा multiply कर लेंगे, ठीक है, 1 का 1 के साथ multiply करेंगे, 2 आई का, आई के गुडन के साथ multiply करेंगे, 2 प्लस B आएगा, जे के जे के साथ multiply करेंगे, यह 6 आएगा, और यह minus का 2 आएगा, और divide में हमारे पास रहेगा, root का, कितना, यह हो जाएगा, B square, प्लस 4B, है ना, B square प्लस 4B, प्लस 4, प्लस 4, 36, 44, 44 हो जाएगे, 44 हो जाएगा यह, equal to कितना हो जाएगा साहब, 1, इस 2 से 2 काट दीजिए, यानि कि, B plus C, equal to आ जाएगा, root B square, प्लस 4B, प्लस 24, 44 है ना, B square को B square से काट दीजिए, अब 36 को उधर घटा देंगे, जाके 12B में 4 भी घटाएगे, तो साहब इधर 8B आ जाएगा, is equal to, 44 में 36 घटाएगे, 8 आएगा, तो B is equal to कितना आ जाएगा, 8 बट्टे, 8 है यानि कि, 1 value आ जाएगी, B की value कितनी होगा यहाँ पे, 25 में D option correct होगा, है ना, चलेगा, आगे चलेंगे, question number 26 की तरफ, question number 26 में हम सका आ गया, कि यदि सदिस vector A, vector B, vector C, 3 vector दिये गया, vector A, B, C के तल में इस्तित है, अच्छा सदिस A, B और C के तल में इस्तित है, अब देखो, जब सदिस B और C तो पहले से एक तल में है, और A भी वहीं आ गया, मतलब कि A, B, C, R, co-planar, है ना, A, B, C lies in same plane, है ना, A, B, C जो हैं, कहां पे लाई कर रही हैं, same plane में लाई कर रही हैं, और आपको अभी ज़ेश्ट बताया, कि जब भी तीन वेक्टर, same plane में लाई करेंगे, तो उनका, जो box product होता है, वो क्या होता है, 0 होता है, है ना, ये क्या हो जाएगा, इनका जो box product होगा, वो 0 होगा, है ना, इसके ले triple product जो होगा, वो 0 होगा, तो इसको और किस form में लिखते हैं, A dot B cross C, है ना, A dot B cross C की जो value होगी, वो क्या होगी, 0 होगी, क्यों, क्योंकि A, B, C, आर पो प्लेनर, यानि कि A, B, C, जो हैं, वो same plane में हैं, एक ही तल में हैं, some तल ही हैं, तो क्या होगा, जीरो कौन्स, आप्षन सही है, 26 का, option A, जो होगा, वो correct होगा, आगे बढ़ेंगे, 27, 27, 27 में हमको, एक tetrahydron दिया गया है, है ना, चतुस फलक, कहला, एक चतुस फलक, एक tetrahydron, के सीर्स, इतने, इतने इतने दिये हैं, एक काम करते हैं, फिगर बनाते हैं, पहले, यह हमारे axis है, 3D के, यहाँ पे x अच्छ है, और यह है सहाब y अच्छ, और यह है z अच्छ, यहाँ पे हमारे पास एक point O है, जिसके निर्देशांक दिये हैं, 0,0,0, है ना, origin, इसके बाद, एक point हमें यहाँ पे लेना है, A, इसको हमने A पे ले लिया, है ना, 1, से plus का है ना, 1,2,1, और एक point B यहाँ पे ले लीजिए, यह दिया गया है, 2,1,3, और एक point यहाँ पे C ले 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 जिए, C के coordinate दिये गये हैं, minus का 1 और 1,2, ठीक है, यह C हो गया, सबको मिला लीजिए, ketrahydran हमारे सामने आ जाएगा, यह आ गया, यह ketrahydran है, जिसमें हमसे पूछा है, कि तो फलकों, O, A, B, एक फलक है, इसकी यह O, A, B, यह O है, यह वाली फलक, और, फलक A, B, C के बीच का कोड़ निकालना है, तो देखिए, जब भी कभी हमें tetrahydran, यानि कि चतु उस फलक में क्वेस्चन आएगा, तो, दो फलकों के बीच का जो एंगल होता है, उनके, लंबों के बीच के एंगल के बराबर होता है, तो हम क्या करेंगे, इस फलक का लंब वेक्टर निकालेंगे, यानि कि पर्पेंडिकुलर वेक्टर निकालेंगे, जिसे हम नॉर्बल बोलते हैं, है न, तो हम शता A, B, C का नॉर्मल, सता A, O, B, या O, A, B, हम माल लेते हैं कि सता OAB का जो नॉर्मल वेक्टर है वो N1 है ठीक है? N1 निकलेगा कैसे? हम इसे निकालेंगे AO क्रास OB है ना? OA OA क्रास OB से निकल जाएगा ये N1 है, N1 क्या है? सता OAB का नॉर्मल वेक्टर है यानि कि लंब सदिस है OA OA OB, ठीक है चुकि ओर्जिन O है तो इसलिए OA OB कितने हो जाएगे? सेम वही बन जाएगे हमारे पास ये आजाएगा I प्लस 2J प्लस K और साथ में क्रॉस है OB तो कितना जाएगा ये? 2I प्लस J प्लस 3K N1 निकालिएगा N1 वेक्टर N1 इकोल टू जो निकल के आएगा वो आजाएगा 5I माइनस J माइनस 3K ठीक है? ये निकल के आएगा दोनों का क्रॉस प्लस प्लस निकाल लिया जाएगा फिर इसके बाद हम माल लेते हैं कि जो सता हमारी ABC है जो सर्फिस ABC है उसका जो नॉर्मल वेक्टर है वो N2 है N2 है तो उसे हम निकाल सकते हैं AB क्रॉस AC से AB क्रॉस AC N2 क्या है? सता ABC का नॉर्मल वेक्टर है यानि कि लंब शदिस है क्योंकि दोनों फनकों के बीच जो एंगल होगा वही सेम एंगल होता है दोनों नॉर्मल वेक्टर के बीच के एंगल के बराबर होता है दोनों बराबर होता है तो हम N1 N2 निकालेंगे N1 N2 के बीच के एंगल निकालेंगे वहीं इन दोनों सत्वों के बीच का एंगल हो जाएगा तो AB cross AB B minus A तो B कहाँ पे हमारे पास ये है B में A को घटा दो I minus J plus 2K है ना I minus का J plus का 2K cross AC C minus A C में A को घटाएंगे तो ये हो जाएगा C minus A तो ये minus का 3 हो जाएगा minus का 3 I फिर ये दिया गया है C 1 है और 1 दिया गया है और ये A जो B जो दिया गया है 2, C A चाहिए ना तो A तो यहाँ पे है ना तो कितना आ जाएगा गलत करे रहे थे हैं B को लिख रहे थे ना C minus A तो minus 1 minus 1 तो ये minus का 2 I हो जाएगा minus का 2 I हो जाएगा minus J हो गया फिर C minus A 2 minus 1 कितना हो जाएगा plus K हो जाएगा इन दोनों का हमें product निकालना है हैना इन दोनों का जो product आएगा cross product आएगा वो आएगा I minus का 5J यह आप निकालिएगा minus 3K हमें निकालना है N1 और N2 के बीच का कोड हमें पता है कि दोनों फलकों के बीच का जो कोड होगा फलकों के बीच का जो कोड होगा वो N1 और N2 के बीच के कोड के बराबर होगा है ना N1 और लंबो यानि कि normal vector n1 और n2 के बीच का code तो n1 और n2 के बीच का जो code निकालेंगे वो कैसे निकलेगा cos theta is equal to vector n1 dot vector n2 और दोनों का नीचे mod से divide कर देते हैं n1 और modulus n2 ठीक है चले दोनों का dot call लीजे भाई तो आजाएगा 5 plus 5 ठीक है आई आई का गुडांग 5 plus 5 plus 9 divided by divided by देखिएगा root के अंदर आजाएगा हमारे पास कितना 25 और 9 34 और 1 35 root के अंदर आगया 35 same digit यहाँ भी दिये गए है 1 5 और 3 तो यह भी आजाएगा 35 यानि कि आज चुका है हमारे पास cos theta is equal to 19 बटे 35, 35 दोनों root के अंदर सिर्फ 35 आजाएगा यानि कि यहाँ से theta equal to आजाएगा कितना cos inverse 19 by 35 कौन सा option से ही हो जाएगा 27 का A option जो होगा वो correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 28 यानि कि 28 की तरफ question number 28 question number 28 में कह रहा है कि the value of x the value of x for which the vector a equal to इतना makes an acute angle with the vector b अब देखिए a और b के बीच acute angle है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह हो गया कि vector a dot vector b जो होगा वो क्या होगा greater than 0 होगा क्योंकि a b cos theta होता है और cos theta जो होता है वो acute angle यानि कि 0 नबबे से छोटा 0 से बड़ा 90 से छोटा के बीच में क्या होगा positive value देगा और इन दोनों की जो product इसकी value आएगी means इनके दोनों के product की जो value आएगी वो positive यानि कि greater than 0 आएगी तो कर लिजे a और b का product पहले निकाल लिजे और क्या कह रहा है कि यही a जो है जब b के साथ obtuse angle बनाता है देखो यहाँ पर noon core बनाता है cute angle का मतलब noon core obtuse angle का मतलब क्या है कि जो a है वो c के साथ obtuse angle बनाता है तो यानि कि vector a dot vector c obtuse का मतलब 90 से बड़ा एक्सवस्य से छोटा तो यह क्या होगा हमारा less than 0 होगा value क्या होती cost theta की वहाँ पर negative हो जाएगी 90 से बड़े हो एक्सवस्य से छोटे एंगल के लिए cost theta negative होगा यानि कि a और dot c की जो value होगी के product की जो value होगी less than 0 हो जाएगी तो हम पहले इसकी बात करते हैं इन दोनों की x x का गुडांक का गुडा x square हो जाएगा और यह साब minus का x हो जाएगा और फिर minus का 2 हो जाएगा less than 0 हो जाएगा factor करेंगे x square minus का 2 x plus का x minus 2 equal to 0 एक factor आजाएगा इसका कितना x plus 1 आजाएगा दूसरा factor आजाएगा x minus 2 greater than 0 इसके साथ चलेंगे a और c के बीच का product निकालेंगे x square minus का x और minus का 12 less than 0 x square minus का 4 x plus का 3 x minus 12 equal to less than 0 यहाँ से x लेंगे common x minus 4 आएगा plus का 3 लेंगे common x minus 4 आएगा less than 0 ठीक है यानि कि दो factor यहाँ पर हमें मिल जाएगे a का जाएगा x minus 4 और a का जाएगा x plus 3 less than 0 ठीक है अच्छा अगर हम इनके लिए बात करें देखिएगा बात करें तो हमें यहाँ पर दो point मिलेंगे एक क्या मिल जाएगा minus का 1 तो minus का 1 तो हमारा minus का 1 तो यह साब minus का 1 हो जाएगा और यह 2 हो जाएगा अच्छा हम verify करते हैं थोड़ा सा इनके sign के लिए देखिए अगर हम यहाँ पर minus 2 रख दें तो minus 2 यानिके minus 1 बनेगा और minus का 4 दोनों multiply करेंगे greater than 0 आएगा मतलब इधर की जो value होगी वो plus की आएगी इधर की value कितनी होगी plus की रहेगी minus 1 पर try कर लिजे 0 आएगा 0 greater than 0 तो नहीं होता तो minus 1 नहीं लिया जाएगा minus 1 नहीं लिया जाएगा मतलब इधर की value इधर की value क्या होगी हमारी plus की होगी यानि कि ये value हम लेंगे ठीक है एक मिनट इसके बाद इन दोलों के बीच में 0 रखके देख लो 0 रखेंगे तो minus 2 आएगा greater than होगा नहीं तो ये 0 नहीं लेंगे 2 पर रखके देख लो तो 0 आएगा 0 बराबर ही होते है greater than 3 होता है तो 2 भी नहीं लेंगे 3 रखके देख लिजे तो 4 आजाएगा greater than 0 मतलब कि इधर की value भी लेंगे 2 को छोड़के इधर की value लेंगे कोई दिक्कत नहीं इसके साथ आजाएगे यानि कि ये हमारे पास negative आ रहा था और ये positive आ रहा है हमें positive वाला चाहिए ठीक है तो positive positive वाला हो गया इधर का भी लेंगे इधर का भी लेंगे मैनस का आठ आ जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा पलस का आठ यानि कि इधर की value के आएगी negative आएगी है ना कितनी आएगी इधर की value रखे एक भी ला minus का 4 रखे देखिए minus का 8 और minus का एक दोनों multiply करेंगे पलस की इधर की value हमारी किस के आएगी प्लस की आएगी नेकिन हमें चाहिए कौन सी negative आईगी तीन के रखे देख लो तीन का 0 आएगा तो ये भी नहीं रखा जाएगा और ये भी नहीं रखा जाएगा ठीक है चार भी रखेंगे तब भी नहीं हो पाएगा तो इन दोनों पर नहीं होगा इन दोनों के बीच की एक value 0 रखके देख लिया जाए तो minus का बारा आ जाएगा, less than है है ना, बतलब कि हमें सिर्फ ये वाला area चाहिए ये क्या चाहिए, negative आ रहा है तो negative वाला हमको चाहिए negative वाला चाहिए, है ना, ये वाला चाहिए, अच्छा, 5 रखके देख लिया जाए, एक और 8 नहीं, इधर का नहीं चाहिए, है ना, इधर की value क्या रही है, positive आ रही है, हमें ये सिर्फ negative वाला चाहिए, ठीक है चले, सबी को combine कर लिया जाए union, दोनों का union ही तो होगा इसका answer, ठीक है, तो कौन कोन ठीक है, फिर minus 1, 2 ठीक है, खतम का नहीं, अब इनको लिख लीजिए इसे लिखेंगे तो हमारा x होगा वो belongs करेगा, कहां पर close interval, है ना, sorry, क्या कहते हैं, इसे open interval minus 3, minus 1, ठीक है, union और क्या है ये, close interval 2,4, है ना, इसे लिखने का दूसरा तरीका भी है हमारे पास, minus 3, minus 1 union, इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये हमारा open interval ही है, open interval 2,4, कौन सा option से ही हो जाएगा, ऐसा option हमें C वाला दिख रहा है, C वाला option क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे question number 29, 28, 29 29 में में दिया गया है कि log 3 base A और इसको हम ये क्या लिख सकते हैं, log B base A को हम लिख सकते हैं, log B by log A हमें ये value चाहिए, अब यहाँ पर आ जाओ यहाँ पर आ जाएं, तो देखेगा ये दिया गया है, इसका मतलब है log 3 divided by log A equal to कितना? 2 यहाँ से गर हम log A वे लिकालना चाहें तो देखेगा यहाँ से log A निकल के आएगा, log A equal to 2 divide में चला जाएगा एक तो ये log 3 हो जाएगा divided by 2 हो जाएगा यहाँ पर आ जाओ log 8 log 8 divided by log B equal to 3 ठीक है? अच्छा अगर हम log B यहाँ से निकालना चाहें log B equal to कितना हो जाएगा? देखो यह लिखा हुआ है log 8 8 को लिखेंगे 2 की पावर 3 तो यह 3 log 2 हो जाएगा 3 log 2 divided by 3 3 से 3 कार दीजिए log B वराबर log 2 आ गया है अब इसकी value हमें चाहिए log A भी पता है हमको log B भी पता है, दोनों पता है और हमारा सोभाग गया हमें दोनों पता है है ना, log B कहाँ पे है? यह log 2 आया है log 2 divided by log A यह आया है log 3 अब by 2 2 उपर चला जाएगा तो यह कितना हो जाएगा? यह आजाएगा log 2 की पावर 2 है ना, भी हमें पता है कि n log m क्या होता है? log m की पावर n तो यह पावर उसके पावर चली जाएगा उपर यह आजाएगा log 3 यह उपर हो गया log 4 by log 3 पुना उसके मोल डूप में उससे वापस कर दिया जाए यह आजाएगा log 4 बेस 3 log 4 बेस 3 कौन सा उप्षन सही हो जाएगा? c वाला उप्षन करेक्ट हो जाएगा है ना? 29 में c उप्षन करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 30 की तरफ question number 30 में a कोल्टू हमें निकालना है क्या होगा? अब देखिएगा a हमें यहाँ पर दिया गया है value आपके सामने है a कोल्टू दिया है log 2 है ना? log 2 base में है यहाँ number की रूप में लिखा हुआ है log 2 और इसी के साथ में फिर से यह है log 4 और यह है 256 log 256 base 4 है plus 2 और यह है log 2 और यह है root 2 चलिए एक बात आपको बता देए कि log m की पावर p base में हो n की पावर q है ना? तो यह होता है किसके बराबर होता है भाई यह उपर वाली पावर अंस में आएगी नीचे वाली पावर हर में आएगी और log m base n यह लिखा जा सकता है यानि कि अगर हम इसे लिख दे 2 की पावर 1 और इसे कितना लिख दे? root है ना? इसे लिख देजिए 1 by 2 ठीक है? कहने का मतलब यह है कि मामला आसान होने वाला है अब देखिए यही सेम काम यहां भी करने वाले हैं 256 को हम लिख सकते हैं चार है यहां पे 4 को लिख देजिए 2 की पावर 2 और 256 को लिख सकते हैं 2 की पावर 8 2 की पावर 8 अब देखिए आजाओ आगे यह लोग 2 है और यह लोग 2 है अब यहां पे देखो यह पावर पहले आएगए एंस में उपर वाली एंस में नीचे वाली हर में और यहां पे log 2 base 2 प्लस शेम यहाँ पे देखो यहाँ पे 1 आएगा पहार अंस में बटे में आएगा 1 बटे 2 2 उपर चला जाएगा 2 दूनी 4 हो जाएगा 4 log 2 base 2 ठीक है अब देखेगा यह हो जाएगा log 2 base में 2 है ना 2 अब देखे 4 हो जाएगा यह 4 हो जाएगा इधर वाले की value 1 हो जाएगी log 2 base 2 की value 1 हो जाएगी same base पे same base पे किसी भी number का वही same number हो same base है अगर तो log की value 1 होती है तो यह 4 हो जाएगा 2 दूनी 4 2 4 को 8 4 आया 4 को लिखेंगे 2 की power 2 अच्छा इधर हमारे पास 4 बचा अब यह 2 पहले आ जाएगा यह जाएगा log 2 base 2 इसकी value 1 हो गई log 2 base 2 जो बचा हमारे पास प्लस 4 और इसकी value भी हो गई 1 प्लस 4 कितना आ गया साहब A का value आ गया 5 कौन सा option साहिए 30 का option C जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे साहब question number 31 31 large जवाब question देखेगा यहाँ पे e की power 2x दिया है हम चाहा रहें कि आप दोनों अंस और हर में e की power x से divide कर दीजिए अंस और हर में अगर आप divide करेंगे e की power x से तो यह हो जाएगा e की power x प्लस 1 by e की power x का मतलब यह यह आ जाएगा divided by नीचे e की power x बचेगा e की power x से आपने divide किया है minus e की power minus x dx अब आपको क्या करना है हर को t मान लेना है तो e की power x minus e की power minus x को आप t मानेंगे तो आएगा e की power x प्लस e की power minus x देखो minus निकल गया गया तो इसे plus कर देगा यह dx is equal to कितना हो जाएगा dt यानि कि answer जो है dt बटे t यह आजाएगा log t log modulus t plus c है ना यह आजाएगा log t का value दिया गया है कितना e की power x minus e की power minus x ठीक है plus c कौन सा option सही है सहाब यह वाला option सही हो जाएगा ठीक है यहाँ plus दिया गया था option में तो e की power x यानि कि जो value आगई हमारा c 31 में c वाला option जो है वो correct हो गया आगे बढ़ेंगे 32 क्या बात है लाजवा अब देखिए हम यहाँ पे थोड़ा से अगर काम करें देखिए यहाँ पे हमें पता है कि एक यह e की power x fx और fx का यहाँ पे differentiation दिया है ठीक है तो इसका answer e की power x sine hyperbolic x भी हो सकता है और अगर हम इसको क्योंकि हमें sine hyperbolic x और cos hyperbolic x के जो differentiation होते हैं दोनों sine hyperbolic x का होता है cos hyperbolic x और cos hyperbolic x का होता है sine hyperbolic x तो दोनों answer में आएंगे e की power x sine hyperbolic x आ सकता है e की power x cos hyperbolic x भी आ सकता है तो sin वाला दिया नहीं है तो cos वाला होगा ठीक है? भी सही होगा लेकिन थोड़ी सी बातचीत जो करना जरूरी है यहां पे वो कर लेते हैं यहां पे, देखेगा हमें पता होना चाहिए differentiation of हैना कई बार hyperbolic function का differentiation नहीं पता होता, तो differentiation of sin hyperbolic x होता है cos hyperbolic x और differentiation of cos hyperbolic x की अगर हम बात करें तो वो होता है shine hyperbolic x differentiation of tan hyperbolic x की अगर हम बात करें तो वो होता है six square hyperbolic x यहां तक की कहानी plus में चलती है, आगे चलो differentiation of, अगर हम बात करते हैं, cos sick hyperbolic x की, तो वो होती है minus का cos sick hyperbolic x cot hyperbolic x differentiation of अगर हम बात करें sick hyperbolic x की, तो वो भी होती है, minus का sick hyperbolic x और tan hyperbolic x अगर बात करें differentiation of cot hyperbolic x cot hyperbolic x की जो value होती है differentiation जो होता है, minus का अब देखें यहां पर अगर हम इसको थोड़ा सा मोडिफाई करें है ना इंटिग्रेशन E की पावर X हम चाहरे हैं कि इसको पहले लिख लिख लिया जाए कॉस हाईपरबोली के साइन को भी लिख सकते थे लेकिन साइन वाला ऑप्सन में नहीं दिया इसलिए हम पहले लिख लिख ले हैं डि-एक्स हमें एक बात पता है कि इंटिग्रेशन आफ E की पावर X है ना और F X प्लस F Dice X अगर ये दिया जाए कभी भी किसी प्रस्ण में कभी भी अगर किसी प्रस्ण में ये दिया जाए हैना function दिया हो उसका differentiation प्लस में दिया गया हो तो इसके integration की value होती है E की पावर X F X प्लस C ये होती है तो यहाँ सेम काम उपर देखिए Cos Hyperbolic X का differentiation ये दिया गया है यहाँ पे यानि कि इसको हम directly लिख सकते हैं क्या E की पावर X Cos Hyperbolic X है ना इसका जो integration होगा E की पावर X Cos Hyperbolic X हो जाएगा और दूसरा भी हो सकता था sign लेकिन sign वाला option में नहीं ह है ना तो कौन सा option सही होगा भी हाँ यहाँ पे 32 में B option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे Question No.33 एक सांदार question पहतरीन question देखिएगा integration निकालना है A root X divided by X एक काम जो हमें करना है root X को हम T मालेंगे तुरंत आखमोन के 1 by 2 root X dx is equal to कितना हो जाएगा dt यानि कि हम यह कह सकते हैं कि dx by root X is equal to कितना आगया 2 dt आगया ठीक है आज ओ यहाँ पे integration निकालना है integration 2 dt का हमने 2 ले लिया बाहर dt को चुपचाप रहने दिया A की पावर t dt ठीक है dx by root X 2 dt के बराबार हुआ 2 हमने common ले लिया अब हमें पता है कि यह 2 चुपचाप बाहर रहे और इसका जो differentiation होगा integration जो होगा A की पावर t का तो A की पावर t हो जाएगा divided by divided by log A base e plus c होता है t का value रख दिया जाए t का value रखेंगे तो 2 into A की पावर root X है ना अब इसको उपर ले जाओ तो बस आपस में interchange हो जाएगा base चला जाएगा number की जगा पर number चली जाएगी base की जगा पर यह आ जाएगा log log A base e sorry log e base a plus c है ना कौन सा option सही हो रहा है 2 2 2 यह d वाला है ना 33 का जो d option होगा वो क्या होगा बिल्कुल correct होगा आगे बढ़ेंगे साब question number 34 question number 34 बहुत ही पुराना question है है ना तुमसे मुलाकात सनम बहुत बार हुई है है ना इंटर से तो i equal to 0 से pi by 2 0 से pi by 2 और यह है dx divided by 1 plus 9x इसे question first माल ली जाए हमें क्या करना है प्रगूर अपलाई करना है प्रगूर क्या होता है सभी को पता है 0 to 0 to a fx dx is equal to होता है 0 to a f a minus x dx के रख दीजिए तो i equal to हो जाएगा यह 0 to pi by 2 और dx बटे 1 plus cortex अच्छा 1 plus cortex हो रहा था हम इसे 1 by 10x लिख देंगे अरे pi by 2 minus x रखेंगे तो cortex आएगा हमें उस 10x लिख देंगे अच्छा calculate कर लेते हैं 0 से pi by 2 10 उपर चला जाएगा LCM लेने के बाद और यह 1 plus 10x यहां भी बन जाएगा equation 2 शमी करण 1 और समी करण 2 को जब भी जोडा जाएगा तो 2i is equal to देखो LCM बराबर है दोनों का 1 plus 10x 1 plus 10x तो वहाँ 1 है और यहां 10x 1 plus 10x बटे 1 plus 10x कट जाएगा 1 बचेगा कितना बचेगा 1 तो 0 से pi by 2 और यह 1dx 1dx आपको पता है कितना होता यह x होता है और यह कितना हो जाएगा pi by 2 0 2i है ना तो i equal to कितना हो जाएगा pi by 4 हो जाएगा कौन साप्षन सही हो जाएगा साहब d option 34 का जो होगा वो पिलकुल correct होगा आगे बढ़ेंगे वस्टरमर 35 35 का integration करना है एक बहतरीन question और सांदार अंदाज में करिएगा देखते हैं देखिए integration मैं आपको यहीं लेके चलूँगा साइन एक्स और कॉस एक्स दोनों के हाफ एंगल के फार्मूले 10 की टर्म में रखे जाएं क्योंकि answer में हर जगा 10 आ रहा है है ना तो रख दीजे अब आपको पता है कि fine x का 10 की टर्म में हाफ एंगल का फार्मूला होता है 2 tan x y 2 divided by 1 plus 10 square x y 2 कोई दिक्कत नहीं अच्छा अब हम बात करें अगर कोस x की तो इसका 10 के टर्म में हाफ एंगल में फार्मूला क्या होता है 10 square x y 2 1 minus 10 square x y 2 1 plus 10 square x y 2 यह होता है रख दिये जाए रखेंगे 1 plus 10 square x y 2 LCM आएगा और यह LCM उपर जाएगा 1 plus 10 square x y 2 6 square x y 2 LCM को में उपर ले लिया है अब नीचे 1 plus 10 square y 2 जो 1 plus 10 square x y 2 LCM है तो इस 1 के साथ multiply होगा यह आजएग 1 plus 10 square x y 2 ठीक है अब देखें 2 into यह उपर अंस के पास चले जाओ इसके पास तो है यह 1 plus 10 square x y 2 तो 4 10 x y 2 आ जाएगा यह plus 4 10 x y 2 cos x के साथ में क्या है उपर अंस से मतलब है हर तो सेम है 1 minus 10 square x y 2 और dx अब यह देखो यह दोनों cancel हो जाएगे अच्छा 1 और 1 मिला के 2 हो जाएगे 2 plus 4 10 x y 2 नीचे से 2 ले लो common तो यह जाएगा 1 by 2 integration 6 square x y 2 dx divided by 1 plus 2 10 x y 2 यहाँ पर एक काम करना मान लेना है let करेंगे क्या 1 plus 2 10 x y 2 is equal to t differentiate करिए 2 into 6 square x y 2 into में 1 by 2 dx is equal to dt 2 से 2 को काट दीजे काट दिया तो यह हो जाएगा 6 square x y 2 dx is equal to dt अच्छा कहने का मतलब से x square x y 2 dx काट दीटी रख दीजे यह जाएगा 1 by 2 integration यह जाएगा dt और यह नीचे वाले को हम t मान चुके हैं 1 by 2 log t हो जाएगा t का value रख दीजे लगे हाँ 1 plus 2 10 x y 2 plus c कौन सा option है c वाला option correct है है ना अच्छा इस 1 by 2 का हिसाब किताब मत भूल जाना वरना तो फिर option a और c दोनों में से आप confused हो जाओगी है ना तो यह 1 by 2 कटेगा नहीं यह चुकि यहाँ पे already 2 है तो यह 2 यहाँ से कर जाता है तो 1 by 2 से x square x by 2 को t मत मान लेना है ना dt के साथ मर अर्जिस्ट कर देना यह 1 by 2 रहेगा कौन्स option से 35 का c option correct होगा चलेंगे question number 36 की तरफ question number 36 में में दिया गया है कि integration minus 5 by 2 से 5 by 2 अच्छा एक काम करो multiply कर लिजे इसका यह minus का 5 by 2 से कितना 5 by 2 minus 5 by 2 से 5 by 2 sine के साथ multiply होगा तो sine cube आएगा sine cube x और यह कितना हो जाएगा cos x और dx हो जाएगा बीच में plus है plus मारो integration minus का 5 by 2 से 5 by 2 है ना minus का 5 by 2 से 5 by 2 sine square x के साथ multiply होगा तो वही रहेगा cos के साथ cos cube बना देगा तो यह हो गया sine square x और यह cos cube x और यह हो गया dx ठीक है अब हमें एक बात पता है कि जब भी कभी है ना minus a से a effects dx दिया जाए तो हमें चेक करना होता है कि संफलन है या भी संफलन संफलन और भी संफलन की जगा पर क्या रखते हैं x की जगा पर minus x रखते हैं और अगर वो minus fx के बराबर हो जाए है ना यानि कि हम यह कह सकते हैं कि अगर x की जगा पर minus x रखा जाए और वो minus fx के बराबर आ जाए तो यह हमारा भी संफलन होता है यानि कि और फंसन होता है और इसके जो integration की value होगी वो क्या होगी जीरो होगी यह संफलन होता है और इसकी जो integration की value होगी यह वो हो जाती है यह limit बन जाए यह 0 सू A और 2 लेगे बाहर और यह fx dx तो देखिया यहाँ पर जब भी हम यहाँ पर multiply करेंगे यह fx है हमारे पास हम x की सेहत पर minus x रखेंगे तो cost की सेहत पर तो कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला cost की सेहत पर कोई भी फर्क नहीं पढ़ने वाला sign के साथ sign angle से minus देदेगा और यह b sum fallon आ जाएगा यह क्या जाएगा b sum fallon और जब यह b sum fallon आएगा तो इसके integration की value कितनी हो जाएगी 0 और यहाँ पर आजाओ यहाँ पर जब हम रखेंगे तो देखिए cost तो already positive देता angle के साथ कोई दिक्कत नहीं है sign के साथ अगर हम minus x रखेंगे तो square लगा हुआ है वो भी positive हो जाएगा कहने के मतलब यह sum fallon है यह क्या है हमारा odd function और यह कैसा है यह even function है तो odd वाला तो 0 हो गया even वाला बचा है तो 2 लेते हैं बाहर में 0 से ए कर देते हैं limit तो 0 से pi by 2 हो जाएगी और कौन है हमारे पास sin square x cos square x को हम तोड रहे है cos cube को तोड रहे है cos square x और यह cos x और यह dx ठीक है equal to 2 into 0 से pi by 2 sin square x को चुपचाप रहने दिया जाए sin square x हो गया अच्छा अब इसे हम लिख सकते हैं 1 minus sin square x sin square x और यह हो जाएगा cos x dx हम यहाँ पे sin square x को sin x को t मान लेते हैं sin x को t मानेंगे तो cos x dx dt के साथ चला जाएगा limit convert होके limit भी तो convert करने पड़ेगी limit convert करो हम क्या कर रहे हैं shine x is equal to t मान रहे हैं तो 0 रखोगे तो limit तो 0 ही रहेगी तो यह 0 ही रहेगी pi by 2 रखोगे 1 हो जाएगी ठीक है और यहाँ क्या हो जाएगा t square into 1 minus t square तो t square minus t की power 4 t square के कितना हो जाएगा यह हो जाएगा t की power 3 by 3 minus t की power 4 है तो t की power 5 by 5 limit apply कर दी जाए 2 into 1 apply करोगे 1 by 3 minus 1 by 5 lower limit apply करने जरूरत ही नहीं क्योंकि सभी 0 हो जाएगे calculate कर लीजे तो 2 गुडे 2 बटे 15 साब कितने आ गया 4 बटे 15 कहीं जलक रहे हैं क्या 36 का B option जो होगा वो बिलकुल correct होगा 36 का B correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 37 के साथ 37 area में निकालना है किसके किसके बीच में area line would be in the parabola parabola है y square is equal to 4ax ठीक है तो एक काम करो y square is equal to 4ax का जो graph होगा सबको पता है ऐसे होगा ये हमारा y square is equal to 4ax का graph है और इसका lattice rectum ना भी ना भी जीवा ये हो गई अच्छा lattice rectum इसकी कितनी हो जाएगी x is equal to a x equal to a और ये तो हमारा 0 होगा 0,0 ठीक है अच्छा हमें area ये वाला चाहिए अच्छा हमारे पास दो symmetry बन रही है एक तो upper में है एक down में है 0 to a हम सीधा इसका area गर निकालना चाहिए इसका area निकाल सकते है area equal to 2 से multiply कर दे एक का निकाल लो 2 से multiply कर दो 2 से multiply कर दिया 0 से a y d x y d x 2 को दो बाहर करो चुपचा अब ये y यहां से निकालो तो y is equal to आ जाएगा कितना root 4 a x तो ये आ जाएगा 2 root a root x तो ये आ जाएगा 2 दूनी 4 root a integration 0 से a root x है अंदर x की power 1 बटे 2 dx ये आ जाएगा 4 अंदर root a into x की power 3 बटे 2 बटे 3 बटे 2 3 बटे 2 2 बटे 3 लिग दीजिए और ये x की power 3 बटे 2 है और a और ये 0 ठीक है ये कितना जाएगा 8 8 अंदर root a बटे 3 into into ये कितना जाएगा a की power 3 बटे 2 0 रखने का कोई मतलब भी नहीं रहेगा lower limit apply करने का तो a की power 3 बटे 2 अब देखो a की power 3 बटे 2 और यहाँ पर a की power 1 बटे 2 है दोलों को add करेंगे तो 1 बटे 2 प्लस 3 बटे 2 4 बटे 2 यानि की a की power में 2 तो ये आगया 8 बटे 3 a की power में 2 square unit वर्ग इकाई कौनस आपफन से ही होगा अब यहा 37 का a option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 38 करा area bounded the curve area bounded the curve y is equal to x sign a and x axis between x is equal to 0 to 0 pi हैना हमें area निकालना है कहाँ से 0 से 2 pi 0 से 2 pi function हमारा क्या है x sin x और यह dx अब देखिए तोड़ लिजे क्योंकि यहाँ पे जो 0 से pi तक होगा वहाँ पे तो sin positive होगा sin क्या होगा यहाँ पे positive होगा x sin x dx लेकिन pi से 2 pi के बीच में जो sin होगा वो negative होगा तो यह कर दीजे फंजन जोगा है इसका हो जाएगा ठीक है क्या हो जाएगा यह pi से 2 pi pi से 2 pi और यह हो गया x sin x और यह dx ठीक है अच्छा इसका differentiation कर लिए जाए integration कर लिए जाए x sin x का तो x sin x का integration करो भाई कर लिजे इसका integration first को बाहर करेंगे second तो यहाँ जाएगा और cos x का minus sin x हो जाएगा cos x का sin x है तो cos x हो जाएगा minus का तो बाहर वाले को प्लस कर देगा अच्छा यह कितना आ जाएगा minus का x cos x plus sin x यह एक integration इसका आगया sin x minus x cos x तो यह हो गया कितना sin x sin x minus का x cos x 0 से pi minus same यहाँ भी sin x minus x cos x 0 से 2 pi ठीक है upper limit apply की जाएगे upper limit apply करेंगे तो कितना आ जाएगा sin pi की value होती है 0 और यह minus pi cos pi की value होती है minus 1 तो यह plus का pi हो जाएगा और आगे रखेंगे तो minus का 0 plus का 0 हो जाएगा मामला खतम आ जाओ इसके पास sin x shine 2 pi sin 2 pi की value कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी है ना फिर यह हो जाएगा 2 pi वही यह भी क्या हो जाएगा यह हो जाएगा तो वह बन हो गया प्लस का बन हो गया कोई दिक्कत नहीं अब आ जाओ 0 के साथ तो यह तो 0 ही हो जाएगा minus 0 plus यह भी कितना हो जाएगा अरे यहाँ पे 2 pi 0 से 2 pi अरे यह pi है भाई साथ pi है sorry lower limit में pi था तो minus sin pi की value तो हो गई 0 plus और यह कितनी हो जाएगी भाई यह हो जाएगी देखो यह आपे minus है और लेटी पहले से minus कर रहे है है ना तो देखिए पहले हमने pi की रखी फिर तो यह हो जाएगी हमारे पास minus का pi क्योंकि उसकी value होगी minus हो रहो minus हो इसको minus का कर देगा अच्छा तो यहाँ पे आ गया यह pi minus अंदर कितना हो गया 3 pi minus के हैं और यह कितना आ जाएगा भाई pi plus 3 pi कितना हो जाएगा 4 pi square unit कौन सा अप्षन से हो जाएगा c वाला option करेक्ट हो जाएगा 38 का c option जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा minus का 3 pi हो जाएगा चलेंगे 39 की तरफ 39 कर देखें एरिया बेटीन x-axis and the curve y is equal to cos x 0 से 2 pi के बीच में निकालना है है ना अब देखिए पहले इसका graph ड्रा कर लीज़े ये और ये यहाँ पे हमारा 0 है 0 है और यहाँ पे pi by 2 है फिर है यहाँ pi और यहाँ पे है 3 pi by 2 3 pi by 2 और इसके बाद है ये 2 pi इसके बाद है ये हमारा 2 pi अच्छा हमसे क्या कह रहा है कि इसका जो इरिया निकालना है वो कहां तक निकालना है हमें चाहिए इसका एरिया यहां से कॉसेक्स है तो इसका graph यहां से जाएगा यहाँ ठीक है फिर 3 pi by 2 और फिर यह ऐसे है आगे है ना यहाँ में यही तक का चाहिए अरिया तो हमारे पास 4 सिमेट्री इस दोरान बन रहे हैं सभी के अरिया इनके बराबर होते हैं इसका अरिया इसका अरिया इसका अरिया यह सब एक ही जैसे बलेंगे बराबर रहेंगे सभी ठीक है तो लेगा सभी के अरिया बराबर होंगे तो हम क्यों ना 0 से pi by 2 निकाल दें 4 से multiply कर दें दो तरीके हैं एक तो हम function लेके चलें function को यहाँ positive होगा यहाँ negative हो जाएगा और यहाँ पिड से positive होजाएगा हम इसको 3 part में तोड़ें है ना इससे अच्छा है कि हम इसे क्या करें श्मपली है ना इससे हम 3 part में तोड़ें है ना 0 से pi by 2 pi by 2 से 3 pi by 2 3 pi by 2 से 2 pi by 2 इससे मतलब क्या सीधी सी बात है यह area यह area Region ये एडिया और ये एडिया सभी बराबर हैं, तो अगर इसका एडिया निकालना चाहते हैं, 0 से 2 बाई के बीच में तो 4 से मल्टिप्लाई करते हैं, हमारे पास 4 सिमेट्री एडिया बन रहे हैं, 1, 2, 3, 4, सभी बराबर हैं ये, तो जो area इसका होगा वही इन तीनों का भी होगा तो इन ही में हम 4 से गुड़ा कर दें तो 0 से 5 by 2 cos x हो जाएगा और ये dx हो जाएगा ठीक है? वैसे ये 1 इतना होता है ये 1 unit का होता है ये पूरा round जो होता है 2 unit का होता है तो 1 unit ये 2 unit ये और 1 unit ये तो कितना हो जाएगा? 4 unit हो जाएगा लेकिन हम फिर से निकालना चाहते है तो निकाल लेजिए 4, cos x से कितना होता है? sin x, है ना integration x से कितना होता? sin x, 0 से कितना? 5 by 2, रख दीजिए limit apply कर दीजिए तो 4 आ जाएगा, sin 5 by 2 ये निकी 1, minus 0 तो कितना आ जाएगा ये? 4 आ जाएगा, 4 square unit कौन सा option से हो जाएगा? 39 में D वाला option जो होगा, वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 40 के बास 40 में हमें निकालना है 0 से πाई के बीच में 0 से πाई तक area bounded by the car y is equal to x एक काम करते हैं y equal to x का पहले हम ग्राफ ड्राव करते हैं देखेगा, y equal to x का जो ग्राफ होगा ये एक मूल बिंदू से जाने वाली रेखा है है ना? तो ये सीधा ऐसे जाएगी यहाँ पर हमारे पास 0 है यहाँ कहीं πाई y2 होगा और यहाँ कहीं πाई होगा ठीक है? अब हमें क्या चाहिए? इसका ग्राफ ड्राव कर लीजे y equal to x plus sin x तो देखेए x plus sin x हमें काम करें अगर इसमें πाई रख दें क्या रख दें? πाई तो sin πाई के बेले 0 होगा ये y बराबर कितना हो जाएगा? y बराबर कितना हो जाएगा? πाई हैना? ऐसे से हम बनता जाएगा लेकिन हमें मतलब सिर्फ है 0 से 2 पाई 0 से पाई तक हमको यहीं तक का एरिया चाहिए हैना? हमें ये एरिया चाहिए ये एरिया चाहिए इन दोनों के बीच का 0 से पाई के बीच में तो इस एरिया को find करने का तरीका क्या है हमारे पास area equal to 0 से πाई हो जाएगा ठीक है अच्छा अपर करव minus lower करव अपर करव कितना दिया गया है अपर करव यह है यह वाला तो y बराबर x का है और यह वाला जो करव है यह y is equal to x plus sin x का तो अपर करव क्या है हमारा x plus sin x काट दीजिए अरे यह x plus sin x है x plus sin x है ठीक है यह आगया 0 से πाई ठीक है अच्छा 0 से πाई हो गया वैसे दखो एक गोला बना है ना 2 unit का होना चाहिए तो यह आगया x plus sin x minus x x से x काट दीजिए और यह हमारे पास dx बचा कितना आगया भी है 0 से πाई 0 से πाई shine x का क्या होता minus का cos x minus को बाहर कर देना cos x हो जाएगा 0 से πाई रख दीजिए अच्छा कितना हो जाएग भी है minus को रखें बाहर cos πाई minus 1 minus cos 0 की value 1 calculate करेंगे 2 square unit 2 square unit है ना तो कौन सा उप्फन से हो जाएगा 40 में a option जो होगा वो correct हो जाएगा ठीक है चलिए आप यहां दिया है क्यारा कि यदि sin y is equal to x sin a plus y तो d y d x equal to क्या होगा है ना यह question है अब देखते हैं क्या होगा सर्च करते हैं भाई divided by कितना sin a plus y equal to कितना हो जाएगा x x के respect में दोनों साइड इसका differentiation कर दिया जाए तो इसका differentiation करेंगे x के respect में d d x of और इसका भी करना है d d x of x इसका तो बाद हो जाएगा d d x of f कर दीजिए यह कितना हो जाएगा हर को पहले बाहर करते हैं denominator को बाहर करते हैं sin a plus y अच्छा और इसका कितना हो जाएगा यह हो जाएगा साब cos y ठीक है minus फिर क्या करेंगे अब इस बाहर किसको बाहर करेंगे sin y बाहर होगा अच्छा अब देखिए चुकि x का रिस्पेक्ट्रिम कर रहे हैं तो यह y क्या हो गया y का फिर से एक बाहर differentiation हो जाएगा into y dash हो जाएगा minus इसके बाद आ जाओ अब क्या करेंगे sin y को बाहर करेंगे sin y तो इसका differentiation हो जाएगा cos का a plus y और a plus y का फिर से होगा function आप function है तो y dash हो जाएगा equal to और इसका हो जाएगा 1 divided by divided by कितना होता है हर का square है ना तो sin a plus y है तो sin square a plus y हो जाएगा अब उपर से अगर y dash common ले लें y dash अगर common लेंगे तो sin a plus y cos y minus minus cos a plus y sin y यहीन है कि sin a minus b का formula बन रहा है उपर है ना क्या बन रहा है sin a minus b a कितना है a plus y और b की जगह पर कितना है y equal to कितना cross multiplication करेंगे तो यह आजाएगा sin square a plus y तो y dash is equal to आजाएगा इसको y से y काड़ देंगे y dash equal to आजाएगा कितना sin square a plus y divided by sin a कौन सा option सही हो गया यहां पर option number एक बार मैं सभी के जवाब ले लेता हूँ हम बहुत ही सांदार सभी के आरें को कुछ वा सर very good evening चले बहुत ही बहतरेंग जवाब आएगा 41 में D 41 में D सत्वीर सर कमलें मिस्रा सर अरुन सर 41 में D बिलकुल सही था सर 41 का question number 42 में कहा गया है हमसे 42 42 में कहा गया है कि बिन्दू 1,1 पर वक्रो y square is equal to x तथा x square is equal to y के बीच का code याद कीजिए हमें क्या करना है बिन्दू 1,2 पर 1,1 पर एक point दिया गया है उसमे y square is equal to x और x square is equal to y y के बीच का code याद करना है तो देखिएगा हम क्या करते है m1 इमटो निकालते है m1 पहले वाले को differentiate करके निकालेंगे तो कितना आ जाएगा ये 2y y dash is equal to x का कितना हो जाएगा 1 तो y dash is equal to कितना हो जाएगा 1 upon 2 है ना 1 upon 2 हो जाएगा ठीक है और इसके बाद दूसरे वाले को differentiate कर दीजिए y dash is equal to y dash निकालेंगे किस पे 1 upon y आएगा 1 upon 2y आजाएगा हम y dash यानि कि किस पे निकालना है 1,1 पे विंदू 1,1 पे तो कितनी आ जाएगी 1 बट्टे 2 हो जाएगी y dash is equal to कितना हो जाएगा 2x और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो y dash जो आजाएगी 1,1 पे कितनी आजाएगी वो आजाएगी 2 यह कितनी आजाएगी 2 ठीक है यानि कि यह माल लिजिए कि हमारे पास m2 हो गई और यह क्या हो गई m1 हो गई m1 is equal to 2 है m2 is equal to 1 upon 2 है दोनों के बीच का एंगल निकालना है तो क्या होता है दोनों के बीच का एंगल 10 theta बराबर क्या होता है m1 minus m2 divided by 1 plus m1 m2 जो बड़ा होता है उसमें घटा देते हैं कितना हो जाएगा 1 plus 2 गुड़े 1 बटे 2 ठीक है किटेगा तो 2 आ जाएगा calculate करेंगे इसको कितना जाएगा 4 2 दूनी 4 4 में 1 गए 3 बटे नीचे कितना 2 बचेगा 3 बटे 2 और इस 2 से हो जाएगा गुड़ा है ना तो कितना जाएगा ये 3 बटे 4 तो 10 इन्वर्स ठीटा इस गौल्टू कितना जाएगा 10 इन्वर्स 3 बटा 4 ठीटा इस गौल्टू आ जाएगा 10 इन्वर्स 3 बटा 4 सभी के जवाब R है है लगात R जवाब देते रहिए सभी continue 10 इन्वर्स 3 बटा 4 होगा ठीक है यानि कि question न्वर्स 42 पर question कह रहा है कि point 1,1 पे कर y square is equal to x और x square is equal to y के बीच के एंगल कितना होगा तो कितना होगा theta is equal to 10 inverse 3 by 4 42 का option B क्या होगा correct हो जाएगा सर आगे बढ़ेंगे बिल्कुर सही है कमलेंट से एक बाद d नहीं होगा एक बाद आप try करिए इसको 43 question में 43 में हमसे कहा गया कि एक फलन है f और fx is equal to x plus 2 into e की पावर minus x दौरा परिभासित है तो कहरा वो है x के सभी मानों के लिए हराश मान है यानिकि और उसके बाद minus infinite से यह हमारा open interval है minus infinite से minus 1 में हरास मान है और कहरा कि minus 1 से infinite के बीच में open interval में वृद्धिमान है यानिकि increasing है कहरा x के सभी मानों के लिए वृद्धिमान है या x के सभी values के लिए वो increasing है या 4 option हमें दिये गए है कोई बात नहीं जब भी अभी कभी ऐसी situations आती है तो करना क्या होता है हमें सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको differentiate कर लेते हैं differentiate हमें points निकालने है increasing और decreasing के दोनों f dash x निकाला जाए पहले f dash x है ना एक को first मान लिजे और एक को second मान लिजे मान लिजे कि हम थोड़ी देर के लिए first इसको मान रहे है 1 की power x को हम 1 की power minus x को हम बाहर कर लेते हैं इसका differentiation करते हैं इसका differentiation कितना आएगा x का तो 1 हो जाएगा तो 1 ही रहेगा into 1 हो जाएगा plus इस बार हमें क्या करना x plus 2 को बाहर रखना है x plus 2 को हमने बाहर कर लिया x plus 2 को बाहर करना और 1 की power minus x का करेंगे तो पहले तो 1 की power minus x का वही रहेगा minus x का फिर से हो जाएगा तो यह minus आ जाएगा बस ठीक है अच्छा यनि कि अब हम यहाँ पे common ले सकते हैं कितना e की power में minus x तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 1 minus का x minus का 2 एक काम करें minus यहाँ पे common ले ले हाना इसमें minus common लेंगे तो यह आ जाएगा e की power minus x घट जाएगा देखो यह बचेगा हमारे पास x plus 1 bracket के अंदर कितना बचेगा x plus 1 अब हम बात करते हैं increasing यानि की वृद्धिमान तो वो क्या होगा f dash x की value जब increasing की बात होगी तो वो क्या होगी greater than 0 होगी f dash x की value क्या होगी greater than 0 होगी 0 से क्या होगी बढ़ी होगी तो चलिए करते हैं इसको बढ़ी तो यह आ जाएगा minus का e की power minus x into x plus 1 x plus 1 greater than 0 हो जाएगा अब देखे minus का multiply करेंगे तो e की power minus x x plus 1 होगा जो हमारी inequality है वो reverse होगी यहाँ पे एक बात आपको बता दे जो e की power minus x से वो already क्या होता increasing होता है है ना तो यह तो already क्या होता है increasing होता है यह क्या होगा यह e की power minus x already increasing होता है मतलब की अब increasing और decreasing किस पे depend करेगा x plus 1 पे तो x plus 1 के लिए हम क्या करेंगे condition लगा देंगे 1 की power minus x already increasing होगा है ना तो यह क्या हो जाएगा x plus 1 less than 0 तो x less than minus 1 चलिए रख लेते हैं x less than minus 1 तो यह है हमारा minus 1 और यहाँ पे है 0 तो जो x का मान होगा वो क्या होगा less than minus 1 minus 1 से छोटा less than minus 1 कहने के मतलब यह है कि यह इधर की value हमको लेनी है तो क्या लिखा जाएगा x belongs किस पे यह आ जाएगा minus 1 open interval रहेगा क्योंकि minus 1 नहीं चाहिए minus infinite नहीं चाहिए माइनस 1 को माइनस infinite पे देखिये यहाँ पे एक बात यहाँ देखिएगा यह minus 1 है यहाँ पे minus infinite और minus 1 पे क्या होगा यह ब्रिधिमान होगा और है कहीं पे ऐसा option बिल्कुल डी वाले option में है minus infinite और minus 1 पे यह क्या है increasing है minus 1 और minus infinite पे increasing है अच्छा decreasing भी चेक करना चाहते है तो decreasing भी चेक करेंगे तो वैसे answer हमारे यहीं से मिल गया है हमें आगे करनी की जरूरत नहीं है तो decreasing के लिए क्या करना होगा decreasing के लिए हो जाएगा जो f-x है वो क्या होगा हमारा less than 0 होगा inequality में जब हम minus करेंगे तो वो change हो जाएगी यानि कि यहां पर आने वाला एकी power minus x into x plus 1 greater than 0 चुकि यह क्या है already हमारा increasing function है तो x plus 1 पर यह भी depend करेगा तो x plus 1 greater than 0 इसका मतलब क्या हुआ कि x greater than minus 1 है ना जो क्या होगा greater than minus 1 होगा रख लिजे यहां पर minus 1 इधर हमारा 0 होगा आगे है ना तो अब यह बन जाएगा minus का 1 x कहां तक जाएगा x belong minus 1 to infinite है ना close इंपर इंटर्वल होता है ना open इंटर्वल तो यह minus 1 से infinite में क्या है decreasing है यह क्या कौन सी condition है यह for decreasing और यह क्या थी इस पर क्या है increasing है और इस पर क्या है decreasing है और ऐसा कहां पर दिया गया है option d में दिया गया है है ना clear हो रहा है ना यह एक बार छाप दीजिए comment section में चलिएगा तो यह यहाँ पर कौन सी option सही हो गया 43 का d option जो होगा वो correct हो जाएगा 43 में d option correct हो जाएगा clear है sir आगे बढ़ना चाहें बढ़ें आगे very good evening sir जीवन sir चलिए आगे बढ़ें question 44 की और बढ़ा जाए question 44 दिया गया है हमको कि यदि x अंतराल 0 यह हमें दिया गया close interval है 0,1 में इस्थित है तो इसका नियुंतम मान हमें निकालना है अब जिसका भी नियुंतम मान हमको निकालना होता है y के equal to से लेट कर लेते हैं तो y is equal to आ जाएगा x square plus x plus 1 ठीक है फिर क्या करेंगे differentiate करिए y dash निकालिए y dash कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 2x plus 1 y double dash भी निकाल दीजिए वो कितना आ जाएगा 2 आ जाएगा अब हम क्या करते हैं for minima और मैजिमा for minimum और मैजिमा यानि कि x के उच्चिस्ट और निम्रिस्ट मान के लिए minima और मैजिमा क्या करते हैं हम यहाँ पे first derivative को call to 0 करते हैं यानि कि यह आ जाएगा 2x plus 1 is call to 0 x का जो value आ जाएगा minus का 1 by 2 आएगा अब देखिए यहाँ पे minus का 1 by 2 इस अंतराल में नहीं रहेगा इस अंतराल में नहीं रहेगा यानि कि हम कह सकते हैं कि जो x का यह value आया है वो क्या है not belong to close interval 0 to 1 और जब नहीं belong करेगा तो जबर जस्ती नहीं निकालेंगे अब हमें क्या करना है 0 और 1 पे निकालेंगे किस पे 0 और 1 पे निकालेंगे अब इससे हमारा कोई लेना देना नहीं तो 0 के लिए भी minima होगी और 1 के लिए भी minima होगी y dash देखिए दोनों पहुच धनात्मा काएंगे तो minimum आएगा तो हम क्या करेंगे x is equal to 0 के लिए y का मान निकालेंगे अब देखिए जब भी यह interval में नहीं आ रहा न x का मान 0 और 1 के बीच में नहीं आ रहा तो हम 0 पे निकालेंगे और 1 पे निकालेंगे 0 और 1 पे निकालेंगे जो छोटा होगा वह इसका नियून का मान होगा है ना चलिएगा हम समझिएगा अब कितना हो जाएगा यह यह हो जाएगा y equal to कितना 0 रख दीजिए यहाँ पे तो 0 plus 0 का square plus 0 plus 1 यानि कि इस condition में कितना हो गया यह 1 हो गया अच्छा x is equal to 1 पे निकाल दीजिए x is equal to 1 पे निकालेंगे कितना जाएग 1 का square 1 plus 1 plus 1 यहीं रख रहे हैं y का मान x का मान तो कितना आ गया 3 अब देखिए 0 और 1 पे किस में minimum value किस में आ रही है कितनी आ रही minimum value x is equal to 0 पे 1 आ रही है तो निम्तम मान क्या होगा इसका 1 होगा निम्तम मान क्या होगा 1 माइनस एक बटे 2 नहीं रखेंगे बिल्कुल ध्यान रखेंगे तो 44 में कौन सौप्शन सही हो जाएगा 2 आप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया यहाँ पे सर जीवन सर ने रिंको कुस्वाह सर ने बिल्कुल सही था सर अरुन कुमार सर बिल्कुल सही था भी सही होगा इसमें आगे बटेंगे question number 45 एक बार share कर दीजिए class को सभी लोग class को एक बार सभी लोग share कर दीजिए जो भी जहाँ पे जिस group में जुडा हुआ है class को share कर दीजिए प्लीज चलिएगा y equal to दिया गया है y equal to x into e की power x तो हमें यहाँ भी चेक करना है कि x is equal to minus 1 पे यह निमनेस्ट बिंदू है यह निक x is equal to minus 1 जो है वो क्या करा है निमनेस्ट है minimum point है है ना minima है और x is equal to 0 पे minima है x is equal to minus 1 पे maxima है x is equal to 0 पे maxima point है एक देखते हैं चेक करके है ना चलिए differentiate कर दीजिए यहाँ भी y dash equal to कितना आ जाएगा first first को रख दीजिए चुप चाप second का करिए differentiation plus second first को छोड़ दीजिए first का तो 1 हो जाएगा है ना तो यह आ गया y dash और जरूरत पड़ती है y double dash की भी तो y double dash भी निकाल दीजिए इसका differentiation करना है x e की power x का तो वही आ जाएगा हमारा x e की power x plus e की power x और यह कितना हो जाएगा e की power x है ना चलिए हो गया भाई इसका तो भाई होना है अब देखे e की power x e की power x e की power x अग जगा पर है e की power x कॉमन ले लो e की power x कॉमन लेंगे तो यह x plus 2 बन जाएगा ठीक है यह तो हमारा y double dash है अच्छा मैगजिमा और मिनिमा के लिए हम क्या करते है इसको 0 करते है है ना for मैगजिमा और मिनिमा क्या करते हैं y dash equal to 0 y dash is equal to 0 यानि की यह कितना हो जाएगा y dash कितना e की power x कॉमन ले ले तो x plus 1 equal to 0 दो गुलन खंड है e की power x is equal to 0 यह हमें मिल जाएगा और दूसरा मिल जाएगा x plus 1 is equal to 0 है ना तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा log है ना देखिए a की power m बराबर b तो log यह तो 0 हो गया और यह e आ जाएगी x equal to x हो जाएगा यह निकि यह infinite आ जाएगा x का infinite आ जाएगा और x की value यहाँ पर कितनी आ गई minus 1 तो आप देख चेक कर लेते हैं तो भाई इसके तो लेने का कोई मतलब नहीं है यह तो अमान ने हो गई x equal to infinite पर कोई जरूरते नहीं है है ना यहाँ पर आ जाओ x equal to minus 1 पर चेक कर लो infinite के कोई point नहीं दिया गया तो देखेगा x equal to minus 1 रखके पहले यहाँ देख लीजिए minus 1 रखेंगे minus 1 रखेंगे तो कितना जाएगा 1 तो और यह हो जाएगा e की power minus 1 1 by e positive है कोई दिक्कत नहीं यह भी positive है यानि की x equal to minus 1 पर y double dash x की value जो है वो क्या होगी धनात्मक है और यह धनात्मक है मतलब क्या है x equal to minus 1 पर यह क्या होगा निमनिस्ट होगा क्या होगा यह निमनिस्ट होगा x equal to minus 1 पर कितना होगा यह x equal to minus 1 पर क्या होगा निमनिस्ट होगा क्यों क्योंकि X की जिगर पर माइनस वन रखने पर Y डबल डैस याने कि सेकेंडेरिवेटिव की जो वैलु आ रही है वो धनात्मा का रही है तो 45 में कौन सो अफ़न सही हो जाएगा A रिंको कुछवार सर बिल्कुल सही जवाब दे हैं आपने 45 में A अरुन कुमार सर 45 में A सांदार सर सर जीवन कुमार सर बिल्कुल सही था 45 में A चलिएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्टन नबर 46 एक बहतरीन क्वेस्टन ये दिया गया है F X is equal to sin P X cos Q X और P और Q क्या है ग्रेटर देन 0 है और एंगल के बीच में एक्स जो are no से पाई ज़ाइ बायडी के बीच में है तो हमको निकालना है कि वह उचिस्ट मान है यह उचिस्ट मान है यह बताना है लेके है देखते हैं यह वाइ consistent और क्यों करेंघ करेंगे तो बहुत बढ़ा होने वाला है तो बहुत बढ़ा नहीं करेंगे हम थोड़ा सा कोशिस करेंगे कि इसमें और आसान किया जाए देखो P और Q क्या है ग्रेटर देन जीरो है P और Q जो है वो दोनों क्या है ग्रेटर देन जीरो है तो एक काम करते हैं यह question आपको रटा होगा बिल्कुल सही है ना तो B is equal to P is equal to 1 माल लेते हैं जीरो से बढ़ा है और Q is equal to 2 माल लेते हैं ठीक है हमने माल लिया क्यों यहीं से लेके चल नहीं देखो P और Q माल लिया हमने अच्छा तो अब हमें जो Y यहां से मिलने वाला है वो कितना मिल गया P की value 1 रख दी हमने तो sin X मिल गया और Q की value 2 रख दी तो यह cos 2 X मिल गया differentiate करिएगा Y dash is equal to इसका जो differentiation आएगा Y dash is equal to आजाएगा कितना differentiation आप करिएगा इसका differentiation मैं निप्टाय दे रहा हूँ जल्दी से है ना minus का 2 sin square X cos X plus cos cube X यह इसका differentiation हो जाएगा फिर हमको इसका second derivative भी निकालना पड़ेगा check करने के लिए तो इसका जो second derivative आएगा वो आएगा 2 sin cube X अब आप इसे कितनी जल्दी कर लेते हैं यह आप पे depend करेगा इसे करना ही पड़ेगा shine X और यह cos square X यह y double dash X हो गया हम फिर क्या करते हैं y dash को 0 करते हैं mix bar for maxima और minima के लिए हम क्या करते हैं y dash को 0 करेंगे अच्छा अब अगर आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखें तो cos X common है है ना तो हम cos X common ले लेते हैं उपर से हम cos X common लेते हैं और दूसरा factor हमारे पास हो जाएगा cos square X minus 2 sin square X 2 sin square X is equal to 0 एक value हमको मिल जाएगी cos X is equal to 0 तो एक मिल गई हमें X is equal to 90 degree लेकिन उसने कहा है जो X है 0 और 90 के बीच में है इसलिए ये अमानने हो जाएगा जो अमानने हो गया उसे छोड़ो जिसकी जरूरत है उसे लेके चलते हैं तो देखिए cos square X minus 2 sin square X is equal to 0 तो ये आ जाएगा tan square X is equal to 1 by 2 और यानि कि यहां से आने वाला है tan X is equal to 1 by root 2 tan X is equal to कितना आ गया 1 by root 2 अच्छा 1 by root 2 आ गया लेकिन अब इस 1 by root 2 के लिए हमें चेक करना है कि Y' उच्छिस्ट है कि नहीं तो इसके लिए Y' निकालने के लिए में दो चीजों की जरूरत पड़ेगी किसकी sin X की और cos X की तो ये tan X दिया गया है लंब बटे आधार होता है लंब ये हो जाएगा आधार under root 2 हो जाएगा और ये under root 3 आ जाएगी यानि कि यहां से sin X की जो value आ जाएगी sin X की जो value आ जाएगी वो क्या होता है लंब बटे आधार तो एक बटे लंब बटे करण एक बटे under root 3 और क्यों cos X की value आ जाएगी आधार बटे करण यानि कि under root 2 बटे under root 3 या आप य डबल डैस की value निकाल ली जाए पहले है ना चिक के लिया जाए को चिस्ट है की नहीं य डबल डैस इसकोल टू हो जाएगा 2 इंटू साइन क्यूब कह रहा है तो 1 अपान 3 root 3 होंगे साइन एक की value 1 अपान root 3 रखना है माइनस साथ गुडे ये साइन एक की value एक बटे under root 3 दिया है cos square X हो जाएगा कितना ये आ जाएगा 2 बटे 3 ठीक है साथ गुडे चौदा 2 बटे 3 अंडर root 3 माइनस 14 बटे 3 अंडर root 3 घटा देंगे तो ये आ जाएगा माइनस का 12 बटे 3 अंडर root 3 value negative है इसका मतलब क्या है की 10 X यानि जो X की value आई है इसके लिए क्या है उच्चिस्ट है ये है ना मतलब की ये ही सही है क्या है उच्चिस्ट है और उच्चिस्ट मान के लिए ही उनसे बात कर रहा है यानि की 10 X is equal to 1 बटे अंडर root 2 पर क्या है उच्चिस्ट है तो 10 X is equal to कितना अगर हम इसको ये लिख दें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए 1 by root 2 इसी पर उच्चिस्ट है वो 1 हमने किसको माना था P को तो ये आ गया P और 2 किसे माना था 2 को 2 किसे माना था Q को यानि की यहाँ पर होने वाला 10 X is equal to root P by Q X is equal to आ जाएगा कितना 10 inverse root P by Q कौन सा option सही हो रहा है 46 का A option जोगा यानि कि यहाँ पर A option जोगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ें सर्फ सिंपली ही हो जाता differentiation करके जल्दी हो जाता हो तो जाता लेकिन wide ass चेक करने के लिए कई बार question अगर पलड़ दिया wide ass हो सकता है ना हो है ना none सही हो जाए तो यह करना जरूरी है है ना लेकिन अगर हमारे पास time नहीं है तो हम इसको bycott भी कर सकते हैं कि चलो ठीक हम मान लेंगे understood है कि वो होगा है ना फिर chances होते हैं कि गलत भी हो सकता है प्रशन आपका ठीक है very good evening प्रदीप सर आगे बढ़ते हैं सब 47 क्या रिंको को स्वाँ सर आप मेरी बात से संतुष्ठ है चलिएगा 47 में integration करना है integration की limit दी गई है हमको कहां से कहां तक minus का 1 से लेके 2 तक है ना चलिएगा minus 1 से लेके 2 तक model x divided by x dx चलिए अब देखिएगा यहां पे mod x को तोड़ने का तरीका क्या है जब हमारा x क्या हो greater than 0 हो 0 से बढ़ा हो तो plus का x होगा और अगर x less than 0 है तो यह minus का x होगा ठीक है चलिए तोड़ते हैं इसको minus 1 से ले जाओ 0 तक 0 तक minus 1 से 0 तक के बीच में क्या होगा यह हमारे पास negative होने वाला है है ना क्या होगा भाई यह negative होगा x क्या होगा mod x की value क्या होगी minus 1 से 0 के बीच में negative रहेगा तो यह minus का x बटे x dx प्लस अब 0 से 2 तक ले लिजिए धनात्मक value है धनात्मक value है है ना 0 से क्या है यह वड़ी है इसके लिए क्या करना है x लेना है root mod x की value mod x की value क्या होगी plus का x लेना है और यह हो जाएगा सहब dx अब को काट दीजे जीरो से 2 हो जाएगा यह minus को रहने दीजिएगा और यह कितने होने वाला है 0 plus 1 plus और यह कितना हो जाएगा 2 minus 0 कितना जाएगा minus का 1 plus का 2 यानि कि कितना आने वाला है यह plus का 1 तो 47 में जो value आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी A वाला option जो होगा correct हो जाएगा है ना चलिएगा बिल्कुल sir कह रहे हैं रिंको कुछ वाहसर कह रहे हैं कि B सही होगा sir 47 में B कि कैसे होगा A होना चाहिए ना minus 1 होना चाहिए 1 ही तो आएगा इसकी value minus 1 से 0 के बीच में negative रहेगा और यह positive रहेगा यहाँ पर 0 से 2 के बीच में है ना चलिएगा तो कौनसा option सही हो जाएगा यहाँ पर A option सही हो जाएगा और लोग response कीजिए थोगा जल्दी जल्दी है ना चलिएगा तो मेरे इस आफसे तो 47 में A सही होना चाहिए यह वाला option क्योंकि यह minus x से भी तो रहेगा minus भी तो रहेगा यह चलिएगा साब आगे बड़े question 48 48 48 में दिया गया है integration dx divided by root 1 plus cos x अब देखिए यहाँ पर 1 plus cos x है है ना integration निकालना है इसका integration यह हो जाएगा हमारा dx divided by देखिए 1 को अगर हम लिख दें cos square x by 2 plus sin square x by 2 और sin x को लिख दें 2 sin x by 2 cos x by 2 यानि कि यह बनने वाला है हमारे पास sin x by 2 plus cos x by 2 का whole square root से बाहर निकल जाएगा यह आ जाएगा integration dx divided by sin x by 2 sin x by 2 बीच में plus है plus मारो root निकल गया यह वर्ग और वर्ग मुल्क हतम और यह हो जाएगा सहाब cos x by 2 एक काम हम यह करना चाहते हैं कि यहाँ पे root 2 से multiply किया जाए तो जो root 2 से multiply करोगा उसे हम बाहर ले रहे हैं और root 2 से divide किया जाए तो root 2 से जो divide है वो चुपचाप यहाँ पे divide है ठीक है चलिए यह अपना divide में है कोई दिक्केत नहीं sin a cos b तो यह आजाएगा one upon root 2 को रहने दिजिएगा integration यह dx देखें यहाँ पे यह sin x है sin x cos 45 sin x by 2 cos 45 यानि कि cos pi by 4 plus cos x by 2 sin pi by 4 यानि कि यह formula बन रहा है sin x sin a plus b यानि कि sin x by 2 plus x by 2 plus pi by 4 उपर ले जाएए one upon root 2 यह बन जाएगा integration में कितना cos x by 2 plus pi by 4 और यह dx और हमें पता है अगर हम x by 2 इसको t मान लें थोड़ी देर के लिए है ना इससे मानना t जरूरी है ठीक है क्योंकि थोड़ा सा देखो option में थोड़ा थोड़ा major सा अंतर है थोड़ी शी अगर हमने means क्या कहते है उसे साउधानी घटी तो दुर घटी तो दुर घटना घटी x by 2 plus pi by 4 is equal to t differentiate करिए one upon 2 dx is equal to dt it means dx is equal to कितना हो जाएगा 2 dt हाईए इधर ये कितना जाएगा 2 को हम उपर से लेंगे common 2 by ये root 2 दिया ही है integration अब ये बन गया cosec t dx की जगा पे dt ये 2 dt था 2 हमने बहार ले लिया है अच्छा अब हमें पता है कि जो cosec t का होता है वो क्या होता log tan x by 2 है ना cosec x का जो difference integration होता है वो क्या होता है log tan x by 2 तो ये तो काट दीजिए तो ये under root 2 बनेगा उपर under root 2 हो गया और ये log tan t by 2 t by 2 t का value रखो ये है तो 2 से multiply भी करते जाना नीचे तो x by 4 plus pi by 8 plus c है ना कौन सा option है ऐसा 48 में b option जो है कुछ ऐसा ही है है ना हू बहू तो 48 का कौन सा option सही हो जाएगा भी या b वाला option correct हो जाएगा बिलकुल सही जवाब 8448 का b option सही होगा रिंकू कुस्वाहा सर कमले अंदर मिस्त्रा सर 48 में b सही है बिलकुल सही ज़ा सर 46 में 47 में वो बिलकुल सही ज़ा सर चलिए का साब आगे बढ़ेंगे question number 49 बिलकुल सही ज़ा अरुन कुमार सर 49 का integration निकालना था integration x square 2x dx ये निकालना था देखिएगा अच्छा निकालिए भाई integration इसका इसको first मानिए और इसको second मान लीजिए ठीक है first second हो गए अच्छा फिर क्या करते है second का integration है न भाई integration शुरू करते है first को तो चुपचा बाहर रखते है x square into second का integration का मतलब क्या हो गया 2x e की पावर x का वही रहता है बस जो कोफिसेंट होगा x के साथ उसे डिवाइड में कर दीजिए आ गया minus integration first का ओकलन तो ये 2x हो जाएगा और second का integration e की पावर 2xy2 हो जाएगा और ये dx हो जाएगा 2 से 2 काड़ दीजिए अब ये कितना हो जाएगा equal to आएगा 1 बटे 2 x square e की पावर 2x minus integration करना है x e की पावर 2x का ठीक है तो x का तो वही रहने दीजिए first को बाहर रखिए second का कर दीजिए integration divided by 2 हो जाएगा minus integration first यानि x का differentiation 1 और इसका कितना हो जाएगा ये 2xy2 हो जाएगा और ये dx हो जाएगा ठीक है ये हमारा वही रहेगा 1 बटे 2 x square e की पावर 2x minus multiply करो minus का अंदर ये आ जाएगा x into e की पावर 2x बटे में 2 और minus minus हुआ plus देखिए अब 1 बटे 2 बाहर आएगा e की पावर 2x का फिर से integration होगा तो 1 बटे 2 और वो निकाल देगा ठीक है अब हम चाह रहें कि इनमें 1 बटे 4 जो common है वो common ले लिया जाए हम common लेंगे पहले तो 1 बटे 4 ले लिजिए common और क्या लिजिए भिया e की पावर 2x ले लिजिए अब देखिए हाँ एक बटे 2 थाथ 2 का उपर multiply हो जाएगा 2x square minus एक बटे तो यहां भी दो को उपर multiply 2x और यह प्लस 1 यहां तो यह तो पुरा बाहर निकल गया प्लस 1 प्लस C ऐसा कोई option 2x होना चाहिए यानि कि यहां पर कोई भी option सही नहीं है तो डी वाला option कोईडिनेट दिए गए है यह थाना प्राचलिक्स कोईडिनेट दिए गए है कि यह दो पॉइंट है कहां पर हाइपर बोला पर हाइपर बोला की question दी गई है x square upon a square minus y square upon b square is equal to one और कहां जो एच कॉमा की है है is the point of intersection इन दोनों normal का point of intersection account h, q और यह कहां पर खीचे गए normal p और q points पर क्राइब then k is equal to k equal क्या होगा तो हमें देखना है कि हम क्या करेंगे पहले normal p वाले p पर निकाल लेते हैं भाई यह प्राचलिक्स प्राचलिक्स हमें point दिया गया है a sec theta b tan theta तो इसका जो normal का equation हो जाएगा आपको पता है इसका normal का equation क्या हो जाएगा a x cos theta plus by cot theta equal to a square plus b square किस point पर p point पर हो गया अच्छा और इससी q point पर x square upon a square minus y square upon b square is equal to one का one के q point पर q point के जिसके coordinate दिये गये हैं इसका जो normal का equation होता है वो क्या हो जाएगा a भाई वहाँ पर क्या था theta था यहाँ 5 हो जाएगा a x cos phi plus by cot phi equal to a square plus b square यह हमारी question है अब हमें क्या करना इसी में देखिए यहाँ पर दिया गया है रिष्टा हम को दिया गया यह दूसरी वाली जो एक question हमको दी गई है तो हम 5 की जगह पर रख सकते हैं क्या 5 by 2 minus theta तो हम उठा के रख देंगे तो यहाँ पर cos phi यानि कि यह हमारा बन जाएगा यह हमारी question 1 है और यह question 2 है इन दोनों को हम पॉइंट आफ इंटरसेक्शन निकालेंगे और पॉइंट आफ इंटरसेक्शन हमको पता है कि ह,क है यह हम यह कह सकते हैं कि भाई normal n1,normal n2 दोनों जो है कहां से पास हो रहे हैं भाई दोनों नॉर्मल जहां पर भी n1 और n2 एक दूसरे को इंटरसेक्शन करेंगे उस point के coordinate हो जाएंगे क्या,h,k कहने के मतलब यह है कि यहां से n1 भी पास हो रहा है यहां से n2 भी पास हो रहा है पहला नॉर्मल और दूसरा नॉर्मल दोनों नॉर्मल इस point से pass हो रहे हैं तो इसे satisfied करेंगे तो h,k को sah mega करेंगे जहां पर x है वहाँ,h हो जाएगा और जहां पर के है जहां जोहां पर y है वहां पर k हो जाएगा तो पहली question देखिए कि question 1 क्या हो जाएगी a h cos theta plus b k cot theta equal to a square plus b square अच्छा दूसरी वाली question क्या हो जाएगी यह वाली question 2 को pass करवाईए h, k से तो हो जाएगा a h sin theta plus b k tan theta is equal to a square plus b square अब देखिए मैं क्या करना है, हल करना है, मैं k की value निकाल नहीं तो हम क्या करेंगे, h को eliminate करेंगे h वाले term को eliminate करने के लिए देखेगा a h यहां भी है, a h यहां भी है, उपर cos theta है, नीचे sin theta है cos के साथ हमको sin theta का multiply करना होगा, और sin theta के साथ हमको cos theta का multiply करना होगा यानि कि उपर वाली question में हमको sin theta से multiply कर देना जिससे h eliminate हो जाएगा अब आपको पता है जिससे eliminate करना होता उसके sign देखने होते हैं method में will open bd में दोनों plus के हैं और आपको पता है कि जब equal sign होते हैं तो क्या होता सब्ट्रेक्ट करने पर होता है घटाने पर होता है घटा दिया हमने घटाने पर चिन्न बदल जाएंगे यह minus हो जाएगा प्लस यह plus है तो माइनस हो जाएगा और यह भी माइनस हो जाएगा ठीक है अच्छा आप देखेंगा यह तो cancel out हो गया इसके बाद देखो यह bk सब्सधिता है ना कौट थीटा कोम लिखेंगे साइन थीटा से गुड़ा होगा तो बट्टे वाला कट जाएगा मतलब उपर सिर्फ ऊस थीटा बचा बीके हम कामन लेंगे कऱेंगे और अब इधर आ जाएंगे a square plus b square यहां भी है, a square plus b square यहां भी आगा, हम दोनों से common ले लेंगे, ऊपर sin theta रहेगा, नीचे क्या रहेगा, cos theta रहेगा, है न, minus का cos theta हो जायेगा, subtract करके, a square b square हमने common ले लिया, अच्छा, अब क्या करेंगे, यहां minus हमने common लिया, तो minus का b k, ढूल अपले मैंने कोश्टीटा है इधर मैंने मैंने सब्सक्राइब की थीडा माहिनिस थे घ्र जाएगा क्वेस्टन नमर 51 कह रहा है कि आपके सामने क्वेस्टन है समझे और शुरुवात करते हैं इसकी देखेगा कि कह रहा है कि दा एरिया आफ ट्रेंगल ठ्रेंगल बना लेना है जो भी पूछा जा रहा है एक ट्रेंगल बना लेते हैं देखें यह ट्रेंगल अबी सी जिसमें हमें कोडिनेट दिए गया है एक ट्रेंडू सी दिया गया है अच्छा C के बारे में सिर्फ छोटी सी जानकारी हमको ये दी गई है कि जो C है उसका coordinate तो नहीं पता है लेकिन ये lie कर रहा है point C जो x minus y equal to 2 पे lie कर रहा है यानि कि point C यहाँ पे इस्थित है point C कहाँ पे है इस line पे इस्थित है अच्छा point A का जो coordinate दिया गया वो हमें दिया गया minus का 5,0 और point C बी का point coordinate जो दिया गया है वो 3,0 दिया गया है अच्छा ये lie कर रहा है और हम अगर point C के coordinate x,y माल लें है ना तो ये बताइए जो x होगा वो तो x ही रहेगा भुजतो वही रहेगा और ये x,y इस पे lie करेंगे तो x,y, smart,to 2 होगा यानि से अगर हम यहां से quote यानि की y निकालना चाहें तो यहां से y की value निकल के आएगी x,mाइनश,2 ठीक है और इस triangle का हमको area दिया गया है इस triangle का हमें area दिया गया है ठीक है, कितना दिया गया है भी यहा, इस triangle का area दिया ही उन्हार रहे हैं को 10 तो लगा देते हैं ए एरिया का अगा लगाए को पॉइंट्स रखना शुरू करिए, यहां से रखना शुरू करिए, 3,0, कोशिस करते हैं, कि जो पहला पॉइंट ले, अगर उसमें 0 दिया गया हो, तो 0 वाले खुले, कैलकुलेशन थोड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि यही पॉइंट लाश्ट में फिर से रिपीट करते हैं पहला पॉइंट हम रिपीट कर देते हैं, पहला पॉइंट 3,0 हो गया, इक कोल टू कितना हो जाएगा भई है, इसका एरिया कितना दिया गया है, 20, इस दो का इधर गुड़ा होगा, 40 हो जाएगा, इसका गुड़ा करिए, 0, इसका गुड़ा करेंगे, तो कितना जाएगा यह आ जाएगा minus का 5 into x minus 2 अब देखो x का 0 से जोड़ा करेंगे हमें क्या करना है इनका multiply करके जोड लेना है तो इनका 0 ही हो जाएंगे सिर्फ इतना बचेगा तो minus 5 और x into x minus 2 हो गया फिर minus करना है इनका multiply इसका multiply करेंगे 0 आएगा इसका multiply करेंगे 0 आएगा इसका multiply करेंगे तो कितना आजाएगा 3 multiply करेंगे minus भी लगाएंगे तो यह हो जाएगा plus यह कितना हो जाएगा multiply करेंगे 3 का multiply करिए गटाना है 3 का multiply हो जाएगा 3 x और minus का 6 equal to कितना हो जाएगा 20 दूनी 40 हो जाएगा ठीक है भाई कोई बात नहीं multiply करिए माइनस का 5x हो जाएगा plus का 10 माइनस 3x plus का 6 equal to कितना हो जाएगा 40 कितना बचेगा ये माइनस का 8x is equal to 16 उधर जाके घड़ जाएगे कितना बचेगा 24 हो जाएगा और x is equal to कितना जाएगा minus 3 x minus 3 आ जाएगा तो y बराबर कितना दिया गया है हमें y बराबर दिया गया है x minus 2 पहला coordinate कितना minus 3 है दूसरा minus का 5 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा minus 3 minus 2 यानि कि minus का 5 हमने c के coordinate माने क्या x, y और x, y माने है तो कितना हो जाएगा माइनस का 3 और माइनस का 5 कौन सा पॉइंट सही हो जाएगा बी वाला अप्सन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सबीको सुभशंद्या थोड़ी सी टेक्निकल एगर थी स्टार्टिंग में है न चलेगा पॉइंट नंबर लाइन से चेक पर्दी तो ठीक रहेगा अच्छा अच्छा पॉइंट को हाँ हाँ बिल्कुल बहुत ही सांदार है न सर बहुत सांदार अगर ये इसको लाइग कर वा रहात तो बिल्कुल बहुत सही था एक्टम सटीक है na हम क्या करेंगे पास करवादेंगे यहां पे तो देखें यहां पे अगर हम इस वाले को चुकि ननाब दिए बब दिया है इनमें से कोई नहीं दिया है तो कोई जरूरी नहीं है कि यह B point ही सही हो कोई ऐसा point भी इस option में दिया जा सकता था जो इस line को तो satisfied कर जाता चुकि none अब दिया अब नहीं दिया होता तो हमें method की कोई जुरूत नहीं थी method बिल्कुल नहीं करते हैं point को lie करवा देते हैं लेकिन फिर भी अगर आप risk लेना चाहते हैं last time तो b option को इस line से pass करवा दीजिए तो कितना हो जाएगा minus के 3 plus का 5 equal to 2 बिल्कुल 2 is equal to 2 b option correct है लेकिन अगर none आप दिये अब आब है तो करके देख लेना थोड़ा सा ज्यादा बहतर होगा है न चलेगा 51 में b option सही है बिल्कुल सही जवाब आया यहाँ पर प्रमोट सर का कमलेंद मिस्त्रा सर बहुत सही सर अधेश सर बिल्कुल सही है सर अरुन सर इक्यान भी सही सर जीवन सर बिल्कुल सही सर लाजवाब सर चलेएंगे question number 52 52 52 question करा कि if fx is equal to हमको दिया गया cos log x ठीक है अच्छा ये दे दिया गया हमें value निकाल ली है किसकी f of x into f of y ठीक है minus 1 बटे 2 f of x by y minus उस और भी प्लस है f of x y इसकी value चाहिए हमको तो ये तो simple सी पता है कि या fx दिया गया है तो दिये गया हमको cos log x ठीक है और ये कितना हो जाएगा cos log y minus 1 बटे 2 अब देखिए यही समझने की कहानी है अगर हम x y y रखेंगे x की जगब ये रखेंगे तो ये बन जाएगा कितना log x minus का log y और आगे इसी के साथ प्लस में दिया गया है cos x y x y रखेंगे तो आपको पता है cos के एंगल के अंदर बन जाएगा log x plus log y कहने के मतलब ये है cos a minus b plus cos a plus b अंदर बन रहा है और cos a minus b plus cos a plus b 2 cos a cos b के बराबर होता है है ना 2 cos a cos b और cos a की जग़ा पर कितना है x और cos b की जग़ा पर कितना है y है ना यानि इसी साथ log भी तो रहेगा तो ये 2 log x हो 2 cos log x हो जाएगा और एंगल में log x है हमारे पास और log y है b की जग़ा पर तो ये इतना बचेगा चुकि देखें हम यहाँ पर देख रहे हैं कि cos a minus b plus cos a plus b बन रहा है तो ये तो कट जाएगा बतलब कि सिर्फ हमारे पास क्या बचेएगा 2 cos a cos b 2 से 2 काट दीजिए अब हम देख रहे हमारे पास वही सेम बचा हुआ है एक बच गया cos log x और यहाँ पर है cos log y minus cos log x into cos log y plus और minus दोनों cancel हो जाएगे answer हमारा 0 मिल जाएगा 52 में b all option जो होगा correct हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया है यहाँ पर और धेश कुमार सर ने ना जवाब सर कमलेंद मिस्तरा सर बिल्कुल सही है अरून कुमार सर बिल्कुल सही है सत्यवीर सर बिल्कुल सही है 52 में d option जो होगा वो correct हो जाएगा चलिएगा साथ आगे बढ़ेंगे question number 3 की तरफ लाजवाब सर जीवन सर question number 53 question number 53 मंगलम सर लाजवाब 0 53 में हमको domain निकालना है हैना इसका प्रांत ग्याद करना है और आपको पता है कि ये हमको दिया गया है function दिया गया है fx is equal to root के अंदर दिया गया है 2 minus 2x minus का x square अब देखिए root के अंदर हमें एक बात पता है जो भी function दिया गया अगर उसका में वर्गमूल निकालना है minus का 2x minus का 2 minus 2x minus x square ये क्या होगा हमेशा क्या होगा greater than 0 होगा ये equal to 0 भी हो सकता है 0 कभी वर्गमूल निकाला जा सकता है लेकिन कभी भी less than नहीं होगा तो क्या हो जाएगा यानि कि fx के अंदर जो हमारे पास ये लिखा होगा 2 minus 2x minus x square हो क्या होगा मेशा greater than equal to 0 होगा minus common दोनों तरफ minus से multiply कर दीजे x square plus 2x minus 2 less than equal to 0 हो जाएगा इन equality change हो जाएगी है ना फिर क्या करेंगे सिरी धराचार सूत्त के मदद से हम इसके factor कर लेंगे है ना इसके factor करेंगे तो इसके 2 factor हो जाएगे एक factor इसका हो जाएगा सिरी धराचार के मदद से करना है एक हो जाएगा x plus 1 plus root 3 और दूसरा हो जाएगा x plus 1 minus का root 3 है ना ये हो जाएगा less than equal to 0 ठीक है यानि कि ये हमें यहाँ पे close interval मिल जाएगा कितना minus 1 ये बन जाएगा minus 1 और minus root 3 से greater than होगा equal to होगा हमारा x और less than equal to हो जाएगा minus 1 plus root 3 है ना यानि कि कौन सा option सही हो जाएगा तरपन में b option सही हो जाएगा बिल्कुल सांदर जाएगा यहाँ पे अओदेश कुमार सर बिल्कुल सही सर प्रमोप सर्मा सर तरपन में b लाजवाब सर कबलेंद सर बिल्कुल सही सरजीवन सर बिल्कुल सही है है ना यहाँ पे सिरी-धरा-4 सूत लगाएगे यह clear होके हमारे पास जो option आएगा वो कौन सा आजाएगा B ठीक है सर आगे बढ़ेंगे Question number B करना दा domain of the function इस function का हमें domain निकालना है अब देखे function हमें क्या दिया गया y is equal to 1 by root mod x minus x mod x minus x अब समझे हमें एक simple सी बात पता है कि अगर नीचे है तो 0 तो नीचे बरदास्त किया नहीं जाएगा मतलब कि root के अंदर अगर नीचे कोई संख्या आई है उपर तो बरदास्त कर लेंगे नीचे undefined हो जाएगा इसलिए 0 बरदास्त नहीं करेंगे यानि root के अंदर जो कुछ भी लिखा गया है root के अंदर जो कुछ भी लिखा गया वो क्या होना चाहिए हमेशा greater than 0 होना चाहिए है ना क्या होना चाहिए हमेशा greater than 0 होना चाहिए अच्छा अगर हम इसमें minus से multiply कर दें तो x minus mod x less than equal to 0 less than 0 हो जाएगा ठीक है यानि कि हम कह सकते हैं अब क्या करें x less than mod x हो जाएगा अच्छा फिर x divided by इसको इधर लेओ mod x को यह less than 1 हो जाएगा अब हमें क्या करना है वो value रखना है जिसके लिए x बड़े mod x क्या हो 0 से छोटा हो एक से छोटा हो एक से छोटा हो तो देखिए हम यहाँ पे कोई भी negative value रख लें कोई भी negative value रख लें वो acceptable होगी देखिए यहाँ पे अगर हम माले यह थोड़ी तरह के लिए minus 1 रख के देख लें तो minus 1 बटे नीचे से modulus निकल के आएगा plus का 1 हो जाएगा less than 0 less than 1 होगा minus 1 छोटा ही है तो minus कोई भी negative value के लिए सक्त है यह किसी भी negative मान के लिए 0 बटा 0 हो जाएगा तो क्या हो जाएगा भाई यह less than 0 हो जाएगा यहाँ पे हम minus infinite से 0 तक minus infinite से 0 के बीच में कोई भी negative रखेंगे जिसके लिए यह क्या होगा true हो जाएगा उसके लिए वो शत्त हो जाएगा हमेशा क्या होगा less than equal to 0 होगा ठीक है आगे बढ़ा जाएगा 54 में कौन सा option सही हो जाएगा a वाला option सही हो जाएगा 54 का a option correct हो जाएगा चलेंगे साब आगे 55 55 55 55 में कहरा है कि the set of all points where the function fx is equal to x xy a minus smaller 6 अब देखेंगा यहां पे mod x दिया गया यहां पे ax by a minus mod x जो fx दिया गया है fx यह प्रतेक point के लिए क्या होगा differentiable होगा x बटे a minus mod x हैना यह क्या होगा x के प्रतेक मान के लिए differentiable होगा हैना अगर यह यह यहां पर x is equal to 0 पर भी अगर ये X पिर डिफ्रेंसियबल हो जाए तो हम कह सकते हैं कि minus infinite से plus infinite तक किसी भी number के लिए डिफ्रेंसियबल होगा और x is equal to 0 के लिए अगर डिफ्रेंसियबल नहीं होगा तो हम फिर C value option की तरफ जाएंगे और अगर डिफ्रेंसियबल लाएगा X is equal to 0 पे तो A पर जाएगे तो चलिए X is equal to 0 पे हमें पहले निकालना LHD है ना तो उसके लिए function हमारा क्या हो जाएगा भीया function हो जाएगा जब हम क्या करेंगे X हमारा less than 0 है तो यह बन जाएगा X divided by A plus X और अगर X greater than 0 हो जाएगा तो अगर greater than 0 हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा X बटे A minus X है ना यह बन जाएगा चलिएगा करते हैं यहाँ पे हम पहले LHD निकालेंगे X is equal to 0 पे हम लिकाल दें पहले LHD left hand derivative limit हो जाएगी X tends to 0 हो जाएगा और F कितना 0 minus H और F 0 divided by कितना हो जाएगा minus का H function कौन सा इस्तेमाल करना पहला वाला तो रख दीजिए कितना आ जाएगा यह आ जाएगा limit H tends to 0 0 minus H यानि कि minus का H बटे A minus H और यह तो 0 ही हो जाएगा minus का 0 divided by minus का H यह दोनों cancel हो जाएगे हम limit apply करेंगे तो यह 1 by A आ जाएगी है ना RHD निकाला जाए right hand derivative निकाला जाए right hand derivative अगर निकालेंगे तो H tends to 0 और कितना 0 plus H रखो इस वाले में नीचे वाले में रखना है है ना तो कितना आ जाएगा यह जाएगा 0 plus H का मतलब क्या हुआ H बटे है ना H बटे हो जाएगा हमारे पास 0 minus का कितना हो जाएगा A plus H तो यह हो जाएगा A 0 plus H यानिक हो जाएगा minus का H यहाँ पर हमने क्या रखा था उपर वाला function इस्तेमाल किया था ठीक है अब हमें रखना 0 plus H यह भी minus का H हो जाएगा और यह minus का 0 ही हो जाएगा यह H हो जाएगा यह H दोनों कैंसिल हो जाएगे यह भी 1 by A आ जाएगा है ना आप देखें यहां पर LHD और RHD है ना LHD और RHD दोनों क्या आ गए इक्वल आ गए अब LHD और RHD अगर दोनों इक्वल आ गए इसका मतलब क्या हुआ LHD कोल टू कितना आ गया इसका मतलब क्या हुआ कि X is equal to 0 पे जो function है इमारा वो क्या है डिफरेंसियेबल है अब X is equal to 0 पे डिफरेंसियेबल है इसका मतलब क्या हुआ कि minus infinite see plus infinite marca कि किसी भी poin के लिए माइनस in infinite see plus infinite के विश क्या होगा डिफरेंसियेबल होगा यानी पजबन में कौन से ओप्षन सही हो जाएगा ए ओप्षन सही होगा बिलकुल सही जवाब दिया है यहां पर मुझे सब जगए क्या होगा डिफरेंस सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे पासिन नुबर छब्र पान इसका बड़ा लेंदी सोलूसन मिला था हमसे कहाँए कि देन एक बटे दो यानि कि 0 समलो 5 पे एक पे और पाई बाई टू पे इन तीन पॉइंट्स पे डिफरेंस येट नहीं होगा इन पॉइंट्स पे डिफरेंस येट नहीं होगा तो इसका सुलूशन के लिए फिल हाल हम C के साथ जाएंगे तीन उप्संस बाकि इसका लेंदी सोलूशन है सोलूशन मिलता तो कल वाली क्लास में हम करवा थे इसे ठीक है तो 56 में C वाला उप्सं करेक्ट है अभी यहाँ पे सिर्फ मैं उप्सं बता रहा हूँ और इन तीनों पॉइंट्स के लिए भाई पाई बाई टू के लिए तो अंडिफाइन हो जाएगा फंसन तो उसके लिए तो होगा ही नहीं और एक यह एक बटे दो और एक के लिए भी नहीं होगा डिफ्रेंसियेटिव है ना इस इंटर्वल में चलेगा बगी अगर प्लियर होता तो फिर कलोर देखते हैं आगे बढ़ेंगे साब कोई सॉलूसन हो तो आप मुझे मैसेज करिएगा है ना वाटसप करिएगा 57 देखेंगे 57 में कह रहा है कि वाई इसकोल टू टैन इन्वर्स एक बहुत छोटा क्वेश्चन है यह है ना टॉल्स लेबल का क्वेश्चन है और हम में से सभी को आथा भी है है ना चलेगा wise equal to दिया गया है tan inverse रूट के अंदर दिया गया है 1-cos xy2 तो यह हो जायाए 1-1 1-1 पलस हाफ़ एंगल में तोड़ दिया जाए 2 5 square x y 2 divided by divided by यह 1 plus हो जाएगा 2 cos square x y 2 minus 1 यह से यह कर दीजिए 1 से 1 कर जे 2 से 2 कर जाएगा 10 square x y 2 root के बाहर 10 x y 2 निकलेगा और यह मतलब कहने का यह है कि 10 inverse 10 x y 2 निकल के आ जाएगा inverse और 10 दोनों हट जाएगे y is equal to कितना आ जाएगा x y 2 differentiate कर दीजिए x के respect में y dash is equal to कितना हो जाएगा 1 बटे 2 बाहर हो जाएगा और x का differentiation 1 हो जाएगा तो divide x कितना आ गया भीया 1 बटा 2 57 में कौन सा option सही हो जाएगा b option 57 का जो b option होगा correct हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब दिया है आप प्रबोट सर ने औधेश कुमार यादो सर ने 77 उन फी सर जीवन गुमार सर बिल्कुल सही है सर सत्तवीर सर बिल्कुल सही है कमलेंद सर बिल्कुल सही है सर जीवन सर ला जवाब है ना चलेगा आगे बड़ेंगे question number 58 की तरफ 58 में भी हमें divide x ही निकालना है आसान question भी पूछे गए थे हर एकजाम में आसान question भी पूछे जाते हैं no doubt देखेगा दिया गया है sin x plus y चलिए आप निकालिए इसको जल्दी sin x plus y equal to दिया गया है log में कितना x plus y और हम से पूछा है कि divided x की value क्या होगी है ना did x of y क्या होगा चलिएगा लगाईए question number 58 differentiate करेंगे x के respect में sin x plus y का differentiation हो जाएगा x cos x plus y x plus y का फिर से होगा function आप function है तो कितना हो जाएगा इसका तो 1 हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा y dash है ना y dash मतलब divided x equal to same इसका भी हो जाएगा यह हो जाएगा 1 by x plus y और इसका फिर से होगा तो 1 plus y dash हम चाह रहें कि सब को उठा के एक साथ रख लिया जाएगा गलती मत करें कि काट दें क्योंकि हमें y dash ही निकालना है है ना तो हम यहाँ पे अगर एक तरफ लेंगे एक ही पक्ष में लेके आएं तो हमको 1 plus y dash common मिल जाएगा और bracket के अंदर जो हमारे पास बचने वाला है वो बचने वाला है cos x plus y minus 1 by x plus y equal to 0 पहले factor को अगर हम 0 के equal करते हैं यानि कि 1 plus y dash equal to 0 तो यहाँ पे y dash is equal to कितना आ जाएगा डीवाल आप्षन सही हो रहा है 58 का D option सही हो रहा है अमन very good dealing बिटा चलेगा बिल्कुल सही जवाब है प्रमोच सर्मा सर का बिल्कुल सही है अउधेश कुमार सर का बिल्कुल सही है निर्देश कुमार सर 58 में D लाजवाब सर सर्जीवन सर 58 में D सत्वीर से 58 मेडी बिल्कुल सही तासर चलेगा साब आगे बढ़ेंगे एक बार सभी लोग अपने अपने सोसल मेडिया प्लेटफॉर्म पे लिंकों को सेयर कर दीजिए इतना कर लिया करिए इतना कर लिया कर लिंकों को शेयर कर लिया करिए अच्छा करादव एक उक्वेशन दी गई है हमको इस उक्वेशन को करा है कि रेप्रेजेंट करा कि वन डेल्टा इस अ रियल लंबर डेल्टा एक रियल लंबर है और करा है रेप्रेजेंट यह पे içटेटلाइन अन्नि Seoul अच्छा यह जो इक्वेशन हा देखवोमोजीन इसे प्रेजेंट करेगी तो हमें पता है कि डेल्टा क्या होना चाहिए या जीरो होना चाहिए यहाँ पे डेल्टा क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए अच्छा डेल्टा निकालने के अपने अपने तरीकें हैं मैं अपने तरीकें से निकालता हूँ है ना यह A है यहाँ पे ब है और ये c है और ये f है ये g है और ये h है यहाँ पे भी f और ये g और ये h equal to 0 होना चाहिए ठीक है ये determinant नहीं है मेरा रखने का तरीका है सीधा रखना value सीधा सीधा करके add कर लेना सबको और इधर वाली यानि कि row eyes भी multiply करो सबको add कर लो तो हम पहले a का value रखेंगे तो देखेंगे a का value यहाँ पर 1 है compare करेंगे ax square 1 है b का value लेमडा है और c का value जो है वो 2 है अच्छा f का जो value है एक मिनट थोड़ा सा आपे अब मैंड़ का पांच बटा 2 है आइफ का value कितना हो जगएगा यह वाला y वाल — मैंड़ का 5 बटा 2 जी एक्स तो यह कितना हो जना जाएगा मैंड़ का 3 बटा 2айте कितना हो जाएगा यह 3 बटा 2 हो जाएगाrict K 5 बटा 2 तीन बटा 2 होजाएगा और यह minus का तीन बटा दो equal to कितना लाना भी है? 0, मैंने क्या बताया? इनका सबका multiply करो, इनका सबका multiply करो, जोड़ते जाना है, इनका सबका multiply करेंगे, तो 2 lambda, इनका multiply करेंगे, देखो, 5 ती है 15, औप 25, 45 बटे कितना हो जाएगा? 2 गुड़े 2 गुड़े 2 सब के साथ 2 2 2 2 है 45 गुड़े कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा 3 बटे 2 3 बटे 2 3 बटे 2 ठीक है चलिए भाई multiply करेंगे तो 45 बटे 8 हो जाएगा यानि कि अब plus में आ जाएगा 45 बटा 8 ठीक है plus यह भी plus हो जाएगा 45 बटा 8 45 बटा 8 ठीक है और क्या करना हमको minus कर देना है अब इनको जोड़ दीजिए इनका multiply करिए जोड़ दीजिए multiply करेंगे कितना जाएगा या जाएगा 25 बटा 4 इनका multiply करेंगे तो कितना जाएगा plus में 9 बटा 4 9 बटा 4 लेमडा इनका multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा 2 का multiply करेंगे यह आ जाएगा तिंतरिक 9 दुनी 18 बटे 4 प्लस में रहेगा 18 बटे 4 18 बटे 4 equal to हो जाएगा 0 अच्छा इसके बाद हमें क्या करना है calculate करना इसको यह आ जाएगा 45 बटे 8 45 बटे 8 यह हो जाएगा 18 और यह 33 यह नहीं कि 43 हो जाएगा 43 बटे 4 माइनस का हो जाएगा 9 लेमडा बटा 4 equal to अरे सब कहां ले आएगा इधर ले आएगा ठीक है माइनस कर दिया equal to हमारे पास 0 है कोई बात नहीं 43 में 42 बटे 4 1 बटे 2 हो जाएगा 4 दुनी 8 यानि कि यह आजाएगा हमारे पास माइनस का लेमडा बाई 4 और प्लस का 2 बटा 4 equal to 0 यानि कि लेमडा बराबर कितना आ गया 2 अच्छा अब 10 थीटा बराबर क्या होता है लेमडा अपने निकालने का तरीका हो जो भी आप उससे भी निकाल सकते हैं ABC ABC प्लस 2FGH माइनस AF स्क्वार माइनस BG स्क्वार माइनस CH स्क्वार से भी निकाल सकते हैं 10 थीटा इस गोलतों कितना हो जाएगा 2 अंडर रूट H स्क्वार माइनस का AB divided by कितना होता A प्लस B ठीक है 2 इंटू अंडर रूट H स्क्वार H का वैलू कितना है माइनस का 3 बटे 2 यानि कि कितना आ जाएगा 9 बटा 4 9 बटा 4 माइनस A इंटू B A और B का मल्टिपलाई का मतलब क्या हुआ Lambda Lambda कितना दिया गया 2 तो 2 दिया गया ठीक है divided by A प्लस B A प्लस B का मतलब कितना हो गया अब यह हो गया Lambda प्लस 1 यानि कि Lambda प्लस 1 यानि कि कितना हो गया यह 3 हो गया है ना यह कितना हो गया भी यह 3 हो गया अच्छा कितना हो जाएगा 8 1 बटे 4 1 बटे 2 आ गया गुड़े 1 बटे 2 बटे में कौन है 3 3 सबसे बटे में है, नीचे बटे में है, है रहा, तो ये कितना आ जाएगा, कट जाएगा, एक बटे 3 आ गया, 10 थीटा का वेलू कितना आ गया, 10 थीटा, एक बटे 3 और आपको पता है, कौट थीटा कितना हो जाएगा, वो 3 हो जाएगा, और कौसे की स्क्वेर थीटा निकाल C वाला option correct हो जाएगा है ना बिल्कुल सही जवाब है 59 का C option सही हो जाएगा ठीक है साब आगे बढ़ेंगे अब देखे question number 60 if one of the line if one of the lines of the pair AX square plus 2HXY plus BY square is equal to 0 bisect the angle between positive direction of the axis अच्छा कि इन में से यह हमारे पास जो भी है किरा है कि यह bisect कर रहा है कौन यह यहां से line जाएगी यहां से line जाएगी क्या किरा है bisect the angle between positive direction of the axis तो यह दोरान हमारे पास दो चीज़े होंगी एक क्या मिल जाएगी दो line मिल जाएगी हमको एक मिल जाएगी y बराबर x और दूसरी क्या मिल जाएगी y बराबर minus x चुकि वो कह क्या रहा है कि यह positive directions मतलब कि हमें सिर्फ यहां वाली से मतलब है हमें सिर्फ यहां वाली से मतलब है यानि कि हमारा मतलब सिर्फ किस से है y equal to x से है ना हमें कौन सी equation से मतलब है y equal to x y equal to x तो y equal to x हमें यहाँ पर put कर देना है ठीक है हमें a, b और h के बीच में संबंद बताना है relation क्या होगा put करिए put y is equal to x रख दीजिए इस equation में तो यह ax square हो जाएगा plus 2hx y की जगा पर x रखेंगे तो x square हो जाएगा plus यहाँ पर y की जगा पर x रखेंगे तो b x square हो जाएगा equal to 0 हो जाएगा सभी में x square common लेके छोड़ दीजिए a plus 2h plus b equal to हो जाएगा 0 और यहाँ से हमको निकालना क्या है अच्छा a plus b को इधर रोक लीजिए positive direction ना कहा होता है ना तो 60 में हम a वाले option को tick मार देते है ना अगर उसने ये ना कहा होता तो हम a वाले option को tick मार दिये होते लेकिन वो कही कि अगर आए positive direction अगर कह रहा है तो यहाँ पर हम b वाले option के साथ जाएगे ठीक है अगर उसने ये ना लगाया होता वेट बीन डारेक्शन साब दा एक्सेस कहता पॉजिटिव सब दना लिखता तो हमारे पास A वाला उप्शन करेक्ट हो जाता ठीक है अब वो चुकि पॉजिटिव कह रहा है तो हमारे पास कौन सा उप्शन सही होने वाला है बी वाला उप्शन करेक्ट हो जाएगा 60 में बी उप्शन सही होगा बिलकुल सही जवाब आया है शत्तवीर सर का है ना 60 में बी वाला उप्शन करेक्ट हो जाएगा सर ठीक है सर अगर उसने ये पॉजिटिव डिरेक्शन ना यूज किया होता है ना तब फिर हम जाते ये वाले option के साथ और थोड़ा से method change होता करने का चलिएगा 61 61 में कह रहा है कि circle are drawn through the point अच्छा 2,0 2 cut intercept of length 5 यानि कि x-axis पे जो cut हुआ एक्स अच्छ पे जो क्या कहते उसे अंताखंड है यहना intercept है वो कितना 5 unit है intercept on x-axis कितना दिया गया है intercept on x-axis वो कितना दिया गया है 61 में of intersection दिया गया है यह दिया गया हमको 5 unit ठीक है if their center lies in the first quadrant अब देख लिजिए पहला option पहले option को try करो first quadrant में होना चाहिए center तो भी या इसका तो center minus में है इसका center जब निकालेंगे तो कितना आ जाएगा 3,3,3 कितना नहीं दो बटे दो मतलब की minus का 9 बटे दो और 9 बटे दो comma minus का k आ जाएगा first quadrant में इसका तो नहीं होगा और इसका भी नहीं होगा दोनों same sign के हो वही हो सकता है दोनों negative हो जिसके है ना तो हमें पता है कि x axis पे जो कटा intercept होता वो क्या होता 2 under root g square minus c तो जो भी है ना दोनों equation में से c और d में से जो हमको intercept 5 unit का दे देगा वही option सा ही हो जाएगा है ना तो हम इसको try करते हैं देखिएगा यहापर हम try कर रहे हैं इसको तो g 9 बटे 2 तो यह 2 को तो यहीं रहन minus c c यहाँ पर कितना दिया गया है 14 to under root कितना जाएगे 81 minus 56 बटा 4 4 का 2 निकल के गया बाहर है ना तो कितना जाएगा 2 2 को का इसको काट देगा 81 minus 56 कितना बचेगा 11 11 में 6 गये 5 7 2 25 है 5 आ गया 5 intercept दे रहा है कौन सा option दे रहा भी है यह वाला option दे रहा है x success पर कटा हुआ अन्ता खंड कितना इसका तो c वाला option correct हो जाएगा इसमें है ना तो 61 का कौन सा option से ही हो जाएगा सर c वाला option correct हो जाएगा इसमें तो 61 का हम correct answer किसके साथ जाएगे c के साथ जाएगे ठीक हम सिर्फ intercept चेक कर लेंगे पहली बात उसने कहा फर्स्ट कॉड्रेंट में होना चाहिए center इसके तो हम देख रहे हैं पहले और दूसरे के तो center फर्स्ट कॉड्रेंट में है यह नहीं हमारे पास समस्य आई कि c और d में से कोई हो सकता है फिर हमने चेक किया तो पता चला कि c का भी हो सकता फर्स्ट दीजिए इसके लागा कोई option ही नहीं है कहीं कबड़ाना नहीं है तो 61 में कौन से option से हो जाएगा c वाला option करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 62 के लोकस आप दा सेंटर आफ सर्कल विच टच इट एक्स्टर्नली दा सर्कल अच्छा यहां पे यह है एक स्क्वेर प्लस में दिया गया है इक question है यहां पर 62 की x2 plus y2 minus 6x minus 6y plus 14 को बहुता हिस पर्स करता है चलिए फिगर बनाते हैं पहले थोड़ा सा अब देखिए थोड़ा सा अब देखिए हमारे पास लोका साथ दा सेंटर आफ असर्कल विच टच इस एक्स्टर्नली दा सर्कल एक सर्कल है हमारे पास यह एक सर कौमा 3 इसका सेंटर है 3,3 देखो यहां पर दो से डिवाइड करेंगे कितना आएगा मांइस 3-3 मांइस जी कॉमा माइनस अब सेंटर हो तैंसे 3,3 इसका सेंटर हो गया अच्छा इसको एक सरकल टच कर रहा है एक सरकल इसको टच कर रहा जिसकी क्वेशन निकालना है यह और आलसो टॉटेस वाई एक्सेस वाई एक्सेस को भी टेच कर रहा है कोई बात नहीं कर लो बेटा कोई दिक्कत नहीं कर लिया अच्छा इसका जो सेंटर है वह हम माल लेते हैं एच कॉमा के जिसका मेरी क्वेशन निकालना उसका सेंटर हमने माल ल जाएगी इसकी जो रेडियस हो जाएगी निकाल लेंगे इसकी रेडियस देखो लेग वित्त है हमारे पास क्या C2 कॉमा R2 केंदर C2 है और तरिज्जा क्या है R2 तो देखिए इसकी तरिज्जा कितनी होगी कितनी होगी इसकी तरिज्जा इसकी तरिज्जा यही होगी है ना और यह कौन से दूरी है X कितनी है H तो इसकी त्रिज्य कितनी हो जाएगी R2 बराबर कितनी हो जाएगी R2 बराबर हो जाएगी H, इसकी त्रिज्य हो गई H, अच्छा अब टच करने की कंडिशन क्या होती है, केंद्रों के बीच की दूरी बराबर होना चाहिए किसके त्रिज्याओं के योग के है ना केंद्रों के बीच की दूरी जो होगी वो क्या होगी r1 प्लस r2 होगी तो दोनों केंद्रों के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी root h और k है तो यह हो जाएगा h-3 h-3 का square प्लस k-3 का square equal to r1 कितना दिया गया है 2 दिया गया है r2 कितना दिया गया h, दोनों तरफी स्क्वेर कर दीजे, दोनों तरफी स्क्वेर करेंगे, यह कितना हो जाएगा, h square plus 9, माइनस कछे, h, plus k square, plus 9, और माइनस के हो जाएगे, 6k equal to, इधर भी हो जाएगा, 4 plus h square, plus 4h, h square से h square कट जाएंगे, है न, यह आ जाएगा k square, अच्छा फिर देखो, h के साथ जाएंगे, तो minus के 6 h ये हैं, 4 h ये हैं, ये भी इधर आएंगे minus के, तो ये minus के 10 h हो जाएंगे, ठीक है भी या k square हमने लिखी लिया है, 6 minus के कितने हैं, 6 k 4 को भी इधर ले आओ, 9, 9, 18 18 में 4 घटा दीजिए, 14 बचेंगे, equal to कितना जाएगा 0, पुना, h, k k की जगा पे x, और k की जगा पे y रख दिया जाए, तो ये y square हो जाएगा, minus का हो जाएगा, 10 x, और minus के हो जाएगे, 6 y plus का 14 equal to 0, तो कौन सा अप्षन सही हो रहा भी है, यहाँ पे, y square minus 10 x, minus 6 y, y square minus का 10 x, minus 6 y, d वाला option, है 62 का, ऐसा तो नहीं कही है, ठीक है, y square minus 10 x, minus 6 y, ठीक है, भी है, कौन सा अप्षन सही हो रहा है, यहाँ पे option जो d है वो क्या हो रहा है बिल्कुल करेक्ट हो रहा है ठीक है D option correct हो जाएगा y square minus 10x minus 6y plus 14 equal to 0 ठीक है comment आ नहीं रहे है आपके एक minute बिल्कुल सही जो आप 62 में सभी लोग जा नहीं रहे क्या दिक्ते आ रही है 62 ठीक है सर 62 में D value option correct हो जाएगा ठीक है वो कहने ही रहा कुछ भी नहीं कहरा बस simple सी बात कर रहा है वो दो ही बातें कर रहा है यहां पे है ना यह उस पर इस पर सब्सक्रने का प्रदिवां दो व्रित एक दुसरे को जब टच करते हैं तो क्या होता उनके केंद्रों के बीच की दूरी और उनके रहा है है ना ठीक है तो हमने इसकी रेडियस वह ऐसे निकाल ली अंडर रूट जी स्क्वेर प्लस एप स्क्वेर माइनस सी से तो पता चल गया कि तेरा में कौन सॉप्फन सही हो रहा है ishchny 2 में डीवालो आप्षन करेक्ट हो रहा है चल भागए बढ़ेगी है सिस्ट्री कॉस्ट्टि पी और शी तरी है और बिल्कुल साहिए जभाब धिया यांपे औधेश कुमार सर ने अरून कुमार सर बिल्कुल सभी सर कमरेद मिसरा सर बिल्कुल से है सर जीगां कुमार सर बिल्कुल सही है 62 में कौन सा अप्फन सही हो जाएगा डियाल ऑप्षन करेक्ट हो जाएगा अच्छा यह 63 देखिएगा एक सांदार कॉस्चन है अच्छा देखिएगा भीया हमें कह रहा है कि O A N O V R टेंजेंट फ्राम ओर्जिन टु दा सर्कल ठीक है भीया एक काम करते है इसका हम फिगर बनाते हैं यहाँ पर ओर्जिन है ओर्जिन है न मूल बिंदू ओर अच्छा फिर क्या कराँ ओ एंड O V R T किर देखिएगा डिया गया है एक वृत्त दिया गया है और ये वृत्त हम यहां बना रहे हैं ये वृत्त हमने बना लिया ठीक है भाई ये हमने वृत्त बना लिया इस मूल बिंदु से इस वृत्त पर दो इस पर से रेखाएं O A और O B खीची गई है ठीक है O A भी खीची गई है और O B भी खीची गई है अच्छा इसका सेंटर देखेगा सेंटर केंडर क्या होगा मैनस का G, F होगा है ना इसका सेंटर कितना होगा मैनस का G, MNF माइनस का G अकॉमा माइनस का F ये बना लीजिए ये जोड़े लीजिए अच्छा ये A इसको मान लीजिए कि एक हमने A B खींची A और ये है B ये फिगर इस टाइप का बन रहा है है ना अच्छा कोई बात नहीं एक दम स्मपली हमसे कह रहा है जो क्वाडिलेटरल या नहीं कि C B ये चतुरभुच बन रहा है और इस चतुरभुच को हमें छेत्रफल चाहिए और इसका छेत्रफल हम निकालेंगे जरूर निकालेंगे बस इस त्रभुच को दो भागों में डिवाइट के लिया जाए एक बात में पता है त्रिज्जा इस पस रेखा पे लंब होती तो यह नब्यंस का यहां कोड बनाएगा और यहां भी कोड नब्यंस का ही बनाएगा ठीक है अच्छा इसकी जो रेडियस होगी कहने का मतलब यह है जो AC होगी उतने होगी BC और वो कितनी होगी भीया चुकि यह स्टेंडर्ड फार्मेट दी गई है तो इसकी रेडियस कितनी हो G square plus F square minus C हो जाएगी, ठीक है, अच्छा, दूसरी बात, केंदर हमें पता चली गया है, है ना, O A हमने इसका निकाली लिया है, कि A C और अब निकालो O C, अब क्या निकालो O C, अच्छा, A C हमको पता चल गया है, कितनी है, हम निकालेंगे, अब इस्तरभुज में इस्तेमाल कर निकालना है, C होई गया है, O C, O C, O C, और ये क्याक दिया गया है, इसने कहा कि दा एरिया, हमें कोडिलेंटल का इसका एरिया निकालना है, चलो, हम O C निकालेंगे, C A हमको पता चली गया है, C A कितनी है, इसकी A C कितनी माइनस का, रूट G square प्लस का F square, ठीक है, अच्छा, O C निकाल लिया जाए, तो देखेगा, यहाँ पर, जो O C आजाएगी, वो आजाएगी, अंडर रूट में, कितना, G square प्लस F square, है न, O C, एकोल टू कितनी आजाएगी, अरे, O और, C के बीच की दूरी, मूल बिंदू, O क्या है, मूल बिंदू, तो यह आजाएगी, G square प्ल F square is equal to, A C square, A C कितना दिया गया है, G square प्लस F square, माइनस C, प्लस, हमें एक भुजा और चाहिए, बस, है न, सिर्फ एक भुजा चाहिए, O A square, यह इससे कटेगा, यह इससे कटेगा, यानि कि O A square is equal to, आजाएगा, C, O A बराबर आजाएगा, रूट C, कितना आजाएगा, तो सेम सेम, जेखो, जितनी O A होगी, उतनी O B होती है, C A बराबर मतलब दो त्रिफुज सेम सेम बन रहे हैं, यह वाला त्रिफुज और यह वाला त्रिफुज सेम एरिया है दोनों का, यानि कि अगर हम इस quadilateral, quadilateral, O A, C, B का एरिया निकालते हैं, तो हम सीधा निकाल दो कर दें, पहले तो दो से गुड़ा कर दें, दो से गुड़ा कर दें, दो गुड़े, एक बटे दो, किसी एक triangle के area निकाल दो चाहें, दो से हमने गुड़ा इसलिए किया, चुकि दोनों triangle के area same है, O A, C, area of O A, C, एक बटे दो, आधार गुडे, sears long 1 by 2, base into height, तो O A into height कित G square plus F square minus C, और इस C को भी root के अंदर उठा ले जाओ, चादर उड़ा दो, है ना, root लगा दो, ये आ जाएगा, G square plus F square minus C, ऐसा कौन सा option है, ऐसा B option है, है ना, B वाला option, 63 का B option, correct है, बिल्कुल लाजवाब तरीके से सभी ने किया है, यहाँ पे, है ना, कमलेंदर मिश्रासर न सभी लोग attempt करिए, प्रश्मों के जवाब जरूर दीजिए, है ना, लिखिए, जो भी होगा, गलत होगा, सही होगा, लेकिन जवाब जरूर सभी attempt किया है, दिया करिए, बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पे 63 में, B, कमलेंदर का, डॉक्टर अंजुराय, B सही है, 64, सत्वीर सेर, बिल्कुल सही था सर, क्वेस्टन नमबर 64, क्वेस्टन नमबर 64 में कहा है, कि for any point on the circle, दो वृत्त दिये गए, अच्छा, दो, मजे की बात यह है, कि मजे की बात यह है, कि दोनों के जो center है, origin पे है, अब कौन बड़ा है, कौन छोटा है, इसे देखना है, ह चोटे वाले से बड़े वाले पे, यानि कि इस से, इस पे, है ना, करा है कि for, from any point on the circle, tangent are drawn to the circle, इस पर कोई point है, और इस पे drawn कीए, मतलब कि यह नीचे वाला छोटा है, है ना, नीचे वाला छोटा है, तो यह लोग हमने इसको और बड़ा बनाते हैं, है ना, छोटा है, तो बड़ा बृत्त बना दिया हमने, यह वृत्त किसका है, यह वृत्त थोड़ा से बड़ा, यह वृत्त है हमारा कौन सा, x square plus y square is equal to a square वाले का, और यह वृत्त किसका है, x square plus y square is equal to a sin α का square, क्या क्या गया है कि उपर वाले पर कोई एक बिंदू लिया गया है कोई भी एक बिंदू लिया गया है माल लिजे कि हम यहां पर एक बिंदू ले ले लें एक बिंदू यहां पर ले लें कहीं भी लें यहां ले लेते हैं और इस से छुट्टे वाले पर यह डाल दी गई इस पर 90 का कोड़ बनावेगा ठीक है और अगर यहां पर हम तरिज्जा कीच दें तो यहां पर भी यह 90 का कोड़ बनावेगा ठीक है अब इसके बाद यह आ जाएगा हमारे पास छोटे वाले की तरिज्जा कितनी है यह छोटा वाला वृत्त है छोटे वाले की तरिज्जा है ए साइन अल्फा ए साइन अल्फा बड़े वाले की तरिज्जा कितनी है बड़े वाले की तरिज्जा जो है भाई साब यह बड़े वाले वृत्त की तरिज्जा है ए हमको यह टोटाल ए देखाऊं कि बीच का एंगल चाहिए हम इतना एंगल मान लेते हैं थीटा अदा त्रिभूज का नाम देदो ए ए इम बी मानली जीए त्रिभूज ए अम वी में त्रिभूज एम वी में 10 अब हमें लगा देना सइन थीटा लगा दो sign theta क्या होता भे या लंब बटे perpendicular by hypotenuse तो perpendicular कितना है 90 के सामने तो करण हो गया इसके सामने की भुजा A sign है perpendicular कितना है यहा पर A sin alpha और करण कितना है करण 90 के सामने है करण कितना है यही यही तो है करण radius के बराबर है A हो जाएगा काट दीजिए यानि कि यहां से आ गया साइन थीटा बराबर कितना साइन अलफा थीटा बराबर कितना आ गया हमें एंगल चाहिए दोनों इस पर सरेखाओं के बीच का है ना हमें एंगल चाहिए दोनों इस पर सरेखाओं के बीच का यह टोटल एंगल चाहिए हमको तो कौन सा उप्षन सही हो जाएगा 64 में B वाला उप्षन करेक्ट हो जाएगा 64 में C उप्षन सही हो जाएगा ठीक है क्लेर हुआ की नहीं है क्वेस्चन हां सर एक बर बताएंगे यह क्वेस्चन क्लेर हुआ क्या 63 का C उप्षन नहीं B नहीं सर, C वाला सही होगा, दोनों इस पर से रेखाओं, angle bit being them, है ना, उन इस पर से रेखाओं के बीच का code बताना है हमें, तो इन दोनों इस पर से रेखाओं के बीच का जो code होगा, वो 2 theta के बराबर होगा, तो 2 theta मतलब 2 alpha, C वाला उप्शन सही होगा, निरदेश सर, बिलकुल सही जा रहे हैं, है ना, 64, आगे बढ़ेंगे, question number 65 और आज की class का last question, देखिएगा, क्राइफ, 0,4 and 0,2 are respectively the vertex and focus आफ़ा पहरा बोला, अच्छा, अब देखिए, simply इसके vertex और, vertex और focus देखने के बाद, हमें पता चल रहा है, कि इसका जो vertex है, वो कहाँ पे है, 0,4 पर, तीक है, और focus कहाँ पे है, 0,2 पर है, यानि कि यह नीचे side खुला होगा, तीक है, यानि कि जो यह पहरा बोला होगा, वो क्या होगा, नीचे साइड इसका मुह खुलाओगा हमें इसकी question निकालनी है अच्छा, A देख लें तो देखिए यहां से कितना दूरी पे है यह तो भई, vertex तो 4 दूरी पे है यह 2 दूरी पे है, अगर हम A निकालना चाहें तो, ना भी देखिए vertex के कितनी दूरी पे है, तो 4-2 यानि कि 2 आ जाएगा, ठीक है और हमें पता है कि परवले का समी करण कब यह तो, सीर्स इसका h, k और मुह नीचे की ओर खुला हो है ना, इसका vertex क्या होता h, k दिया गया होता और मुह नीचे की ओर खुला होता तो, इसका जो equation होता परवले का, जो समी करण होता है वो होता क्या है x-h का whole square equal to minus 4 a into y-k ठीक है, तो x-h h की जगब कितना है, 0 x-0 का square minus 4 into, a की जगब कितना 2 y-k, k की जगब कितना है, 4 इधर तो हो जाएग, x square equal to, minus का 8 है तो minus का 8 y plus, 8 चोग 32 है ना, plus का कितना हो जाएगा, 32 यानि की x square plus के कितना, 8 y equal to कितना हो जाएगा, 32 है ना, x square plus 8 y equal to 32 65 में, कौन सा option सही हो रहा है, 65 का a option जो होगा, वो correct हो रहा है ठीक है चलेगा तो यहाँ पर 65 में a option correct हो जाएगा प्रश्न संख्या 66 देखेंगे कराए, the focus of the ellipse x square, पटे 16 plus y square, पटे b is equal to 1 और hyperbola दिया गया है हमको कराए, कि इनके जो दोनों की focus है, वो क्या है, co-insights है, यानि कि सम पाती है मतलब कहने का मतलब, दोनों क्या है एक ही focus है, जिन the value आप b square कराए, तब b square कमान की क्या होगा, हम पहले इसका focus निकालते हैं, फिर इसका focus निकालेंगे, दोनों focus को हम क्या करेंगे equal कर देंगे, दोनों को बराबर कर देंगे चलिएगा, यह हमारा देखिए, इमने क्या किया, एक बटे 25 था, हमें standard form में से convert करना है, तो एक बटे 25 के 25 हटा है, जै पच्चिस इतर multiply में आएगा, यानि कि हमारे पास equation हो जाए कि इतनी 25 x square बटे 144 minus 25 y square बटे 18 is equal to 1 फिर यह 25 जो into में इसको नीचे divide में लाएंगे, तो 144 के बटे में आएगा, यानि कि हमारे पास hyperbola equation हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी x square बटा 144 के बटे 25 minus y square बटे 182 बटे 25 बटे 1 हो गया, हमने क्या किया, इसको में लिख दिया, 144 लो सकते relation होता, मतलब हम इसकी folky कब निकाल पाएंगे, देखें, इसकी जो folky होगी, वो हो जाएगी हमारी क्या, plus minus ae comma 0 है ना, plus minus ae comma 0, उस वाले की folky क्या हो जाएगी माल लीजिए, plus minus इसको आप a dash माल लीजिए, a dash और ये e dash, है ना, centricity इसकी, ellipse की centricity माल लीजिए आप e dash, ये हो जाएगी मतलब कि हमें क्या चाहिए, a और e चाहिए, तो e मिल जाए हमको, तो e के लिए हम यहाँ पर relation लगाएंगे, हाइपर बोला है ना, तो b square is equal to क्या होता है, a square into यहाँ पर होता e square minus one है ना, ellipse में क्या होगा, one minus e square हाइपर बोला हम क्या हो जाएगे, e square minus one b square की value यहाँ पर हम देखे तो कितनी दी गई है, 81 बटा 25, हम यहाँ पर 81 बटा 25 रखें 81 बटे में 25, अग a square की value रखें तो यह आ जाए है, 144 बटा 25, बराबर 81 बटा 144 एकोल टू e square minus one 81 बटा 144 प्लस one एकोल टू e square 81 और 144 को जोडा जाएगा, कितना आ जाएगा यह दो सो पचीस दो सो पचीस बटे में आ जाएगा, 144 एकोल टू क्या रहेगा, e square है ना, एकोल टू क्या रहेगा e square, अब यहाँ से अगर हम e की value निकालना चाहें, तो e की value कितनी आ जाएगी, e equal to आ जाएगा भहिया, वर्ग मूल लेंगे 15 और इसका आ जाएगा 12, काट देंगे दोनों को, तो कटके आएगा 5 3 से काटेंगे, 3 बचे 15, 3 चोक 12, यानि कि यहाँ पर हमारे बटे 5, 12 बटे 5, और यह कितना आ गया 5 बटे 4, 0, टेक है, 5 से तो 5 कर जाएगा 4, 3, 12, यानि कि centricity आ जाएगी, plus minus का 3, 0, equal to, अब यहाँ पर आएगे a का मान कितना है, a का मान हमको दिया गया है, 16, है ना, चलिए a का मान देखे, a square का मान 16 है a dash का मान 16 है, तो a square a square, a square dash a dash square का मान 16 दिया गया है तो a कितना जाएगा, 4 यहाँ जाएगा, भीया, plus minus 4, e dash 0, ठीक है, इसमें देखे यहां से है ना, भीया, a का मान कितना है, यहाँ पर a dash का मान कितना है a dash, a dash का square बराबर कितना है, 16 है, compare तो A-Dies ब्राबर कितना आ जाएगा? 4. हमने A-Dies ब्राबर यहां पे 4 रख दिया. ठीक है? इसकी स्टेंडर फाम होती है X-Square upon A-Square plus Y-Square upon B-Square upon B-Square to 1 से compare करेंगे. तो हमने चुकि A-Dies के लिया, इसलिए हमने के लिया A-Dies लिया, तो a-square बराबर 16 तो a-स बराबर आ गया 4 चुकि ये दोनों क्या है coincides, coincides है संपाती है इसलिए क्या होगर दोनों बराबर होंगी ये बराबर कब होंगी जब ये वाला और ये वाला भी दोनों क्या हो जाएं बराबर हो जाएं यानि कि जो plus minus का 3 है वो बराबर आ जाएं किसके plus minus 4 e-ass के plus minus हटा दीजिए तो यह आ जाएगा 3 बटे 4 बराबर e-ass अच्छा 3 बटा 4 बराबर कितना आ जाएगा ये e-ass हो जाएगा अब यहां से उ इस का जो मान मिल गया वो 3 बटे 4 मिल गया e-ass का मान 3 बटे 4 मिल गया हम क्या करेंगे हमें निकालना b square का मान और रिष्टा हमारा वही है ellipse के साथ b square is equal to कितना होता a square into one minus e square है ना फिर कितना होगा अब या b square हमें नहीं पता a का value हमको दिया गया है a का value कितना उसने दिया है 4 4 का square कितना हो जाएगा 16 गुड़े 1 minus e square तो 1 minus 9 बटे 16 तो यह कितना जाएगा साथ हो जाएगा है ना कितना जाएगा साथ बटे 4 अरे साथ बटे 16 होगा भई साथ बटे 16 16 से 16 काट दीजिए तो b square बदाबर कितना जाएगा साथ कौन सो आप्षन से हो जाएगा 66 का option नंबर साथ हो जाएगा c आगे बढ़ेंगे और next question देखेंगे और 67 हैं किरा question of the tangent किरा question of the tangent तूद ता पैरा बोला हमको पैरा बोला दी गई है और इस पैरा बोला के कोमा वन पॉइंट पे हमको टैंजिए निकालना है तो देखिए क्या दिया है वाई square is equal to दिया है हमें 4x हम differentiate करके इससे क्या करें इससे हम निकाल दें differentiate करिए तो आजाएगा 2 y y dash is equal to कितना हो जाएगा भी यहाँ पर 4 बचेगा है ना x का तो 1 हो जाएगा कितना बचेगा यह 4 काट दीजिए इसको यह हो गया 2 यानि कि y dash बराबर कितना आजाएगा 2 बच्टा y अब आप निकाल दीजिए क्या y dash कहाँ पे 2,1 पे y dash at 2,1 कितना आजाएगा 2 बच्टा 1 y कहाँ ने एक है ना 2 बच्टा 1 यानि कि प्रवडता आगई 2 अच्छा प्रवडता हो गई 2 और हमें निकालना है माल लिजे कि हमारा परवले है इसकी tangent का equation निकालना है जा कहां से रही है ये जा रही 2,1 से पास हो रही है और इसकी प्रवडता कितनी है 2 यानि कि तब equation हो जाएगा y minus y1 y1 कितना है 1 equal to प्रवडता प्रवडता कितनी दी गई 2 into x minus x1, x1 कितना गया है 2, है ना कितना हो जाएगा y minus 1 is equal to 2x minus का 4 दो दुनी 4 हो जाएगा, अच्छा सब को उठा के उधर हे ले जाएगे तो या जाएगा 2x minus का y, है ना 2x minus y is equal to कितना जाएगा 3, और ऐसी कोई भी question नहीं है इसलिए कौनसा option सही हो जाएगा 67 का option number D correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 68 देखेंगे एक बहतरीन question कह सकते हैं इसे हम अच्छा यहाँ पे हमसे पूछा गया है U दिया गया है U is equal to log 10 5y4 plus theta by 2 यह दिया गया है अब देखिए अगर हम इसे थोड़ा सा maintain करें इस log को हटा दें तो हम इसे E की power U में लिख सकते हैं है ना इसे exponential form में convert कर लें तो E की power U is equal to हो जाएगा 10 pi by 4 plus theta by 2 10 45 plus theta अगर हम 10 A plus B से इसे open करेंगे तो यह आ जाएगा 1 minus 1 plus 10 theta by 2 divided by 1 minus 10 theta by 2 है ना यह चीज़े आ गई अब देखिए हमें करना क्या है E की power U आ गया E की power minus U निकाल दीजे अगर हम E की power minus U निकालेंगे तो यह क्या हो जाएगा सिर्फ minus हो जाएगा भई power minus में जाएगी और यह अंस का हर हरका अंस बन जाएगा यह चीज़े हो जाएगा 1 minus 10 theta by 2 divided by 1 plus 10 theta by 2 अब दोनों को जोड़ दीजिए दोनों को जोड़ दीजिए और 2 से divide कर दीजिए है ना यह चीज़े हो जाएगा E की power U plus E की power minus U by 2 equal to 1 बट्टा 2 इन दोनों को जोड़ना है देखो जोड़ेंगे तो हमारे पास जो LCM के रूप में आएगा वो आएगा 1 minus 1 minus 10 theta by 2 एक bracket में दूसरे bracket में 1 plus 10 theta by 2 है ना यानि कि अब हमारे पास बनने वाला है 1 minus का A plus B A minus B बन जाएगा 1 minus 10 square theta by 2 अब देखो यह दोनों हो जाएगे LCM जब लेंगे दोनों को जोड़ रहे हैं 1 plus 10 theta by 2 का holy square plus 1 minus 10 theta by 2 का holy square दो गोड़ करेंगे तो हमारे पास सिर्फ बचने वाला है कि आप भाई A plus B का holy square plus A minus B का holy square में दोनों को जब जोड़ा जाता है 2 A B 2 वाले term कर जाते हैं A square plus B square ये वाले term बचता है है ना तो इसे दो चुपचाप निकाल दीजे और ये आ जाएगा 1 plus 10 square theta by 2 ये दो और ये दो दोनों काड़ दीजे अच्छा ये 10 square theta by 2 हो गया ये क्या हो गया हमारे पास 10 square theta by 2 जो कि 1 plus 10 square theta by 2 जो बन जाता है क्या square theta by 2 divided by यहां पर हम देखेंगे अगर हम इसको convert करेंगे sine cos में 1 minus sine square theta by 2 बच्टे cos square theta by 2 LC हम लेंगे तो कितना जाएगा cos square theta by 2 minus sine square theta by 2 बच्टे cos square theta by 2 तो cos square theta by 2 minus sine square theta by 2 ये बन जाएगा नीचे cos theta cos theta के बराबर हो जाएगा cos 2 theta होता नहीं है cos square theta minus sin square theta है ना और नीचे divide में रहेगा हमारे पास कौन? divide में इसके बटे में आएगा cos square theta उससे आप into मिले लिजे तो 6 square theta है 6 square theta 6 square theta को काट दीजे ये आ गया 1 by cos theta और ये आ गया 1 by cos theta और ये क्या है? ये cos hyperbolic ये क्या बन गया? cos hyperbolic u ये क्या होता है? cos hyperbolic u ही तो होता है e की power u plus e की power minus u बटा 2 अगर यहाँ पे minus लगा होता है sin hyperbolic u बन जाता तो ये आ गया अब हमें क्या चाहिए? हमें रिस्ता चाहिए tan hyperbolic u by 2 है ना? हम एक रिस्ता यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे एक relation यहाँ पे तो हम ये cos hyperbolic u लेंगे और minus करेंगे 1 तो कि जब भी हम open करेंगे तो यह किसके बराबर हो जाएगा? यह हो जाएगा 1 plus 2 sin square sin hyperbolic u by 2 ये बन जाएगा तो उपर sin by sin बन जाएगा sin hyperbolic u by 2 और नीचे क्या करेंगे? नीचे plus में लेंगे cos hyperbolic u plus 1 अच्छा ये हमने ले लिया रखा जाए hyperbolic की value रखा जाए तो देखिए cos hyperbolic u की value आई है 1 by cos theta इसकी जगह पे 1 by cos theta रखेंगे तो 1 by cos theta minus 1 है ना? और 1 by cos theta plus 1 cos theta लेंगे LCM तो 1 minus का cos theta ये बन जाएगा और divided by आजाएगा ये 1 plus cos theta 1 plus cos theta हो गया अच्छा अब क्या करेंगे? इसे half angle में change किया जाए इसे half angle में change करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा क्या? 1 plus 2 sin square है ना? hyperbolic u by 2 minus का 1 पहले से है वहाँ पे divided by ये हो जाएगा 2 cos अब क्या करेंगे? इसे हम cos में कनोड करेंगे 2 cos hyperbolic 2 cos square hyperbolic u by 2 minus 1 हो जाएगा ये और plus 1 वहाँ पहले से है है ना? minus 1 ये हो जाएगा plus 1 वहाँ पहले से है अच्छा अब देखेगा ठीक है equal to देखे अब यहाँ पे half angle में change करेंगे इसको तो change कर देना ये हाँ पे उपर बचने वाला sign में convert करेंगे इसको तो उपर sin square theta by 2 2 sin square theta by 2 बनेगा और नीचे 2 cos square theta by 2 बनेगा तो 2 से 2 cancel हो जाएगा ये 10 square theta by 2 बन गया ठीक है? इधर देखे इस 1 से इस 1 को काटिए इस से इसको काटिए अब ये बचेगा 2 से 2 कर जाएगा अब हमारे पास इधर आ गया क्या 10 square hyperbolic u by 2 is equal to 10 square theta by 2 दोनों तरफ ले ले लिजिए वर्गमूल तो आज आएगा 10 hyperbolic u by 2 equal to 10 theta by 2 कौन से ओप्षन से ही हो जाएगा 68 का ए वाला ओप्षन जो है वो correct हो जाएगा चलेगा आगे करेंगे question number 69 question number 69 में हमसे कहा है कि the complex number z is equal to x plus i y which satisfied the equation अच्छा ये question हमको दी गई है complex number हमारी है z is equal to x plus i y हम क्या करेंगे भाई अगर हमें पता है कि ये लिखा होता क्या z1 modulus z1 but z2 is equal to 1 तो इसे हम लिख सकते थे modulus z1 बटे modulus z2 तो इसे भी same लिखा जा सकता है अगर हम same इसको इस तरीके से लिख देंगे तो ये आ जाएगा modulus का z z minus 5i divide में आएगा z plus 5i mod के अंदर और equal to 1 है तो multiply करेंगे तो ये हो जाएगा z plus में 5i z की जगह पर हम कहा रहे सकते है x plus i y x plus i y minus 5i equal to x plus i y plus 5i हमें क्या करना है दोनों तरफ modulus लेना है तो ये कितना आ जाएगा भया ये modulus में आ जाएगा x square देखे modulus है हम चाहेँ तो दोन तरफ वर्ग भी कर देए तो मौड लगाएँगे वर्ग निकालेंगे वर्ग मौड लगता है मौड में तो वह हट जाएगा दोन तरफ वर्ग कर दीजिए तो under root लगाने जरूत नहीं पड़ेगी आपको x square हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा ii y minus 5 का square हो जाएगा equal to ये हो जाएगा x square plus और ये हो जाएगा हमारा y plus 5 का holy square x square से आपको x square को काड़ देना है अच्छा उसके बाद इसको भी धरे ले आओ ये कितना हो जाएगा y square plus 25 minus का 5 दूनी 10y equal to y square plus का 25 plus का 10y ठीक है y square से y square काड़ दीजिए 25 से 25 काड़ दीजिए और 20y बराबर हो जाएगा क्या 0 20y equal to 0 यानि कि y equal to 0 का मतलब क्या हुआ कि x अच्छा है x अच्छा है तो करहा है the straight line y equal to 0 यानि कि यही option b वाला ही option correct हो जाएगा 69 में option number जो b है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 70 देखेंगे question number 70 में कह रहा है कि the area of the triangle the area of the triangle on complex plane formed by the complex number 4 हमें complex number 3 complex number दी गई है है ना अब देखें भाई ये क्या है 3 complex number है ये माली जे एक vertex हो गया हमारा एक तो हो गई जेड है ना ठीक है दूसरी क्या है हमको दी गई है I, Z तीसरी क्या दी गई है complex number तीसरी complex number हमको दी गई है Z plus I, Z ये चारो complex number तीन complex number हमको दी गई है अगर मेन से point बनाना चाहें तो भाई real part अलग रखते है imaginary part अलग रखते है तो पहला point जो बनेगा ये वाला जो point बनेगा वो बन जाएगा हमारा क्या जेट,0 दूसरा point क्या बन जाएगा भई यहाँ पर I वाला है पहले real part रखा जाता है फिर imaginary part अब Z के साथ अगर हम बनाना चाहें तो imaginary part तो है नहीं तो क्या हो जाएगा जेट,0 बन जाएगा point ये क्या बन जाएगा जीरो कॉमा जेट बन जाएगा और ये वाला क्या बन जाएगा जेट कॉमा जेट बन जाएगा अच्छा अब हमें निकालना है area area निकालना है जो तीन points ये तीनों points से होके जाता है triangle बनेगा triangle का area हमको निकालना है निकालते हैं भाई triangle का area देखेगा आपको उने क्या बताया कि आप आराम से निकालेंगे एक बटे दो एक बटे दो अच्छा पॉइंट रखा जाया पहला पॉइंट जेड जीरो जीरो हो गया फिर जीरो जेड फिर दूसरा तीसरा पॉइंट क्या है जेड कॉमा जेड अच् ठीक है, एक बेटर दो को चुप चाप रहने दीजिए, ऐसे से multiply करेंगे, multiply करो, z square हो जाएगा, z square plus, देखे, इसका से multiply होगा, 0 plus, 0 minus, minus करके, अब हमें multiply करना है, इसका इससे, तो यह 0 ही आएगा, और यह z square हो जाएगा, z square हो जाएगा, और आगे, यह भी z square हो जाएगा, plus का z square, ठीक है, अच्छा भाई, एक बटे दो, एक बटे दो, ठीक, कितना हो जाएगा यह, z square minus का, two z square, subtract करेंगे, एक बटे दो, z square आएगा, है ना, भी minus का आएगा, तो minus को बाहर पहले निकाल ले, minus का आएगा, अच्छा, हमें क्या होता है, area में मौड लेना होता है, area मौड में होता है, positive लिया जाता है, area कभी negative नहीं होता ना, तो कितना हो जाएगा, एक बटे दो, modulus, z square, है ना, कौन हो जाएगा, c 70 का, जो c वाला option है, वो correct हो जाएगा, आगे बटेंगे, question number 71, question number 71 में करहा है, कि if the three lines, three lines दी गएगे हैं हमको, करहा है कि ये concurrent lines हैं, अगर ये concurrent lines हैं, तो इनके दोरा, एक्स्टा गुलांक, y का गुलांक और अचरपद, extra गुलांक, y का गुलांक और अचरप इनके दोरा, जो, बनी, determinant होगी, उसकी value सूनने के बराबर होगी, अगर ये concurrent lines हैं, तो, चलिए, बनाते हैं, इनके दोरा बना हुआ, determinant देखा जाए, क्या आजाएगा, x का गुलांक पहले वाली में, y का गुलांक, पहली वाली में, 1, और 1 को हम इधर लाएंगे, 1 को इधर लाएंगे, तो minus का 1 हो जाएगा, constantum को इधर लाएंगे, क्योंकि standard form क्या होती है, ax plus by plus c, है न, चलिए, ये पहली line हो गई, दूसरा वाले में देखेंगे, फिर ये 1 आ गया, minus का 1 आ गया, और ये minus का 5 आ गया, फिर इसके साथ आ जाओ, 2 आ गया, 3 आ गया, minus का k आ गया, और equal में आ गया, कितना, 0, अच्छा, अब निकाला जाए, इसकी value, निकालता है, इसकी value, देखते हैं, कितना आता है, 71, हम, solo करते हैं, 1 को चुपचाप रखा जाए, expand ही कर देतें सीधा, कितना जाएगा, भीया, ये, k plus 15, minus के 1 को यहां रखा जाए, ये चुटेगा, ये फिर minus के 1 को रखिए, ये चुटेगा, ये चुटेगा, 3 plus 2, 3 plus 2 मिला के कितने हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे, equal to कितना है, 0, k की value निकालना है, ये आ जाएगा, k plus 15, minus, देखो, minus में इस plus होगा, plus का k, और minus का 10, minus का 5 equal to 0, 10 और 5, 15 से cancel हो जाएंगे, है न, plus और minus के है, 2 के equal to 0 के equal to कितना आगे है, साब, 0, कौन सौफ़न सही हो जाएगा, सी वाला option करेक्ट हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 72 देखेंगे, 72 में भी हमसे कहरा है कि, the line, LX plus MY plus N equal to 0, तीनों लाइन दी गई है, और कहरा है कि, not all equal, कहरा है कि, सभी equal नहीं है, are concurrent, if करा कि, ये concurrent होगी, तो concurrent होने का मतलब CP सी बात है कि, determinant के जो value होगी, वो क्या होगी, 0 होगी, तो पहली वाली लाइन, L, M, N, दूसरी वाली लाइन में आजाओ, क्या है, M, N, L, तीसरी वाली लाइन में आजाओ, तीसरी लाइन हो जाएगी, N, L, M, या X का गुरान कहां रखें है, Y के गुरान यहां रखें, constantum यहां पर रखा है, equal to 0, जब भी तीनो लाइन का अन करेंट लाइन होगी, तो हमें क्या करना होगा, उसके determinant बनाएंगे, वो determinant की value क्या करेंगे, equal to 0 ले लेंगे, अब एक काम करते हैं, सब को उपर ले जाके जोड़ दो, सब को, यानि कि R1, R2, R3 को R1 में जोड़ दीजिए, हम करना क्या है, R1 tends to R1 plus R2 plus R3, अच्छा जोड़ेंगे देखो यहां पर, L plus M जोड़ेगा, N जोड़ेगा, तो L plus M plus N, यहां सेम देखो, यहां पर भी हमारे पास M plus N plus L बनेगा, यहां जोड़ेंगे तो N plus L plus M, कुल मिलाके मतलब की उपर हमारे पास प L plus M plus N, है न, एक यह बन जाएगा, और अगला, यह हो जाएगा 1, यह हो जाएगा 1, यह हो जाएगा 1, भई यहां पर सब निकल गया, 1 बचा, और यह M हो गया, यह N हो गया, यह N हो गया, यह N हो गया, यह N हो गया, यह M हो गया, एक कॉल टो 0, अगर हम यहां से, पहले फैक दूसरा आपने और यहां से क्या कर सकते हैं इसे निकाल सकते हैं इसका फैक्टर निकालो भाई देखो यह वन हो जाएगा रहने दीजिएसे चुप-चाप वैसे एंसर आ चुका है हमारे पास L प्लस M N प्लस N option है भी है ना लेकिन करना चाहते हैं तो हम एक और relation यहां से निकाल सकते हो सकता है यह ना दिया होता तो अगला वाला दिस्ता फिर होता है ना 1 रख दीजिए इन 2 यह छोड़िए यह छोड़िए कितना हो जाएगा यह M N माइनस का L स्क्वार माइनस का 1 यह छोटेगा यह छोटेगा और यह कितना आ जाएगा भीया M स्क्वार आ जाएगा माइनस का आ जाएगा M स्क्वार M स्क्वार और L N L N प्लस 1 हो जाएगा यह छोटेगा L M माइनस का n square equal to 0 अब हम देख रहे हैं यहाँ पे कि हमारे पास आने वाला है क्या mn minus का l square minus का m square plus ln plus lm minus n square equal to 0 अच्छा l m square n square को उधर भेज़ दीजिए तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा l square plus m square plus n square equal to अगर हम लाना चाहें तो हो सकता है क्या lm plus mn plus nl है ना यह हो सकता है यह रिस्ता दिया नहीं तो पहला वाला जो रिस्ता है यानि कि l plus m plus n equal to 0 यह रिलेशन करेक्ट हो जाएगा option number d जो है वो correct हो जाएगा 72 क्या d option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 73 question number 73 में हम से कह रहा है कि हाँ देखते हैं कराएगी p q and r are three point such that the angle p q r is a right angle p q r angle p q r right angle है है ना तो देखी कि यहाँ पर छित्र बना लेते हैं p q r right angle है तो हमारा यहाँ पर q होगा जो right angle है यहाँ पर नब्यांस का कोड़ बन रहा है और यह है mister p यह हमारे p है और p दिया गया है 3,1 और r के दिया गया है coordinate कितने दिया गया है उसने दिया x,y q के coordinate दिये है 6,5 अच्छा अब बताइए आगे कह रहा है कि such that is a right angle इसके बाद कह रहा है कि अगर तरिभूज p q r का जो 46 फल है वो कितना 7 है then the number of such point r is कह रहा है कि कितने points होंगे है नब देखिएगा भाई यहाँ पे अगर यह दोनों यह 90 अंस का कोड़ बन रहा है तो यह रेखा की परवड़ता q r की परवड़ता और p q की परवड़ता दोनों का गुड़न फल क्या होगा 1 हमें पता है ना कि दो रेखाओं की परवड़ताओं का गुड़न फल क्या होता minus 1 के बराबर होता है कब जब यह दोनों क्या बन रहे हो अगर यह दोनों 90 का कोड बना रहे हो एक दूसरे से अभी एक दूसरे पर लंब हो तो लंब वाली कंडिसन इन दोनों में लगा दी जाए तो पहले हम निकालते है रेखा PQ की परवाणता PQ की परवाणता कितनी हो जाओगी 5-1 यानि कि 4 बटे अरे Y2-Y1 तो 5-1 यानि कि 4 बटे X2-X1 4-3 यानि कि कितना है 3 ये परवाणता हो गई गुड़े M2 अब देखे M2 के लिए देखते हैं कितना हो जाएगा भी अब QR की परवड़ता कितना हो जाएगी यह हो जाएगी Y-5 बटे X-6 equal to कितना minus का 1 cross multiplication करेंगे cross multiplication किया जाए और equation को बनाया जाए तो कितना जाएगा यह 4X minus 64 का कितना हो जाएगा 24 X-6 है ना हाँ तो 64 को कितना हो जाएगा यह 24 हो जाएगा correct 64 को 24 कहां कर रहे हैं 3 से गुड़ा करेंगे ना sorry अब देखेगा उपर इनका गुड़ा करो यह हो जाएगे 4Y-20 बराबर में आ जाएगा 3X 3X वो भी minus के हो जाएगे चुकि अल्रेड़ी माँ minus है तो minus के 3X प्लस के कितना हो जाएगा 18 अच्छा यह हो जाएगा 3X प्लस 4Y बराबर 38 शमी करण 1 बना दीजिए इसको यह हमारा पहला समी करण हो गया ठीक है दूसरा अब देखिए बात आ रही एरिया की एरिया की बात आ रही है है न एरिया कितना दिया गया है ट्राइंगल पी क्यू आर का जो छेत्रफल दिया गया है जो एरिया दिया गया है हमको वो दिया गया है कितना साथ area हम positive और negative दोनों ले सकते हैं क्योंकि positive और negative लेने की पीछे purpose क्या है क्योंकि area हम लोग modulus में निकालते हैं mod में निकालते हैं तो कई बार negative रहता तो हम छोड़ देते हैं उसे लेकिन हम यहाँ पर mathematically ले रहे हैं चुकि तो हम plus और minus दोनों ले रहे हैं plus का 7 भी ले सकते हैं यह कितना आ जाएगा 1 बटे 2 अच्छा यह 3,1 हो जाएंगे यह 6,5 हो जाएंगे यह x,y हो जाएंगे और यह 3,1 हो जाएंगे बराबर में आ जाएगै कितना plus minus 7 इस का multiply उधर कर दीजिए और कितना हो जाएगा 5 थीए 25 15 plus 6y plus x है ना इनका multiply किया इसका multiply किया माइनस इसका multiply करेंगे 6 इसका multiply किया प्लस 5x और ये plus का 3y equal to कितना आ गया plus minus का 14 है ना अब देखे calculate करेंगे इसे ये आ जाएगा 15 plus 6y plus x minus का 6 minus का 5x minus का 3y equal to plus minus का 14 है ना अब आगे next देखे calculate करेंगे x को x के साथ calculate कर लिजे तो minus का 4x बचेगा minus का 4x plus का हो जाएगा 3y और 15 में 6 घटा देंगे तो यहाँ पे 9 बचेगा और बराबर में आ जाएगा हमारे पास कितना plus minus 14 अब देखे इस equation में एक बार हम positive लेंगे और एक बार negative लेंगे देखेगा यहाँ पे जब plus के 14 लेंगे जब हम plus के 14 लेंगे जब हम यहाँ पे plus के 14 लेंगे तो क्या बनेग equation equation बन जाएगी हमारी minus का 4x plus का 3y equal to देखो यहाँ पे plus का 9 है उधर जाएगा घट जाएगा तो कितना बच जाएगा भीया चार बच जाएगा 9-4-13 हो जाएगे अच्छा ठीक है तो ये क्या हो जाएगा अब बन जाएगा हमारे पास equation बन जाएगी ये तो 4 हो जाएगा इधर 9 है 9-5-14, 5 आ जाएगा है ना तो एक equation हमारे पास ये बन जाएगी इसे मालीजे समी करण 2 बना दीजे ठीक है दूसरा जब हम negative sign लेते हैं तो minus का 4x plus का 3y और देखो ये minus का 14 हैगा और इधर से ये जो plus वाला 9 था उधर जाएगा minus का होके जाएगा तो minus का 23 आ जाएगा हमें r point को solve करने के लिए r point पाने के लिए हमें x और y के मान पाने के लिए हमारे पास 3 समी करण है जिसमें अगर हम 1 और 2 को हल कर देखे 2 और 3 को हल करेंगे तो ये तो दोनों लभा same line है है ना देखे दोनों क्या है same line है तो यहां से मैं तो कुछ नहीं मिलने वाला है ना कोई सॉलूशन नहीं होगा इनका है ना A1 upon A2 equal to B1 upon B2 does not equal to C1 upon C2 तो दो और तीन से हमको कोई हल नहीं मिलेगा तो हम क्या करेंगे एक बार एक बार हल करेंगे किसको 1 और 2 को हल करेंगे और उसके बाद एक बार हमल करेंगे समी करण 1 और 3 को तो एक सोलूसन हमको यहां से प्राप्त होगा एक सोलूसन यहां से प्राप्त होगा X और Y का बिल्कुल प्राप्त होगा A1 upon A2 does not equal to V1 upon V2 है हल करने की ज़रुप नहीं है इन दोनों question में देखिए शमी के रण 1 और समी के रण 2 में देखिए A1 upon A2 does not equal to V1 upon V2 है 3 बटे minus 3 बटे 4 बराबर 4 बटे 3 दोनों बराबर नहीं मतलब एक हल निकल जाएगा तो एक हल यहाँ पे XOR Y का यहाँ हो गया और एक हल यानि कि एक solution यहाँ हो गया यानि कि मिला के कितने solution हो गए 2 solution हो गए तो करा है कि R के लिए कितने solution हो गए तो 2 solution हो गए R ऐसे क्या हो गए 2 possible हो गए यानि कि C की option number C 73 में क्या होगा सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 74 की तरफ 74 question number 74 एक बहतरीन question करा है a line L passes through the point करा एक line L है जो पास हो रही कहां से 1,1 से अच्छा 1,1 से ये पास हो रही है एक मिनट थोड़ा सा लिखने के लिए जुगार करना पड़ेगा है ना हम points को बेच के options को छपा देते हैं सिर्फ question question पर बात करते हैं देखेगा हाँ line L है जो पास हो रही है हम पहले क्या करते हैं axis बना देते हैं अच्छ बना देते हैं देखेगा अच्छा ये line L हमारी पास हो गई कहां से पास हो रही है 1,1 से एक point है यहां पे 1,1 point कोहां से पास हो रही है और 2,0 से भी पास हो रही तो 2,0 हमारा यहाँ पे है तो 2,0 से यह यहाँ पास हो गई ठीक है इस line का नाम क्या है L इस line का नाम L अच्छा उसके बाद कह रहा है another line M which is perpendicular to L through the point 1,2 है ना अच्छा 1,2 से खीची गई है यह line और इस पे perpendicular है कौन M, ठीक है इसे भी निकाल देते है यह कहां से यहाँ पे point है जिसके coordinate हमको दिये गए 1,2 है ना चलिए 1,2,0 यह point हो गया हमारा इस line का नाम है M यह line है हमारी M अच्छा इसके बाद हम सारे points को let करेंगे हमें क्या कह रहा है पूचा इदेन the area of triangle formed by the line L, M, Y हमें area निकालना है कौन सा area निकालना है अब समझे हमें area निकालना है एक तो Y, H के द्वारा तो Y, H तो यह वाला है यह Y, H हो गया अच्छा उसके बाद M line M line यह है और L line यह है इन तीनों के द्वारा जो formed area है वो निकालना है इनके द्वारा जो बनाया गया चेतरफल है यह वाला चेतरफल हम को चाहिए यह चेतरफल हम निकाल सकते है बहुत आसानी से है ना बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है यहाँ पर इन अब्बेयंस का दिया गया है पहले से यह point क्यू है हमारे पास चलिए इस point का नाम आप Q आहीं रख दीजिये कोई दिक्कत ने है वो point normal हमने एक कामा दो खीच दिया है और इस point का नाम R रख दीजिये R रख दिया तो हमें सबसे पहले निकालना है किस लाइन का समी करण हम निकालने पहले हम निकालेंगे L का समी करण L का समी करण निकालिए पहले L का समी करण अच्छा देखें जो L का समी करण होगा वो क्या है भाई दो बिंदो से होके जाने वाली रेखा का समी क्या तो Y माइनस Y1 की जगा पर 1 है 1 हो गया equal to y2 minus y1 0 minus 1 divided by x2 minus x1 2 minus 1 और x minus x1 calculate करेंगे भाई एक बच्चा minus के 1 तो ये हमारे पास calculate होके आ जाएगी x y minus y minus 1 equal to minus का x plus का 1 तो minus x 2 दल ले आ ना plus का हो जाएगा x plus y बराबर कितना आ जाएगा 2 शमी के अड़ कौन से हो गया 1 है ना अच्छा अब देखिए ये समी के लाड़ एक आ गया कि x plus y बराबर 2 अच्छा इस line के समी के लाड़ आ चुका तो इस point को निकालना है अगर इस point को अगर आप find करना चाहते हैं है ना अगर आप इस point को find करना चाहते हैं किये क्या है x अच्छे ना y अच्छे ना तो यह अच्छ में एक्स तो जीरो होगा तो यह पहला point हमको यह वाला point मिल चुका है यह point कितना हो जाएगा भया एक्स जीरो रख दो एक्स जीरो रख दिया हमने ठेक है और वाई कितना हो जाएगा एक्स जीरो रख केंगे वाई दो आ जाएगा यह यह वाला point जो है equal to lambda माल लेते हैं बीच का चिन्न बदल देते हैं और आपस में गुरान का बदल देते हैं x और y के और जहां constant होता हमाल नया constant माल लेते हैं है ना ले लिया अच्छा अब यह इस line का समीकरान है किसका M का भई भई L की perpendicular line का उन सी है M का समीकरान क्या आ गया x-y बराबन lambda और देखिए यह पास हो रहा है कहां से 1 बटे 2,0 तो 1 बटे 2,0 रख दो x की जगह पे 1 बटे 2 इसकी जगह पे 0 बराबन lambda यानि कि lambda का मान हमको कितना मिल गया 1 बटे 2, कितना मिल गया 1 बटे 2 यानि कि equation आ गयी हमारी क्या x-y equal to 1 बटे 2, किसकी यह रेखा M का समीकरान है, किसका है यह M का समीकरान, अच्छा, अब अगर हम M और इसको दोनों को हल कर लें, हाँ भई, अगर हम थोड़ी देर के लिए इसको क्यों इसे लानो, क्यों इसे माल लो, अगर हम M यह रेखा कौन सी, M और L हल कर लें, तो हमें Q के coordinate मिल जाएंगे, तो हमें इन दोनों equations को हल करना है, कौन सी equation, एक तो हमारी x plus y बटे 2, और दूसरी क्या है, x minus y बटे 2, हल करेंगे, तो यहाँ पे x का मान जो हमको मिलेगा, वो 5 बटे 4 मिल जाएगा, और y का मान जो मिलेगा, वो 3 बटे 4 मिल जाएगा, अच्छा, अब देखिए, अगर हम यहाँ पे p का point निकालना चाहते है, p, p का मतलब y अच्छ पे काट रहा है, यह y अच्छ है और यह x अच्छ है, तो यह p का मान क्या हुआ भाई, यह y अच्छ में क्या होगा, x 0 होता है, तो यह 0 रख दीचे, x, x रख दिया हमने 0, x रख दिया हमने 0, तो y कितना आ जाएगा, y कितना आ जाएगा, minus 1 बटे 2, minus का 1 बटे 2, y आ गया, minus 1 बटे 2, तीनो point, तीनो coordinate हमको मिल चुके है, हम एरिया आराम से निकाल सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा और आराम से एरिया निकालेंगे, क्यों? क्योंकि, हमसे यह यह कहा गया है, कि, यह एक संकोड प्रिभुज है, संकोड त्रिभुज है, नह llegarfire यहापर क्यू पी निकालेंगे, pq न प्लस का एक बटे दो हो जाएगा यह तेन बटे चार प्लस का एक बटे दो हो जाएगा यहां पर भी सेम बन जाएगा चार एलसियम लेंगे तो तीन प्लस दो बटे चार यानि कि यह भी बन गया पांच बटे चार का होली स्क्वार पांच बटे चार अगर हम पूरे होली स्क्वार कॉमन ले ले तो यह आजाएगा पांच बटे चार और एक प्लस एक यानि कि अंडरूट दो हो जाएगा तो पी Q R त्रिबो जो P Q R का छेतर फल है ना यही तो है L यह वाला पार्ट है यो भई 1 बटे 2 आधार गुड़े उचाई 1 बटे 2 आधार आधार कितना है 5 बटे 4 अंडर उट दो और उचाई कितनी है वो भी है 5 बटे 4 अंडर उट दो अंडर उर्दो अंडर उर्दो मिला के दो होगा जो इससे कड़ जाएगा उपर कितना हो गया पांच पच्चे हो गया 25 और चार चोक हो गया कितना 16 है ना तो कितना यूनिट आ गया 25 बटे 16 यूनिट option कौन सा correct आ रहा है option नमबर आ रहा है यहां पर बी है ना 74 का जो बी option होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question नमबर 75 है ना देखते हैं आसान सा question 75 देखेगा किरा पी इस अ प्वाइंट आइदर आप two lines दो लाइन हैं हमारे पास चलिए इन दोनों lines को बनाया जाएं देखेगा यह दोनों lines हम बनाएंगे एक तो line हमारी बन जाएगी भाई अगर हम देखें आपर mod x दिया गया है अच्छा यह mod x दिया गया है तो line हमारे पास दो प्रकार से एक mod x खोला जा सकता है एक क्या हो सकता है यह जो mode x है यह दो condition पर depend करेगा एक जब हमारा x greater than equal to 0 हो तो यह positive रहेगा और x अगर less than 0 है तो यह x जो है वो negative रहेगा तो हमारे पास अब दोनो equations आ रही है एक equation बन जाएगी जब positive लेंगे तो y बराबर इसको उधन ले जाओ y बराबर आजाएगा under root 3 x plus 2 ठीक है तथा दूसरी क्या हो जाएगी y equal to आप देखो x minus का लेना है जब इदर minus के लेंगे तो उधर plus का जाएगा minus का जाएगा है भई हमने क्या किया पहले से minus के लिए चुप चाप positive हो गया अब क्या कर रहे हैं यहाँ पर उधर गया हमने क्या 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 चुप चाप plus एक रखा है ना पहरी वाली condition पर अब निकाल दीजे इस वाली condition पर इस condition पर आजाएगा minus का 3 x plus का 2 है ना यह दोनों questions ready हो गए अब हम दोनों questions में देख रहे हैं कि यह पर कटा अंताखंड जो हो 2 है तो हम इसका figure ड्रा करते हैं है ना इसका चित्र बनाते हैं ठीक है चित्र बना दीजिए इसका चित्र बनाएंगे यह तो चित्र बनेगा कैसे पहले तो access खिच लीजिए यह अक्ष है हमारे अच्छा वाई अच्छ पे कटा अंता खंड इसका कितना है दो इकाई का है कितना है दो इकाई तो दो इकाई पे एक पॉइंट ले लिजिए यह है यह पॉइंट ए है कितना दो इकाई एक सच वाई अच्छ पे चुकी तो 0,2 हो जाएगा और एक लाइन हमारी इधर हो जाए माइनस का अंडर रूट तीन एक्स प्लस दो अच्छा इसके बाद हमसे कह रहा है दा क्वाडिनेट आप दा फूट आप दा पर्पेंडिकुलर फ्राम पी आन दा बाइसेक्टर आफ दा एंगल विट बिन दिम चलिए फूट आप पर्पेंडिकुलर देख लिया जाए इसका यह है पी पॉइंट यहां पे है हमारा पॉइंट पी ठीक है करा कि दा क्वाडिनेट आप दा फूट आप दा पर्पेंडिकुलर फ्राम पी आन दा बाइसेक्टर आप दा एंगल अच्छा फ्राम पी आन दा एंगल बाइसेक्टर आफ देम इन दोरों के एंगल बाइसेक् है ना यह वाले पॉइंट के कोडिनेट चाहिए वाई अच्छ पे हैं यह पॉइंट है ना आराम से निकलेगा मतलब की जीरो रहाएगा एक्स जीरो रहाएगा यहां पे भी अब देखे हमें सिर्फ इतनी डिस्टेंस मिल जाए तो क्वाव आसान हो जाएगा हम इस है जो अंडरूट 3 है कितना है अंडरूट 3 यह पहले लिहां पर खीश दीजे थोड़ा सा खीश दीजे यह एंगल लिकालना चाहरे है इसलिए ऐसा कर रहे हैं देखें आप अंडरूट 3 और आपको पता है कि M बराबर क्या होता है टैम थीटा एम कितना दिया है देखेंण होजाएगा यह 30 हो जाएगा आजाएगए आप इसी ट्राइंगल में है इसका नाम दे दिजिए एः क्वट और इसका पॉइंट का नाम देजिए आप इसका प्पी दे दो पी नाम दे दो यह तो रख चुकर है नियम्यार पी है पी से तो डाला जा रहा है ठीक को निकालने है, अच्छा, AP कितन awakened drive, हमको याँ पे, AP दिया गया, the distance of five units from their points of intersection, है ना, इनके point of intersection से, P की जो distance है, ये, वो कितनी है, पाच unit है, जानी कि AP कितनी है, AP बड़ाबर 5 है, AP बड़ाबर कितना है, 5 unit, चलो, easily हो गया 5 unit, करण अधार कितना दिया गया सामने आलत लंब हो गया आधार हमारा a m है करण है अच्छा क्रोस मल्टिपलाई करें अगर हम अम बराबर निकल लिखें अप कॉस तीस कॉस तीस कमान कितना हो जाएगा अंडर रूट तीन बटा दो अम मिल गए हमको पाँच बटे अंडर रूट दो हैना हमको अगर अम के कॉडिनेट निकालना है तो यह एक्स अच्छ है चुकि यह वाई अच्छ है तो एक्स वाला कॉडिनेट तो यहाँ जीरो ही होगा अच्छा और यह है हमारा यहां से यह ओरजिन है ओरजिन से लेके यहां तक की दूरी कितनी है तो यह दो है और यह पाँच अंडर रूट तीन बटे दो LCM डे लिजी हल कर लिजी इसको जीरो कॉमा चार प्लस पाँच अंडर रूट तीन बटे में दो है ना ऐसा कौन सा ओप्सन है तेखिएगा बी वाला ओप्सन करेक्ट आ जाएगा 75 का ओप्सन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेशन नमबर 76 चेप्टर की तरफ बढ़िए करा दा स्ट्रेट लाइन रिप्रजेंटेट बाई रिक क्वेशन के दौरा इस्ट्रेट लाइन जो रिप्रजेंट की गई है उनके बीच के एंगल कितना है इसका मतलब की यहां पे हमारे पास दो लिक दो एक्वेशन होंगी है ना देखते हैं होमोजीनियस होगा कहने का मतलब अच्छा यह यहां पर थोड़ी सी तुर्टी है यह अल्फा होना चाहिए था अना यह क्या होगा अल्फा होगा दोनों जग़ा पर ठीक है आप 2 में आ जाएगा a plus b a minus b का whole square लगा दीजे x square cos square alpha plus y square sin square alpha minus 2xy sin alpha और cos alpha ठीक है y square sin square alpha कट दोनों cancel out हो जाएंगे आ जाएए x square के साथ x square लेंगे common देखो इधर लाएंगे तो यह आ जाएगा उधर ले जाएए इस पद को उठा के उधर ले जाएए x square लेंगे common तो हो जाएगा cos square alpha minus sin square alpha यानि कि यह बन जाएगा cos 2 alpha यह बन गया cos 2 alpha अच्छा और minus का है हमारे पास कितना यह है 2xy sin alpha cos alpha equal to 0 अगर हम homogeneous equation से कनूख compare करें क्या ax square plus 2hxy plus by square equal to 0 से अगर हम compare करें तो यहाँ पे हमारे पास a का जो value आएगा वो कितना आजाएगा cos 2 alpha cos 2 alpha और जो b का value आएगा चुकि y square वाला term नहीं तो b का मान 0 आजाएगा अच्छा और h जो आएगा h बराबर आजाएगा minus का sin alpha cos alpha 2h बराबर हो जाएगा कितना 2 sin alpha cos alpha minus लगा है तो 2 cancel हो जाएगा तो h बराबर आगया minus का sin alpha cos alpha अब हमें निकालना है दोनों के बीच का code तो दोनों के बीच का code अगर हमान लेते हैं theta थोड़ी देर के लिए तो 10 theta बराबर सुत्र होता है है ना homogeneous equation ax square plus 2hxy plus by square के बीच का जो code होता है 10 theta बराबर होता है 2 under root h square minus ab divided by a plus b है ना 2 under root h square दिखिए हमारे पास h square दिया गया है h दिया गया है तो इसका square कर दिजिए है ना इसका square करेंगे तो कितना आ जाएगा भीया यह आ जाएगा sine square alpha और यह आ जाएगा cos square alpha minus a into b b का मान 0 इसलिए आगे 0 हो जाएगा हम चाहरा है कि उसे रहटा दो रख़े ना जाए minus 0 रखने के कोई फायदा नहीं divided by a plus b a का मान है cos to alpha और b का मान है 0 रखना दो रख दीजिए 2 देखिए square के अंदर से निकल के आएगा एक sine alpha और निकल के आएगा एक cos alpha और divide में है हमारा cos to alpha किसके बराबर है 10 theta के तो ये हो जाएगा 10 theta बराबर sine to alpha उपर बनेगा sine to alpha बटे cos to alpha यानि कि ये आजाएगा 10 to alpha 10 turn दोनों करब से हटा देंगे तो theta बराबर कितना आजाएगा 2 alpha यानि कि इन दोनों pair of state lines के बीच में जो एंगल होगा वो कितना होगा 2 alpha का एंगल होगा यानि कि क्या हो जाएगा 76 का option number age होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 77 67 अच्छा अब देखें 67 में इनको दिया गया है क्या 6 alpha plus 10 alpha into 6 beta plus 10 beta अब इस प्रेश्ट में समझना है थोड़ा सा बराबर 10 alpha 10 beta हम चाहा रहे हैं कि इस side multiply कर दिया जाए हम चाहा रहे हैं यह one बन जाए यह one कब बनेगा जब इसको मिल जाए क्या इंटू में 6 alpha minus 10 alpha अभी तो बनेगा 6 square alpha minus 10 square alpha यानि कि हम LHS और RHS में दोनों तरफ multiply कर दें किसका 6 alpha minus 10 alpha का multiply करें फिर 6 beta minus 10 beta का multiply कर दें दोनों तरफ और 6 gamma minus 10 gamma का दोनों तरफ multiply करें तो इधर multiply करेंगे तो यह A plus B है आगे देखें 6 alpha plus 10 alpha इंटू 6 alpha इंटू 10 alpha तो यह बन जाएगा माइनस में आगा 6 alpha plus 10 alpha इंटू में आगा 6 alpha minus 10 alpha तो ये बन जाएगा हमारा कितना शेक स्क्वार अलफा माइनस टैन स्क्वार अलफा इधर बन गया मल्टिपलाई किए दोरों तरफ करेंगे ठीक है इंटू और इधरी सेम ये बन जाएगा सेक स्क्वार बीटा माइनस का टैन स्क्वार बीटा माइनस 10 स्क्वाइर बीटा और ये आ जाएगा सेक स्क्वाइर गामा माइनस का 10 स्क्वाइर गामा इक्वाल टू देखिए ये 10 अल्फा को चुपचाप रहने दिया जाए 10 बीटा को चुपचाप रहने दिया जाए 10 गामा को चुपचाप रहने दिया जाए है ना into में और इसके साथ चुकि इदर multiply किये हैं दोनों तरफ करना चाहिए देखो इस सिक अलफा माइनस 10 अलफा का multiply किये थे तो उसे भी लिख लिख लिया जाए शिक अलफा माइनस का 10 अलफा into सिक बीटा माइनस का 10 बीटा into यह हो जाएगा सिक गामा माइनस 10 गामा यह हो गया भाई अब देखो इसकी value 1 आ जाएगी 1 into 1 into 1 बराबर में आ गया देखिए इदर 10 अलफा 10 बीटा 10 गामा है न इससे divide में ले आओ 1 बटे आ जाएगा 10 अलफा और यह हो जाएगा साब 10 बीटा और यह हो जाएगा 10 गामा इदर into में हमारे पास कौन शिक अलफा माइनस 10 अलफा ठीक है शिक अलफा के बाद बीटा है शिक बीटा माइनस का 10 बीटा into शिक गामा माइनस का 10 गामा लिए बन जाएगा बरावर में यही तुम्सित हैँ अ इसे हैं ऑलफा यह बीटा यही तो पूछा हैं टुम तो यह बन जाएगा कॉटम्वा इन्ट कॉटमॐ इन्टू कॉटम्वा है ना यहाण वन भाई 10 बेसमिन there सबस्क्राइब को प्टाइब और इधर क्या होगा इनका पेयर भी मिल जाएगा जिस से 78 78 हमसे कह रहा है कि किस प्रकार का एक question बनेगा X का मान दिया है Y का मान दिया है तो एक काम करते हैं हम पहले दोनों को जोड़ के देख लेते हैं X square plus Y square करके देख लीजिए दोनों को work करके जोड़ दिया जाए इसकी वह जोड़ी कि हमें 2A theta का square है ना बटे में कितना जाएगा यह जाएगा 1 plus theta square का square हो जाएगा अच्छा इसे अगर हम square करें थोड़ी देर के लिए तो यह बन जाएगा क्या 4 A square theta square plus Y square देखिए A square उसके साथ भी है A square हो जाएगा और यह जाएगा 1 minus theta square का whole square divided by यह 1 plus theta square का square हो गया पुरे से A square ले लिजिए common A square 4 theta square plus 4 theta square हो गया अच्छा यहाँ पर आजाएगा दीखिए 1 minus theta square देखिए 1 minus theta का whole square उसको open कर दीजिए इससे open कर दीजिए A square हमने common ले लिए बाहर कुशी tension नहीं लेना लीचे LCM same है तो इसकी भी tension नहीं लेना 1 plus theta square का whole square हो गया अच्छा इसे open करेंगे ना तो जाएगा 1 plus theta की power 4 हो जाएगा माइनस का 2 theta square हो जाएगा है ना अब देखिए यहाँ पे 4 theta square माइनस का 2 theta square या नहीं कि उपर से हम क्या गरेंगे हटा दीजिए यह A square हो गया कम हो जाएगे भीया 4 theta square यह है दो घट जाएगे तो जाएग 1 plus theta की power 4 plus 2 theta square divided by इसका भी open इसको खोल दीजिए 1 plus theta की घाच 4 plus 2 theta square दो से मैं काट दीजिए कितना आ गया A square कितना आ गया भीया X square plus Y square is equal to A square है क्या कोई ऐसा बिल्कुल भी वाला option मैच कर रहा है तो यह क्या है parametric equation जो थी वो क्या है X square plus Y square is equal to A square यह जो कि एक circle की equation हमको given है आपे 78 का कौन सा option से हो जाएगा भी वाला option करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 79 देखेंगे ओफो सांदार है ना एक बहतरेन question एक बहुत ही बहतरेन question देखेगा कि इन्हें triangle P की वार R बराबर 90 दिया गये triangle है मारे पास इसमें R 90 दिया गया है अच्छा ठीक है R 90 दिया गये उस triangle में एक एंगल 90 हो गया तो कौन बचा एंगल P बचा एंगल Q बचा तो एंगल P और Q जोडने पर भी कितना आएगा 90 आएगा है कि नहीं बिल्कुल दोनों तरफ क्या करिए divide कर दीजिए दोनों तरफ क्या करिए divide कर दीजिए पी से तो देखें P by 2 और Q by 2 हो गया एना यह हो गया हमारे पास P by 2 प्लस Q by 2 एक कोल टू आजाएगे कितना 45 डिगरी दोनों तरफ आप 10 ले लिजिए यह आजाएगा 10 P by 2 प्लस 10 Q by 2 divided by 1 माइनस 10 P by 2 10 Q by 2 10 45 बनेगा इसका मानवन हो जाएगा इदर अच्छा अब देखिए हमसे कहे क्या रहा है कि 10 P by 2 और 10 Q by 2 जो दोनों है वो क्या है रूट है किसी क्वेशन के AX स्क्वार प्लस BX प्लस C एक्वल टो जीरो के अच्छा अब देखिए मतलब यह क्या है 10 P by 2 प्लस 10 Q by 2 सम आप रूट मूलों का योगफल यह दोनों का मूलों का योगफल मूलों का योगफल क्या हो जाएगा माइनस का B by A divided by 1 माइनस 10 P by 2 इंटो 10 Q by 2 तो इसका मतलब क्या मूलों का गोएन फल तो यह कितना हो जाएगा C by A इक्वल टो कितना हो जाएगा 1 है न L सेम लीजिए माइनस का B बटा A और यह आजएगे A माइनस C बटा A इक्वल टो 1 A से A काट दीजिए अब कितना आ गया माइनस का B बराबर आ गया कितना A माइनस C अच्छा A माइनस का B बराबर में आ गया कितना A माइनस C हमें क्या चाहिए C को इधर भेद देना चाहिए C को इधर भेजो प्लस का आएगा और B को इधर भेजो प्लस का हो जाएगा उधर C बराबर A प्लस B कौन सा उप्षन A प्लस B बराबर C पहला आला उप्षन करेक्ट हो जाएगा 79 का A option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 80 question number 80 यह नहीं कि 80 कह रहा है कि यदि x is golden को यह दिया गया है सांदार question है ना बस इसे थोड़ा सा तरीके से इस्तेमाल करना है देखेगा x बराबर हम यह 4 है कि भी यह sign 10 है ना sign 10 है न हम क्या करें दो क्या कर दोह दोनuyu तरह आगो & 2x और उसके बड़ में किए师 कस 20 क्या आई कोस चालिस अर्चा कि यह हो गया 2x sin 10 बराबर देखे अब हम क्या करेंगे अगले लाइन बन और एक दो से गुड़ा कर लेते हैं तो यह 4 हो जाएगा और इधर क्या बनेगा यह तो हमारा sin 20 बन जाएगा sin 20 और 2 से जो multiply हुआ है 2 into sin 20 और कौस 20 और आगे कौन है cos 40 एक और 2 से गुड़ा करो 8x sin 10 बराबर यह देखो क्या बन जाएगा sin 40 जो 2 से गुड़ा होगा तो sin 80 बन जाएगा है भई भई यह हमने क्या किया दो से गुड़ा किया है अभी देखी चुपचाप इदर रखा है कि इदर नहीं रखा देखो यह तो हमारा sin 40 हुआ 2 से गुड़ा किया 2 sin 40 cos 40 यह हैं sin 80 बन गया यह अच्छा x का मान निकालना m को यहां पर है ना x is x is गोल टो कितना हो जाएगा sin 80 को हम लिख सकते हैं sin 90 माइनस 10 यानि कि यह cos 10 हो जाएगा cos 10 बटे 8 sin 10 एक बटे 8 को रहने दीजिए cos 10 बटे sin 10 मतलब क्या हुआ भया यह cot 10 है ना 1 बटे 8 cot 10 कौन सा option से हो जाएगा 80 का सी वाला जो option है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 81 है ना 81 हाँ ठीक है the straight road intersect an angle of 60 degree क्यारा कि दो straight यहां पर मुझे लिए तू होना चाहिए था है ना two straight road है इंडर्टेक्ट एंगल 60 है दो श्रेट रूड है ने स्क्ट्र नीग के साथ डिगरी के एंगल बनाएगे हुआ हैं हुआ है वज बार है यह ज़िए आप यह जो से जो इसके राब वह जो वी कि इन दोनों यह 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 यहां पर लगा देते हैं तो साइन फॉर्मूला है ना तो को साइन हम यह कॉष्छती है कर रहे हैं इक्वल्ट ना जो एंगल लेतaste के सामने वाली भुजा माइनस में चली जाती है कि यह बी-सक्वैर पलस का सी स्क्वैर माइनस का एसक्वैर वाइपि-सी ना हो गया शी कुअ फान ही 0 2 से 2 काट देंगे 3 दोनी 6 हो जाएगा 9 4 13 हो जाएगी अच्छा तो यह 13 और यह 6 तो A square बराबर कितना हो जाएगा 13 माइनस 6 यानि कि 7 A square बराबर 7 तो A बराबर कितना जाएगा Under root 7 Under root 7 किलो मीटर कितना इन दोनों वहिकल के बीच की दूरी Under root 7 किलो मीटर है ना 181 में कौन सो अप्षन से ही हो जाएगा 181 में D वाला जो अप्षन है वो कारिक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे Question number 82 Question number 82 ने करा है कि In a triangle ABC करा है कि एक triangle A, B, C में यह B और C दो चीज़े दी गई है अच्छा एक triangle ABC यह दो एंगल दिये गए है हमको एक B एंगल दिया गया है और एक C दिया गया है B, pi by 3 का मतलब होता है 60 और इसका मतलब होता 45 45, pi by 4 का, ठीक है और करा है कि D divides BC internally है ना करा है कि BC को divide जो D है वो divide कर रहा है BC को किस ratio में 1 ratio 3 के ratio में इसे divide कर रहा है यह हमारा B point है और यहाँ पे D है तो इसका मतलब उपर A है हमसे करा है कि sine अच्छा यह divide कर रहा है देखो यह से internally इस ratio में divide कर रहा है इस एंगल को आप theta ले लो और इस एंगल को आप phi ले लो हमसे करा है कि sine B, A, D B, A, D मतलब यह हमसे पूछा है कि क्या sine theta हमने theta उसे लिख दिया है और C, A, D का मतलब phi है ना C, A, D अरे यह C है C, A, D यहनि कि sine phi हमसे पूछा है क्या sine theta बटे sine phi का value क्या होगा अब हमें एक काम करेंगे इन दोनों triangle में हम लोग लगाएंगे sine rule है ना क्या लगाएंगे sine rule चलिए पहले इस triangle में लगाओ sine rule आप इस triangle में अगर हम sine rule लगाएंगे तो यह आ जाएगा कितना A, D बटा ठीक है बजाओ का ratio और angle का ratio equal होता है है ना तो यह आ जाएगा A, D A, D के सामने का angle काओना sine 6 वो आगे रख लेंगे हम A, D, B, D रखते हैं A, D B, D A, D A, D के सामने का angle का sine के साथ ले लीजिए आप A, D sine 6 हो जाएगा इस वाले triangle में और यह क्या हो जाएगा sine theta हो जाएगा अच्छा sine 6 का मान होता अंदर उर 3 बटा 2 तो अंदर उर 3 बटा 2 sine theta आ गया यह इसे यहीं छोड़ दीजिए है ना अब आगे आ जाएगे अच्छा अगले वाले इस वाले triangle में आ जाओ अगले triangle में देखो A, D बटे C, D बराबर कितना हो जाएगा भाई A, D के सामने काउन सा angle है 45 sign 45 बटे sign rule होता है sign A upon A equal to sign B upon sign A upon A equal to sign B upon B equal to sign C upon C तो हम उसे A अनुपाते B अनुपाते C बराबर sign A अनुपाते sign B अनुपाते sign C भी लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है ना कि आपने दोनों sides का ratio ले लिया बिल्कुल यह sides का ratio और यह angle का ratio है sign के साथ है ना कोई दिक्कत नहीं दोनों एक के बाते हैं ठीक है चलिएगा sign 45 थोड़ा calculation है ना असान हो गया है ना यहां से तो यह sign 45 हो गया और CD के सामने देखो CD के सामने angle 5 है तो sign 5 आ जाएगा अच्छा calculate करेंगे sign 45 कमान एक बेट अंडरूट 2 होता है तो अंडरूट 2 नीचे आएगा अंडरूट 2 sign 5 ठीक है अच्छा अब अगर थोड़ा सा हमें काम करें यहां पे हम इसे पलट दें चाह उपर वाले को पलट दिजिए यह आ जाएगा कितना दोनों को multiply करने है कौन सा भाई हम यहां ऐसा क्यूं कर रहे है देखो हमको यहां पे दिया गया है क्या BD अनुपाते CD 1 बटा 2 BD बटे CD कितना है 1 बटे 2 तो हम यह वाला कौन सा एक तो यह दिया गया है एक यह दिया गया है इन 2 AD बटे CD है ना CD इक्वल टू यह आ जाएगा 2 साइन थीटा बटे अन्डर रूट 3 इन 2 में आ जाएगा 1 बटे अन्डर रूट 2 साइन 5 AD से AD कर जाएगा BD बटे सीटे कितना आ जाएगा 1 बटे 3 इक्वल टू और यह दो है तो उपर सिर्फ हमारे पास अन्डर रूट 2 बचेगा अन्डर रूट 2 साइन थीटा बटे अन्डर रूट 3 और इससे काटेंगे देखो यह तीन है तीन को हम लिख देंगे क्या अन्डर रूट 3 गुडे अन्डर रूट 3 एक अंडरूट 3 कर जाएगा और यहां से आने वाला है हमारे पास साइन फाई यानि कि यह बनने वाला है साइन थीटा बटे में साइन फाई बराबर एक बटे अंडरूट 6 इस अंडरूट 2 का मल्टिप्लाई होगा एक बटे अंडरूट 6 कौन साइन से हो जाएगा या 82 का यह वाला उप्शन करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ते हैं क्वस्चन नमबर 83 यानि कि 83 की तरफ 83 में कहरा है कि इफ दा रेडियस आफ शर्कम सर्कल आफ एन आईसोसेलस ट्रेंगल पीकी वार इस इकोल टू टू इकोल टू पीकी बराबर पी आर अच्छा सरकम सर्कल एक खीछ लिजे पहले यह हमारा सरकम सर्कल है मतलब परिवरित है ना परिवरित इसका अपना Center है यह इसका Center हो गया ओठीक और यह एक आई-सो-सेलस ट्रेंगल हमें बना रहे हैं यह एक आई-सो-सेल्स ट्रेंगल है जिसमें दोनों भुझाएं बराबर हैं ठीक यहाँ पर हमारा पास पॉइंट पी है और यह पॉइंट है क्यों ये पॉइंट है आर अच्छा उसने बता दिया है हमको कि ये दोनों बराबर हैं कौन सी पी क्यू और पी आर ये और ये दोनों क्या है बराबर हैं और किसके बराबर हैं इसकी रेडियस के बराबर हैं अच्छा भाई रेडियस के बराबर हो गई वाह कि यह कि बड़ाबर हो गे यह हुआ कि एक एकुले साघंगल है तो यह कितना हो जाएगा 60 अंस का हो जाएगा, कितना हो जाएगा 60 अंस, और सेम यहां भी लागू होता है, यह भी हमारी तरिज्जा होगी और यह भी हो जाएगा 60 है न, और हम से पूछा angle P, तो angle P दोनों मिला कि कितना हो गया, 60 और 60 कितना हो गया, 120 20, अरे यह क्या है, एक शंबाहूत्री मुझे है, शंबाहूत्री मुझे का प्रत्यकूर कितना होता है, 70 अंस का होता है है न, तो कितना हो गया भी है, अब angle P, कॉल्टू कितना हो गया, 60 प्लस 60, यानि कि 120, पाई बटा 180 से मल्टिप्लाई कर दो है न, तो पाई रेडियन में चेंज हो जाएगा चलिए, अब हम इसे कार्ट देंगे 12 है, 6 से कार्ट दीजे 6 दूनी 12 च्छत्री कठारा, 2 पाई बटा 3, है न, ये वाला D वाला option, 83 में D option जो है, वो correct हो गया आगे बढ़ेंगे, question number देखेंगे 84 84 Sine P, Sine Q, Sine R R in A P क्यारा, A P में दिये गए हैं अगर ये तो क्यारा, इनके altitude क्या होंगे किस में होंगे, देखते हैं याप ये triangle है, Sine P, Sine Q और Sine R दिये गए हमको कोई दिक्कत ने, ये triangle दे दिया, ठीक है, ये हमारा P point हो गया, ये Q point हो गया, तीनों हो गया अच्छा, ये Q, इस point का नाम दे दिजिए, Q E E दे दिजिए ये altitude है altitude का मतलब 90 का कोड़ बना रहे हैं और ये अगर R यहां से गया तो ये हमारा F है F है, ये भी 90 का कोड़ बनाएगा और ये हो गया यहां भी altitude है ना F के बाद ये हमारा D हो गया D E F हो गया, सभी है ना अच्छा, तरो हो जाए कि ये क्यों है इस वाली भुजा P R का नाम क्यों क्यों दे दिजिए, माप और इसकी स्माल P दे दिजिए और इसकी स्माल R दे दिजिए, ठीक है अब हमें altitude निकालना है देखेगा, अब अगर हम यहाँ पे यूज करना चाहें, है ना Sine R कोई भी triangle उठाइए माल लिजिए कि हम Sine R ये वाला यूज करना चाहते हैं इस triangle में हैं, इस triangle में Sine R भई मैं Sine R चाहिए, Sine P चाहिए Sine Q चाहिए, सभी चाहिए Sine R, लंब बटे करड़, है ना, तो लंब क्या है PD, बटे करड़ क्या है PR, है ना, PR का मतलब क्या PR की लंबाई कितने Q दे गई है Q, है ना, इसी तरह से बाकी आप सभी निकालेंगे, है ना, हमने क्या किया, Sine R बराबर निकाल दिया PD, तो यह PD बराबर यहां निकाल रहे है PD क्या है, पर्पेंडिकुलर, पर्पेंडिकुलर निकाल लें, क्योंकि इसी Altitude में तो हमको Relation चाहिए, Altitude निकाल रहे हैं PD बराबर कितना आजाएगा, यह आजाएगा Q, Sine R अच्छा गर हम इसको Sine R उनसे Change करना चाहिए, तो क्या हो जाएगा K, Sine Q है ना, यह Sine A ऐसे लिखते हैं ना, पढ़ा है ना आपने, अगर लिखा होता Sine Q, बटा Q, बराबर Sine, यह लिखा होता मान लिजे, थोड़ी देर के लिए यह लिखा होता, Q, बटा Sine Q, अरे भुजा है ना, यह तो किसमाल Q Equal to, P बटा, Sine P Equal to, के लिखा होता है ना, तो अगर हम यहां से निकालना चाहते हैं क्या Q, तो Q बराबर क्या आता, Q, Sine Q है ना, यह तो होता, यह तो होता हमारा Sine Rule, ठीक है, तो यह हो गया अच्छा, आगे Sine R है हमारे पास पहले से, हम चाह रहे हैं कि Sine P का उपर नीचे Multiply कर दिया जाए, Sine P और नीचे भी Sine P ठीक है, तो यह हमारा PD आ गया, PD क्या आ गया, के Sine P, यह क्या है, Sine P Sine Q, Sine R, बटे Sine P यह PD आ गया, और इसी तरह से, इसी तरह से सेम, जैसे हमने PD निकाला है, उसी तरीके से हम निकाल लेंगे, क्या PD निकाल लिया, PD के बाद ऐसे सेम आप निकाल देजिए, QE तो QE भी आ जाएगा K आ जाएगा, साथ में इसके K आ जाएगा Sine R आ जाएगा K, Sine R और Sine P QE और इसी तरह से Sine Q Divide में यहाँ पर आएगा हमारे पास Sine Q ठीक है, क्या जाएगा Sine Q डिवाइड में आ जाएगा QE हो गया, एक में देख लिए आतुरा है, स्क्रीन में, ठीक है QE के बाद अगला Altitude आप निकाल लिजिए FR अरे, FR निकालना है अगर आपको है ना, तो FR कैसे निकालेंगे भई, यहाँ पर हमें एंगल जो लेंगे वो क्या लेंगे, क्या लेंगे FR के लिए, तो यह आजाएगा वहमारे पास K, Sine Q K, Sine Q है ना, इंटो Sine P भी आजाएगा साथ में, Sine P वो निकाल लिजिएगा आप इसे Sine R, जैसे हमें उपर उपर निकाला है सेम, बटे में आजाएगा Sine R, Sine R से हम डिवाइट करेंगे दों तरफ, अब देखे, हमें Altitude के बारे में बताना है, कि वो किसमें है तो देखे कि आगर हम Altitude का अनुपात निकाले, PD अनुपाते, QE अनुपाते, F, R तो कि इस समय Unson, अभी में सेम हैं, अनुपात में Unson से कट जाएगे, उपर हर बचा इसका PD का कितना, Sine P और ये Sine Q और ये Sine R, अब देखे Sine P, Sine Q, Sine R, A, P में हैं, तो वन बाई साइन पी, वन बाई साइन क्यू, वन बाई साइन आर, किसमे होंगे, ये होंगे, एच पी में, है ना, अपोजित होती है, अगर एक, दो, तीन, एपी में है, तो एक बटे, एक, एक बटे दो, और एक बटे तीन, किसमे होंगे, एच पी में होंगे, है ना, अपोज प्रणा स्रविख करने में आप पी को लेंगे इस वाले ट्रणा से आप मस्त्रा उसी तारा से कह लेंगेगे और सिच yap को यह वाले यूच करेंगे, और सूब सेंध concept लगाईएगा हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है ना चलिएगा इसके बाद हम निकालते हैं को समर्पचासी आज की class का last question 85 question ही पूछे गए थे 2003 के इस paper में 85 question आपके सामने है कह रहा है कि if the data given to construct a triangle a b c a बराबर इतना पांच b बराबर 7 sign a बराबर 3 बटे 4 then it is possible to construct only a triangle कितने triangle बनाया जा सकते यह बताना है लगाईए sign rule by using sign rule sign rule हो जाएगा तो कितना हो जाएगा भी यह यह हो जाएगा sign a बटा a equal to sign b बटा b ठेक है sign a बराबर कितना दिया है 3 बटे 4 अच्छा a का मान कितना है 5 बराबर sign b हमको नहीं पता sign b बटा b b का मान है 7 इधर गुला कर दो इसका 7 का कितना जाएगे 20 बटे 20 बराबर sign b जो हम भाग देंगे तो sign का मान जो होगा sign b का मान क्या होगा greater than one आएगा greater than a का आएगा कि नहीं एक से जादा आएगा है ना भाई अरे 20 से भाग देंगे तो भाग देंगे एक दिसंबल कुछ आएगा 20 से कंदम बेस है ना तो उसके बाद 10 जो 5 25 मतलब कि एक से जादा आएगा और sign का मान हमने minimum पढ़ा एक minimum पढ़ा माइनस एक है ना which is not possible यानि कि कभी भी sign b जो है वो क्या है वो कभी भी एक से बड़ा नहीं हो सकता है ना यह possible नहीं है which is not possible और जब यह possible नहीं है तो इसका मतलब कि ट्राइंगल भी नहीं बनेगा कोई भी ट्राइंगल नहीं बनेगा नो ट्राइंगल कौन से यह जाएगा डिवाला अप्शन या पर करेक्ट हो जाएगा चलिए लेक्चर पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें थैंक्यू जैहिंद वंदे मात्रम